Hello everyone, welcome to the class guys. कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं सभी बच्चे बहुत अच्छे होंगे और आज इस वीडियो को देखने के बाद और भी अच्छे हो जाएंगे, because आज हमने कवर करे हैं टॉप 30 Derivations ऑफ Physics, जो कि जिनमें से क्वेश्चन बोर्ड में इस बार आना ही आना है। 100% आपको यहां से देखे हुए कई सारे क्वेश्चंस आपके एग्जाम में फंसने वाले हैं एज it is. तो बस यही कहूंगा, इस वीडियो को पूरा मेरे साथ एंड तक देखें, because मैं इसमें सिर्फ फॉर्मेलिटी नहीं करूंगा, आपको समझाऊंगा भी, आपको ये भी बताऊंगा कि ये स्टेप कैसे हुआ, इसको आपको कैसे याद रखना है, सारी चीजें आपको क्लियर हो जाएंगी। तो मेरे साथ इस वीडियो को ध्यान से बिल्कुल एंड तक आपको देखना है, तो आप पाएंगे कि आप बहुत सारे नंबर अपने आज की इस वीडियो से पक्के कर ले जाएंगे। सबसे पहले बस यही कहूंगा, अगर आप सीबीएसई के बच्चे हैं, ये सीबीएसई के बच्चों के लिए, अगर आप सीबीएसई के बच्चे हैं तो आप मेरे साथ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सीरीज को फॉलो कर सकते हैं, जहां पर मैंने प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस यहां पर आपको सॉल्व करवाए हैं, जो कि पीवाईक्यू सीरीज में आपको मिल जाएंगे। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी इस पूरी प्लेलिस्ट की, यहां से आप फॉलो कर सकते हैं। इसके बाद आपको Sample Paper को प्रैक्टिस करना चाहिए। Sample Paper हमारा एडुकार्ट का Physics Sample Paper है, इसके अंदर आपको बढ़िया लेवल के क्वेश्चंस मिलेंगे, ऐसे क्वेश्चन जहां से एज it is जो क्वेश्चंस हैं आपको सीबीएसई के बोर्ड पेपर में देखने को मिलेंगे ही मिलेंगे। तो बस मैं ये कहना चाहता हूं कि आप इस वीडियो को तसल्ली से देखो, आपको मजा आ जाएगा। Sample Paper को ऑर्डर करने की जो लिंक है ये आपको इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन मिल जाएगी। बाकी ये वीडियो सभी बोर्ड के स्टूडेंट्स के लिए है, आप एमपी, यूपी, बिहार, राजस्थान, सीबीएसई किसी भी बोर्ड से हो, आप सभी बच्चे इस वीडियो को आराम से देख सकते हैं। तो पहला जो क्वेश्चन हमारे सामने है वो ये है कि भाई Derivation हमें करना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट Derivation है चैप्टर फर्स्ट का, electric field due to dipole on axial point. देखो इलेक्ट्रिक फील्ड हमें निकालना है एक्सियल पॉइंट पे। आप सभी बच्चे समझते हैं कि ये डाइपोल है, माइनस क्यू चार्ज, ये प्लस क्यू चार्ज, ये डाइपोल है, और यहां पर इस एक्सिस पे कहीं पर एक पॉइंट होगा पी, जिसको हमने नाम दिया एक्सियल पॉइंट, ठीक है। तो वही चीज हमने इस डायग्राम में बताई है। तो यहां पर प्लस क्यू चार्ज है, उसको हमने नाम दिया ए, जहां पे माइनस क्यू चार्ज हमने उसको नाम दिया बी, और सेंटर को हमने नाम दिया ओ, और ये रहा पॉइंट पी जहां पर हमें इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना है। तो देखो सबसे पहले अगर मैं डिस्टेंसेस की बात करूं तो पॉइंट ओ से लेकर के, डायपोल के सेंटर से लेकर के वो पॉइंट जहां पे हमें इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना है वहां तक की डिस्टेंस को हमेशा स्मॉल are consider करेंगे। ये डिस्टेंस होती है सेंटर से लेकर के एल, तो ये वाली डिस्टेंस भी हो गई एल, ये सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस है, ठीक है। इसके बाद अगर हम इस प्रकार से देखें, टोटल डिस्टेंस आर है, इसमें से एल को घटा दो तो ए से लेकर के पी तक की डिस्टेंस आ गई आर माइनस एल, जो कि प्लस क्यू चार्ज से है। और अगर माइनस क्यू चार्ज से डिस्टेंस देखेंगे इस पॉइंट पी की तो वो हो जाएगी आर प्लस एल। क्लियर है। अब हम बात करेंगे इस पॉइंट पे इलेक्ट्रिक फील्ड की, तो प्लस क्यू चार्ज से प्लस चार्ज से हमेशा इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन दूर की ओर जाती है, तो प्लस क्यू चार्ज से जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो ई वन है, और देखो यहां से दूर जा रही है। माइनस क्यू चार्ज के लिए इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन इनवर्ड आती है, तो यहां पर देखो माइनस क्यू चार्ज की जो इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन है उसकी डायरेक्शन यहाँ पर इस साइड को होगी, देखो माइनस क्यू की ओर। क्लियर है, ये हमने डायग्राम समझा। अब देखो इलेक्ट्रिक फील्ड का फॉर्मूला होता है पॉइंट चार्ज के कारण के क्यू अपॉन डिस्टेंस का स्क्वायर, के क्यू अपॉन डिस्टेंस का स्क्वायर। तो सबसे पहले इस डायपोल में दो चार्जेस हैं, माइनस क्यू चार्ज और प्लस क्यू चार्ज। हम एक एक करके दोनों की इलेक्ट्रिक फील्ड को लिखेंगे। तो जैसे प्लस क्यू चार्ज की इलेक्ट्रिक फील्ड पहले हमने निकाली, जिसको हमने नाम दिया ई वन वेक्टर। फॉर्मूला क्या है, के क्यू अपॉन डिस्टेंस का स्क्वायर। किसका स्क्वायर, डिस्टेंस का। तो आप ये देखो कि क्यू चार्ज से प्लस क्यू चार्ज से डिस्टेंस क्या है पॉइंट पी तक की, जिस पॉइंट पे इलेक्ट्रिक फील्ड निकालनी है आर माइनस एल, तो इसका स्क्वायर हमने कर दिया है। किसका स्क्वायर, डिस्टेंस का स्क्वायर। ठीक है, नाउ अब इसकी डायरेक्शन देख रहे हो, ए से लेके पी तक एरो जा रहा है, तो हमने इसको लिख दिया along A P vector. Now इसके बाद electric field due to minus Q charge, तो फॉर्मूला क्या है, के क्यू अपॉन डिस्टेंस का स्क्वायर। तो माइनस क्यू से इस पॉइंट पी की डिस्टेंस आर प्लस एल है, तो हमने उसका स्क्वायर करा। क्लियर है। अब ये जो इलेक्ट्रिक फील्ड है देखो जरा P से B की ओर आ रही है नेगेटिव की, तो हमने यहाँ पे लिखा PB वेक्टर। ठीक है, अब इसके बाद हमें निकालनी है इस पॉइंट P पे net electric field. Net electric field की अगर हम बात करें तो ज्यादा ताकतवर इलेक्ट्रिक फील्ड किसकी होगी यहाँ पे, प्लस क्यू चार्ज की, क्योंकि वो इस पॉइंट P के पास में है। इसलिए हमने क्या करा कि नेट इलेक्ट्रिक फील्ड निकाली, E net vector is equal to E one minus E two. Clear है, वेक्टर साइन एरो को बता रहा है। नेट इलेक्ट्रिक फील्ड किस ओर होगी, नेट इलेक्ट्रिक फील्ड किसकी ताकतवर है, ये प्लस की, और प्लस की इलेक्ट्रिक फील्ड किस साइड जा रही है, ए से लेके पी की साइड, तो हमने यहाँ पे लिख दिया अलोंग एपी वेक्टर। क्लियर है, ठीक। चलिए इसके बाद हम बात करेंगे, इसके बाद हम बात करेंगे नेट इलेक्ट्रिक फील्ड हमने निकाली तो हमने E1 माइनस E2 करा, तो E1 की वैल्यू आपने यहाँ पे पुट कर दी, E2 की वैल्यू आपने यहाँ पुट कर दी। इसके बाद आपने K और Q को बाहर निकाल लिया तो ऊपर वन वन बच गया। इसके बाद आपने एलसीएम लिया दोनों का, इसका देखो जरा ये देख रहे हो आपने यहाँ पर एलसीएम लिया, एलसीएम लिया तो हमने देखो क्या देखा, एलसीएम लेने के बाद हमने यहां पर ये देखा कि एलसीएम आ गया a माइनस बी का होल स्क्वायर और a प्लस बी का होल स्क्वायर। तो यहां पर a माइनस बी और a प्लस बी क्या होता है, a square minus b square. A minus b और a प्लस बी क्या होता है, a square minus b square. अब इन दोनों का होल स्क्वायर है तो यहां भी लग गया होल स्क्वायर। ठीक है, तो ये आ गया एलसीएम। इसके बाद हमने क्रॉस मल्टीप्लाई करा दोनों का, क्लियर। तो क्रॉस मल्टी, क्योंकि एलसीएम ऐसे सॉल्व करेंगे, इसके बाद हमने क्रॉस मल्टीप्लाई करा तो r प्लस एल का होल स्क्वायर यहां पहुंच गया, r माइनस एल का होल स्क्वायर यहां पहुंचा। इसके बाद हमने इनको सॉल्व करा, भाई साहब सॉल्व किया तो हमें क्या देखने को मिल रहा है, a प्लस बी का होल स्क्वायर यहाँ ओपन कर दिया और a माइनस बी का होल स्क्वायर यहाँ ओपन कर दिया, साथ ही इस माइनस साइन का अंदर इंटू कर दिया। ऐसा करने पे हमने पाया कि एल स्क्वायर से एल स्क्वायर कैंसिल हो गया, प्लस माइनस का बन रहा था, आर स्क्वायर से आर स्क्वायर कैंसिल हो गया, प्लस माइनस का बन रहा था, तो फाइनल जो टर्म है वो यहाँ पर इस तरीके से आ गया। ये देख रहे हो, यहाँ पे के क्यू बाहर रह गया, two R L plus two R L जो कैंसिल नहीं हुआ था वो बन गया फोर आर एल। अपॉन में A square minus B square लिखा है आ, का होल स्क्वायर चल रहा है, एलसीएम के नीचे डिनोमिनेटर जो चल रहा है। अब इसके बाद हमने क्यू का इंटू अंदर करा, क्लियर। आप ये देखो, ये four four Q R L ऐसा हो रहा था, ऊपर ऊपर क्या है फोर क्यू आर एल, हमने इसको टुकड़ों में तोड़ दिया और हमने लिख दिया two Q L into two R. क्या लिखा, two Q L into two R. Into करेंगे तो फिर से वही निकलेगा, टू टू जा फोर क्यू आर एल, क्लियर है। लेकिन हमने तोड़ दिया तो हमारा काम बन जाएगा। अपॉन में लिखा है A square minus B square, या ऐसा कहूं R square minus L square का होल स्क्वायर, क्लियर। हम नेट इलेक्ट्रिक फील्ड निकाल रहे हैं तो ध्यान से देखो, के को हमने के लिखा, टू आर को हमने टू आर लिखा। अब जो टू क्यू एल होता है ये डायपोल मोमेंट होता है। क्या होता है, डायपोल, डायपोल मोमेंट, जिसको मैं पी से रिप्रेजेंट करता हूं, तो मैंने एज इट इज यहां पर लिख दिया। अपॉन में ऐसा कैसे चल रहा है। इसके बाद हम क्या करेंगे, इसके बाद हम ये करेंगे कि भैया यदि कंडीशन में लगाई कि यदि जो आर की वैल्यू है ये एल से बहुत बहुत बड़ी है तो हम एल को नेग्लेक्ट कर देते हैं। तो ये जो इसके साथ लिखा हुआ एल है हमने उसको नेग्लेक्ट कर दिया और ऐसा करते ही हमने पाया कि आर स्क्वायर का होल स्क्वायर बचा, जिसको सॉल्व करने पे two P upon R cube आ गया। क्लियर है। तो ये तो हमने नेट इलेक्ट्रिक फील्ड का स्केलर फॉर्म लिखा, लेकिन वेक्टर फॉर्म लिखना चाहते हैं तो हमने ये देखा कि देखो वेक्टर फॉर्म ने लिखा, यहां पर देख रहे हो ई नेट वेक्टर, तो हमने देखा कि भाई ये माइनस क्यू चार्ज, ये प्लस क्यू चार्ज, क्लियर है। डायपोल मोमेंट की डायरेक्शन होती है माइनस से प्लस, तो डायपोल मोमेंट की डायरेक्शन हो गई नेगेटिव टू पॉजिटिव। अब हमने देखा कि नेट इलेक्ट्रिक फील्ड किस डायरेक्शन में है, तो हमने देखा कि प्लस क्यू चार्ज ज्यादा ताकतवर है, उसकी इलेक्ट्रिक फील्ड इस डायरेक्शन में है, तो नेट इलेक्ट्रिक फील्ड भी ज्यादा ताकतवर चार्ज की ही होगी। ऐसा नहीं कि प्लस क्यू चार्ज ज्यादा ताकतवर है क्योंकि वो प्लस है, नहीं, क्योंकि वो पॉइंट पी के पास में है, तो नेट इलेक्ट्रिक फील्ड भी प्लस क्यू ही डोमिनेट करेगा। क्लियर है। तो यहाँ पर नेट इलेक्ट्रिक फील्ड और डायपोल मोमेंट की डायरेक्शन सेम है, तो हमने लिखा नेट इलेक्ट्रिक फील्ड के ऊपर vector into P cap. P cap बता रहा है कि नेट इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन डायपोल मोमेंट की डायरेक्शन में ही है। ठीक है, तो ये उम्मीद करूंगा आपको समझ में आ गया होगा। अभी मैं आपको तीनों स्लाइड्स का स्क्रीनशॉट दिलवाऊंगा, इसके साथ साथ आप टेलीग्राम चैनल से नोट्स डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम की लिंक आपको इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, ज्वाइन भी कर लेना चैनल को। ठीक है, चलिए तो सबसे पहले आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो, एक, दो और ये तीन। क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है फॉर क्वेश्चन का नाम है electric field due to dipole on equatorial point. Equatorial point काफी आपको याद रखना है, क्लियर है। सबसे पहले हम जानते हैं इक्वेटोरियल पॉइंट क्या होता है। जैसे मेरे पास ये एक डाइपोल है, ये माइनस क्यू चार्ज, ये प्लस क्यू चार्ज, उसको सेंटर से बिल्कुल इस डाइपोल एक्सिस के परपेंडिकुलर कट करने वाली लाइन को हम बोलते हैं इक्वेटोरियल लाइन। और इस लाइन पे कहीं अगर मुझे एक पॉइंट मिल गया पी, तो मैंने इसको बोलूंगा इक्वेटोरियल पॉइंट।
अभी इस पॉइंट पे मुझे नेट इलेक्ट्रिक फील्ड निकालनी है, तो अभी मैं देखता हूं कि देखो ये जो प्लस क्यू चार्ज है इसकी इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन यहाँ पे जाएगी इस पॉइंट पे, तो इसको मैं नाम दूंगा ई वन वेक्टर, और इसकी इलेक्ट्रिक फील्ड इस साइड आएगी तो उसको मैं नाम दूंगा ई टू वेक्टर। ये यहाँ पर एरो से रिप्रेजेंट करूंगा, ये एंगल थीटा, ये एंगल थीटा है, क्लियर है। अब ये देख रहे हो ये दोनों इलेक्ट्रिक फील्ड जो है ये हॉरिजॉन्टल से एंगल थीटा पर इंक्लाइंड है, तो उसको नाम दिया ई वन वेक्टर। नीचे वाली भी इलेक्ट्रिक फील्ड अल्टरनेट एंगल बना रही थीटा, तो उसको भी नाम दिया मैंने ई टू वेक्टर। अभी जो वेक्टर फील्ड होती है ना उसको मैं दो कंपोनेंट में ब्रेक करता हूं, एक हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट और एक वर्टिकल कंपोनेंट, ठीक है, जिसको मैं पैरेलल परपेंडिकुलर कंपोनेंट भी कहता हूं। देखो E1 इस साइड जा रही है, ये ध्यान से हटा, इसको हटा देते हैं। अब देखो E1 कहां जा रही है, E1 vector इस साइड जा रही है, तो इसके दो कंपोनेंट कहां होंगे, एक कंपोनेंट होगा इस साइड और एक कंपोनेंट होगा इस साइड। तो थीटा से चिपका हुआ कंपोनेंट हो गया E1 cos theta और ऊपर वाला कंपोनेंट हो गया E1 sin theta. अब ये जो माइनस की इलेक्ट्रिक फील्ड है ये इस साइड को आ रही है, नीचे की साइड को, तो इसका एक कंपोनेंट होगा इस साइड और एक कंपोनेंट होगा नीचे की साइड। ये देखो नीचे जा रही है, नीचे और आगे, तो एक कंपोनेंट आगे E2 cos theta और एक कंपोनेंट नीचे E2 sin theta. Clear है। तो इस पॉइंट P पर, ये पॉइंट P है, यहां पर इस प्रकार से हमें नेट इलेक्ट्रिक फील्ड मिलेगी। डिस्टेंसेस की बात करें, ये दोनों डिस्टेंस L L है, सेंटर से लेके सेंटर से लेकर के पॉइंट P तक की डिस्टेंस है R, तो ये जो हाइपोटेन्यूज आपको दिख रही है, है ना, perpendicular square plus base square, ये हो जाएगा root R square plus L square. फंडा वही है कि एक बार प्लस क्यू चार्ज से इलेक्ट्रिक फील्ड निकालेंगे, formula K Q upon distance का स्क्वायर, और एक बार माइनस क्यू चार्ज से इलेक्ट्रिक फील्ड निकालेंगे, formula K Q upon distance का स्क्वायर। तो देखो ये लगा दिया, distance R square plus L square है रूट के अंदर, तो इसका स्क्वायर लगा दिया, क्लियर है। तो ये स्क्वायर हट जाएगा तो क्या बनेगा, आर स्क्वायर से स्क्वायर उठ गया, तो ये पहले इक्वेशन बन गई। अब इसी प्रकार से हम माइनस क्यू चार्ज के लिए निकालेंगे तो के क्यू अपॉन डिस्टेंस का स्क्वायर, स्क्वायर से स्क्वायर रूट हटा, तो यहाँ पे सिंपल बच गया R square plus L square, ठीक है। ये हमने E1 की वैल्यू और E2 की वैल्यू निकाल दी। अभी आप ध्यान ध्यान से देखेंगे कि पहले क्या था, पहले ये था कि एक पॉइंट पे जो इलेक्ट्रिक फील्ड एक लेफ्ट साइड जा रही थी, एक राइट साइड, या एक राइट साइड एक लेफ्ट साइड, तो हमने बस प्लस माइनस करके निकाल लिया। लेकिन इस बार जो पॉइंट P है, यहां पर जो इलेक्ट्रिक फील्ड है ये चार कंपोनेंट में डिवाइड हो गई, E1 sin theta, E2 sin theta, E1 cos theta, E2 cos theta. तो अभी हम क्या करेंगे, इन चारों कंपोनेंट को जोड़ देंगे। किस प्रकार से कि भाई साहब जो चीज ऊपर है उसको प्लस, जो नीचे है उसको माइनस, जो लेफ्ट में उसको माइनस, जो राइट में उसको प्लस। तो हमने क्या निकाला कि नेट मैग्नी नेट इलेक्ट्रिक फील्ड का मैग्नीट्यूड क्या होगा, मैग्नीट्यूड मतलब सिर्फ वैल्यू है ना, साइन को कंसीडर नहीं करेंगे जब ये बाहर निकल के आएगा। तो देखो E1 sin theta ऊपर है positive, E2 sin theta नीचे negative, E1 cos theta left में negative, E2 cos theta left में नेगेटिव, मॉड के अंदर है। इसके बाद हमने ये भी तो पाया कि भाई साहब देखो ये plus Q charge minus Q charge इस पॉइंट पी से बराबर डिस्टेंस पे है, तो इन दोनों की जो इलेक्ट्रिक फील्ड है E1 और E2 दोनों की वैल्यू सेम है। तो इसको हम यहां पर ये लिख सकते हैं कि E1 is equal to E2, तो E1 sin theta की जगह E1 sin theta, E2 sin theta की जगह भी आ गया E1 sin theta, E1 cos theta, E2 cos theta की जगह आ गया E1 cos theta minus का। जब हमने इसको सॉल्व करा तो sin theta से sin theta की वैल्यू कैंसिल हो गई, लेकिन ये minus minus E1 cos theta ये ऐड हो गए, तो माइनस का two E one cos theta हो गया। मॉड हटा दिया तो मॉड से बाहर आती है कोई भी वैल्यू तो पॉजिटिव हो जाती है, तो ये बचा two E one cos theta. इसके बाद तो net electric field two E one cos theta, ध्यान से देखो टू की जगह टू रखा, ई वन की जगह ई वन रखा, कॉस थीटा की वैल्यू क्या होगी इस डायग्राम से देखो, बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज, तो बेस क्या है एल, हाइपोटेन्यूज क्या है under root R square plus L square, ठीक है। तो ये हमने लिख दिया टू ई वन और कॉस थीटा की वैल्यू बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज। इसके बाद ध्यान से देखेंगे तो टू ई वन की वैल्यू हमने पुट कर दी, के क्यू अपॉन डिस्टेंस का स्क्वायर, तो ये हमने पुट कर दी। डिस्टेंस का स्क्वायर करना है तो रूट से स्क्वायर रूट हट जाएगा, मतलब रूट स्क्वायर से स्क्वायर रूट हट जाएगा, ठीक है। इसके बाद R square plus L square के ऊपर रूट लगा है तो रूट को हम क्या बोलते हैं पावर वन बाई टू, हमने वही लिख दिया। इसके बाद ध्यान से देखो कि हमने के को अलग करा, टू क्यू एल को हमने अलग करा, नीचे क्या लिखा हुआ है देखो, के को अलग किया, टू क्यू एल को अलग कर दिया, बिल्कुल अलग कर दिया। ये देखो बेस कॉमन है R square plus L square, ये बेस कॉमन है, इसके ऊपर पावर वन लगी है और इसके ऊपर power one by two, one plus one by two, base common है तो पावर ऐड हो जाएंगी, तो ये पावर बन गई थ्री बाय टू, क्लियर है। इसके बाद आपको समझना है टू क्यू एल को मैं डायपोल मोमेंट पी लिख सकता हूं, वो मैंने लिख दिया। R square plus L square की पावर थ्री बाई टू बच गई, वो भी मैंने लिख दिया। कंडीशन आ गई कि यदि आर की वैल्यू एल से बहुत बहुत बड़ी है तो हम इस एल को नेग्लेक्ट कर देंगे और यहां पर बचेगा सिर्फ आर स्क्वायर और पावर बचेगी three by two, R square power three by two, तो टू से ये टू कट गया, बचा net electric field K P upon R cube, clear है, K P upon R cube. तो एक्सियल पे आ रहा था two P upon R cube और यहां पे है P upon R cube, clear. Now इसके बाद ये हमने एक्सियल और इक्वेटोरियल कंपेयर कर ली, ठीक है। याद रखेंगे अगर हम बात करेंगे वेक्टर फॉर्म की तो नेट इलेक्ट्रिक फील्ड कहाँ है, इस डायरेक्शन में, कहाँ है, इस डायरेक्शन में, और डायपोल मोमेंट की डायरेक्शन कहाँ है, माइनस क्यू से प्लस क्यू, इस डायरेक्शन में। तो net electric field dipole moment के ऑपोजिट है और उस ऑपोजिट को माइनस साइन बता रहा है, तो ये हमने लिख दिया, क्लियर। तो ये चीज आपको ध्यान रख देनी है, इसमें ये नहीं लिखना है, ठीक है। उम्मीद करूंगा समझ में आएगा। कमेंट सेक्शन में आपसे जानना चाहता हूं कि हाँ सर मुझे समझ में आ गया, और आगे बढ़ाइए। आगे बढ़ते हैं। अभी नेक्स्ट हमें पढ़ना है मोस्ट इंपॉर्टेंट गॉस लॉ, और उस गॉस लॉ को हम करेंगे प्रूव। तो आपका क्वेश्चन बन जाएगा state and prove Gauss law, clear है। नाउ सबसे पहले आप समझ लीजिए गॉस लॉ क्या होता है। गॉस लॉ हमसे ये कहता है कि यदि किसी क्लोज सरफेस के अंदर कोई चार्ज रखा हुआ है तो उस चार्ज के कारण जो नेट फ्लक्स लिंक होगा इस क्लोज सरफेस से, इस चार्ज के one by epsilon naught times होगा, क्लियर है, one by epsilon naught times होगा। तो स्टेटमेंट क्या लिखा हुआ है, according to this law net flux linked to a close surface equal to one by epsilon naught times the net charge present inside the surface, clear है। तो फाई इज इक्वल टू क्या आ गया, क्यू बाय एप्सिलॉन नॉट, गॉस थ्योरम हमसे ये भी कहती है phi is equal to close integration E vector dot ds vector. अच्छा, मैं आपको एडिशनल नॉलेज देना चाहता हूं कि जब भी पॉजिटिव चार्ज इसके अंदर होगा तो पॉजिटिव फ्लक्स कहा जाएगा, नेगेटिव चार्ज के अंदर होगा तो नेगेटिव फ्लक्स कहा जाएगा, और जितनी इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस में से अंदर गई हैं और जितनी बाहर चली गई तो यहाँ पर जीरो फ्लक्स कहा जाएगा। चलिए इसको प्रूव किस तरीके से करा जाता है ये आपको बताते हैं। तो पहले स्टेटमेंट आपको लिखना होगा और फिर इसको हम प्रूव करेंगे। क्लियर? तो सबसे पहले प्रूव करने के लिए हमने यहाँ पर जो प्रॉपर लैंग्वेज वगैरह है वो लिख ली कि भाई प्रूफ ऑफ गॉस लॉ। तो गॉस लॉ में हमने क्या कंसीडर कर लिया सबसे पहले कि ये हमारे पास एक पॉइंट है ओ, यहां पर एक चार्ज रखा है क्यू, और इस के चारों ओर हमने एक सरफेस बना ली जिसको हमने बोला Gaussian surface. Gaussian surface charge को कवर करने के लिए इमेजिनरी सरफेस होती है, ठीक है, क्योंकि गॉस लॉ हमेशा कवर्ड चार्ज के लिए ही जो है वैलिड होगा। क्लियर? नाउ इसके बाद आपने क्या करा कि जहां से इस चार्ज की इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन जा रही है वहां पर हमने गॉसियन सरफेस पे छोटा सा एरिया कंसीडर करा जिसको हम नाम दिया डीएस, और इस डीएस पे परपेंडिकुलर हमने ड्रॉ करा तो हमें मिल गया एरिया वेक्टर जिसको हमने नाम दिया डीएस वेक्टर। तो डीएस वेक्टर और ई वेक्टर के बीच का जो एंगल होता है उसको हम थीटा बोलते हैं, और यहां पर थीटा की वैल्यू जीरो है। तो हमने क्या करा, सबसे पहले जो हमने आ, सीखा है कि phi is equal to E vector dot ds vector भी होता है, तो उसके बाद जैसे ही हम डॉट हटाएंगे तो यहाँ पर आ जाएगा, डॉट हटाने पे आता है कॉस थीटा, अगर क्रॉस लगा होता तो आता साइन थीटा, लेकिन यहाँ पर वो नहीं है। अच्छा, थीटा की वैल्यू यहाँ पर जीरो डिग्री, तो phi is equal to E D S cos zero आ गया। कॉस जीरो की वैल्यू होती है वन, तो वो हमने लिखा रहने दिया। ये क्लोज इंटीग्रेशन है, ये ई बाहर आ गया क्योंकि इलेक्ट्रिक फील्ड हर एक पॉइंट पर सेम है। अगर हम इस छोटे छोटे ds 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 छोटे छोटे ds को अगर हम ऐड कर देंगे तो हमें मिल जाएगा एक बड़ा सा स्फीयर। क्या मिल जाएगा? एक बड़ा सा स्फीयर, और उस स्फीयर की जो रेडिया, जो एरिया होगा वो होगा four pi r square. Clear है कि ई की वैल्यू देखो, ई क्या है? इलेक्ट्रिक फील्ड, और इलेक्ट्रिक फील्ड कौन बना रही है? पॉइंट चार्ज, और उस पॉइंट चार्ज के कारण जो इलेक्ट्रिक फील्ड का फॉर्मूला होता है वो होता है one upon four pi epsilon naught Q by R square. तो यहां पर आप ये देख रहे हैं फोर पाई आर स्क्वायर से फोर पाई आर स्क्वायर कट गया, तो इलेक्ट्रिक फ्लक्स जो फाई है वो Q by epsilon naught prove हो गया। और यही आपको करना है। आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं दोनों स्लाइड्स का, एक ये और उसके बाद ये। क्लियर है? आगे अभी हम बढ़ जाएंगे और नेक्स्ट स्लाइड पे पहुंचेंगे, और नेक्स्ट क्वेश्चन है proof of Coulomb inverse square law from Gauss theorem. तो भाई साहब गॉस थ्योरम की हेल्प से हम जो कूलाम लॉ है F is equal to K Q one Q two upon R square, उसको भी प्रूव कर सकते हैं, और ये पूछा जाता है। उसको प्रूव करने के लिए आपको कुछ भी नहीं करना है, सेम डायग्राम है, ये चार्ज रखा हुआ है क्यू, यहाँ पर एक गॉसियन सरफेस बना ली जो कि आर डिस्टेंस पर है, यहाँ पर एक छोटा सा हमने एक टेस्ट चार्ज रख दिया क्यू नॉट, जिस पर ये क्यू फोर्स लगाएगा। क्लियर है? इलेक्ट्रिक फोर्स लगाएगा। इस क्यू के कारण जो इलेक्ट्रिक फील्ड जा रही है उसको हमने नाम दिया ई वेक्टर। ये जो गॉसियन सरफेस पे छोटा सा एरिया कंसीडर करा डीएस, और डीएस पे परपेंडिकुलर बनाया तो हमें मिल गया डीएस वेक्टर। यहां पर फिर से देखेंगे कि इलेक्ट्रिक फील्ड और डीएस वेक्टर सेम डायरेक्शन में है तो थीटा की वैल्यू जीरो डिग्री कंसीडर करी जाएगी। तो पाई या close integration E vector dot ds vector होता है क्यू बाय एप्सिलॉन नॉट। इसके बाद आपने क्या करा कि ई डी एस डॉट हटाएंगे तो आएगा कॉस थीटा, हमने यहाँ पे लिख दिया कॉस थीटा, लेकिन थीटा की वैल्यू जीरो डिग्री होने के कारण से मैंने डायरेक्ट यहाँ पर कॉस जीरो लिखा, क्यू बाय एप्सिलॉन नॉट। अब कॉस जीरो की वैल्यू वन होती है तो यहाँ पर बचा E D S only Q by epsilon naught. D S का इंटीग्रेशन हुआ तो आया फोर पाई आर स्क्वायर, वो हमने लिखा रहने दिया। ई की वैल्यू यहां से निकाली one by four pi epsilon naught Q by R square. भाई ई की वैल्यू आपको निकाल के दिखानी है यहाँ पे, क्लियर है, क्योंकि Derivation करना है। तो ई की वैल्यू हमने यहाँ पे निकाल के दिखाई। अब कूलाम लॉ में प्रूव करना है। कूलाम लॉ एक्चुअल में क्या है, कूलाम लॉ हमें फोर्स बताएगा दो चार्जेस के बीच में, तो हमने कहा F is equal to Q naught into E। ये जो इलेक्ट्रिक फील्ड E बन रही है ये एक छोटे से चार्ज Q naught पे फोर्स लगा रही है और ये होता है, हमने लिखा Q naught की वैल्यू Q naught लिखी, E की वैल्यू जो हमने ऊपर निकाली वो पुट कर दी, तो यहां पर आ गया F is equal to one by four pi epsilon naught Q into Q naught upon R square. तो ये कूलाम इनवर्स स्क्वायर लॉ हो गया। इसको ये भी बोल सकते हैं कि proof inverse square law using Gauss theorem, तो आपको सेम करके आना है। यहाँ पर जो बेसिक लैंग्वेज है, consider it charge Q is kept on the centre of या is kept on point A. Imagine a Gaussian surface which is spherical in shape around a charge. ds is small uh, area on that surface and ds vector is normal to, या मैं कहूंगा ds vector is perpendicular to ds. It is making angle theta is equal to zero with electric field. बस इतनी सी बात आपको लिखना है, बेसिक लैंग्वेज वो आप लिख सकते हैं। ठीक, अभी हम आगे बढ़ जाएंगे। नेक्स्ट हमें समझना है गॉस थ्योरम की एक इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन जो, जो कि है electric field due to line charge या फिर लीनियर चार्ज डेंसिटी। इसके लिए हमें Derivation करना होता है यूजिंग गॉस लॉ। क्लियर है? तो सबसे पहले हम ये मान लेते हैं कि ये हमारे पास एक वायर है जिस पर पूरे वायर पर यूनिफॉर्म चार्ज डिस्ट्रीब्यूटेड है। चार्ज कितना है? क्यू, जो कि पूरी लेंथ एल पर डिस्ट्रीब्यूटेड है। तो यहाँ पर जो लीनियर चार्ज डेंसिटी हो जाएगी दैट विल बी लैम्डा, और इसको हम फॉर्मुलेट करेंगे that will be lambda is equal to Q by L. तो जरूरत पड़ने पे हम Q is equal to lambda L put कर सकते हैं। अब गॉस थ्योरम के अकॉर्डिंग इस चार्ज को हमें पहले कवर करना पड़ेगा, तो हमने इस चार्ज को कवर करने के लिए गॉसियन सरफेस चुनी और यहाँ पर जो गॉसियन सरफेस है ये सिलेंड्रिकल शेप में है। क्लियर है? अभी क्या होगा कि इस गॉसियन सरफेस के अलग अलग सरफेस पर हम ये फाइंड करेंगे कि कितना एंगल बन रहा है। तो हमने देखा कि इसकी जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो चारों ओर इस, इस प्रकार से बनेगी। तो इसकी इलेक्ट्रिक फील्ड जैसे ये है, तो इसके पास, इस सिलेंडर के पास जो है, इस सिलेंड्रिकल गॉसियन सरफेस के पास तीन सरफेस है, एक ऊपर वाली सरफेस, एक नीचे वाली सरफेस और एक कर्व्ड सरफेस। क्लियर है? तो देखो हम तीनों सरफेस के लिए फाइंड आउट करेंगे एंगल। तो इलेक्ट्रिक फील्ड यहाँ पर है ई वेक्टर, और इस ds यहाँ पर हमने एक छोटा सा एरिया मान लिया जिसको हम नाम दिया ds, और इस ds पे परपेंडिकुलर हुआ ds वेक्टर, दोनों के बीच में एंगल बना Theta is equal to zero. इसके बाद हमने ऊपर वाली सरफेस पे इलेक्ट्रिक फील्ड देखी और ऊपर वाली सरफेस पे एरिया वेक्टर ऊपर जाएगा, दोनों के बीच में एंगल बना theta is equal to 90 degree. यहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड तो वायर के अराउंड चारों ओर दोनों साइड ही होगी इस, इस प्रकार से, है ना, और जो नीचे वाली सरफेस है वहां पर एरिया वेक्टर नीचे की साइड जाएगा जो कि है डीएस वेक्टर। तो यहाँ पर थीटा की वैल्यू आ गई 90 डिग्री। अगर हम यहाँ पर बात करें तो हम इस वाली कर्व्ड सरफेस को हम नाम देंगे एस वन, इसको हम नाम देंगे एस टू और इसको हम नाम देंगे एस थ्री। क्लियर है? जो प्रॉपर लैंग्वेज है वो यहां पर आपको देखने को मिल जाएगी। क्लियर? अब गॉस थ्योरम अप्लाई करना है, उसके बाद हमें इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना है। तो गॉस थ्योरम में यहाँ पर ये देख रहे हो E vector dot DS vector Gauss theorem कहती है इज इक्वल टू होता है Q by epsilon naught. Clear? ये भी फाई की वैल्यू, ये भी फाई की वैल्यू। अब देखो, अब यहाँ पे बनाया मैंने क्लोज का साइन बनाया है, तो क्लोज का साइन जब हम बनाते हैं जब पूरी बॉडी में इकट्ठा डील करते हैं। क्लियर? लेकिन अगले स्टेप में हमने क्या करा कि तीन सरफेसेस में अलग अलग वर्क किया। तो हमने देखो सरफेस S1 close का साइन हटा दिया, सरफेस S2, surface S3 और इसके बाद यहाँ पर देख रहे हो Q बाय एप्सिलॉन नॉट। इसके बाद हम सभी सरफेस के लिए डॉट हटाएंगे तो कॉस थीटा आ जाएगा, डॉट हटाएंगे कॉस थीटा, डॉट हटाएंगे कॉस थीटा। हमने देखा तीनों सरफेस में जो जो एंगल है E D S cos zero, E D S cos ninety, E D S cos ninety वो पुट कर दिया। कॉस 90 की वैल्यू जीरो होती है तो ये जीरो हो गया, कॉस 90 की वैल्यू जीरो होती है तो ये भी जीरो हो गया, ई डी एस कॉस जीरो तो आप यहाँ पर देख रहे हो ये बन गया Q by epsilon naught. Clear? E D S cos zero क्या बन गया क्यू बाय एप्सिलॉन नॉट। देखो ये जो दोनों S2 और S3 surface है इनका तो काम ही खत्म हो गया, इनके कारण ये सारी चीजें जीरो हो गई। अब बचे की बस कर्व्ड सरफेस के कारण हम काम को देखेंगे। तो ई डी एस यहाँ पे कर्व्ड सरफेस बची थी ई डी एस, बस वही यहाँ पे लिख दी ई जो, जो कि हर एक पॉइंट पे सेम होगी तो हमने उसको बाहर निकाल दिया। डी एस का इंटीग्रेशन करेंगे। अब डी एस किसका पार्ट है? डी एस तो पार्ट है किसका? कर्व्ड सरफेस है, कर्व्ड सरफेस का। तो कर्व्ड सरफेस का जो एरिया होगा that will be two pi R L. L है यहाँ पर length of cylinder, Q by epsilon naught. Clear है? तो यहाँ पर हमने क्या देखा इलेक्ट्रिक फील्ड का कि जो वैल्यू आ गई ये आ गई E is equal to one by two pi epsilon naught Q by epsilon Q by R L. Q की जगह हमने क्या पुट करा लैम्डा एल, तो क्यू की जगह, जगह जब हम लैम्डा एल पुट करेंगे तो इस एल से एल कट जाएगा और यहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड की ये वैल्यू आ गई। तो फाइनल जो इलेक्ट्रिक फील्ड का फॉर्मूला बन गया that is K two lambda by R, और आप इसको इस तरीके से भी लिख सकते हैं। ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है, इलेक्ट्रिक फील्ड का ये फॉर्मूला है one by two epsilon naught lambda by R. Clear? Two का इंटू ऊपर कर दें, टू का इंटू नीचे कर दें तो यहाँ पर ये बन जाएगा फोर पाई एप्सिलॉन नॉट, ऊपर बन जाएगा टू लैम्डा बाय आर. ठीक है, चलिए तो उम्मीद करूंगा ये आपको समझ में आया होगा। अभी हम आगे बढ़ेंगे, इस फॉर्मूले को आप फाइनल याद रख सकते हैं, बाकी सारी चीजें ये लो मैं हटा भी देता हूं। ठीक है, तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। चलिए आगे हम बढ़ेंगे और नेक्स्ट हमें मिल रहा है एक और Important Derivation जो कि है चैप्टर सेकंड से। Derivation का नाम है expression for electric potential due to point charge. तो हमने मान लिया, ये पूरी लैंग्वेज लिखी हुई, बस आप इतनी लिख दोगे आपका काम बन जाएगा। हमने मान लिया कि हमारे पास ये यहां पर इस जगह पर एक पॉइंट O है और यहां पर एक चार्ज रखा है Q। इस Q का जो पोटेंशियल है इस पॉइंट P पे हमें निकालना है और ये जो पॉइंट P है इस Q से R distance पर है। इसके बाद आप ये देखिए कि हमें क्या करना पड़ेगा, पोटेंशियल का फॉर्मूला होता है वर्क अपॉन चार्ज, तो हमें ये चेक करना पड़ेगा कि इस चार्ज Q not को हम इंफिनिटी से लेकर के आ रहे हैं पॉइंट P पर, तो हमें कितना वर्क करना है। क्लियर है? तो इस, इस मतलब पोटेंशियल को निकालने से पहले मुझे पहले वर्क को कैलकुलेट करना पड़ेगा। सर कितना वर्क कैलकुलेट करना है, इन्फिनिटी से किसी चार्ज को पॉइंट P तक लाने में आपने कितना वर्क करा, क्लियर, ये कैलकुलेट करना है। अब इकट्ठा एक बार में इतना वर्क तो कैलकुलेट नहीं कर पाएंगे, तो हमने क्या करा कि इस चार्ज को पॉइंट A पे रखा और A से B तक लेकर के गए। A से B तक हमने dx distance को ट्रेवल कराया। अब इस छोटी सी डिस्टेंस को ट्रेवल करने में या इसको डिस्प्लेस कराने में हमने छोटा सा वर्क करा dw, तो हम छोटे से वर्क को कैलकुलेट करेंगे, उसका इंटीग्रेशन कर देंगे तो हमें बड़ा वर्क मिल जाएगा। क्लियर है? चार्ज को पकड़ के ला रहे हैं इनफाइनाइट डिस्टेंस से और लेकर के आना है हमें आर डिस्टेंस तक। पॉइंट तो पॉइंट का नाम तो P है, क्लियर है? तो हमने क्या करा, dW is equal to F vector dot dx vector. हम चार्ज को इस साइड लेके जा रहे हैं, जबकि पॉजिटिव चार्ज जो Q है बड़ा वाला वो इसको छोटे वाले चार्ज Q not पे इस साइड धक्का दे रहा है, है ना। तो दोनों ऑपोजिट डायरेक्शन में है, इसलिए हमने यहां पर लिखा F dx dot हटाया कॉस थीटा, थीटा की जगह 180 डिग्री, क्योंकि दोनों ऑपोजिट डायरेक्शन में फोर्स और डिस्प्लेसमेंट। कॉस 180 की वैल्यू माइनस माइनस वन होती है तो हमने वो पुट कर दिया। फोर्स देखो, जब ये चार्ज Q और ये Q not यहां पर, ये छोटा वाला टेस्ट चार्ज Q not यहां पर है, इस Q not को हम लेके आ रहे हैं, तो इन दोनों के बीच की जो डिस्टेंस है ये टोटल डिस्टेंस मैंने मान ली x, और अभी इन दोनों के बीच में जो कूलाम फोर्स लगेगा वो होगा K Q1 Q2 upon distance का स्क्वायर। तो Q1 है कैपिटल Q, Q2 है Q not और डिस्टेंस है दोनों के बीच के भी x, तो x स्क्वायर। क्लियर है? अब हमने क्या करा, हमें निकालना total work done. Total total work done निकालने के लिए इंटीग्रेशन करना पड़ता है। हमने इन सभी वैल्यूज को बाहर निकाल दिया। अभी क्या हो रहा है, इंटीग्रेशन होगा वन बाय एक्स स्क्वायर का। तो वन बाय एक्स स्क्वायर का इंटीग्रेशन आप सभी को बताना चाहता हूं होता है माइनस वन बाय एक्स। कहां से कहां तक चार्ज को लेकर के आ रहे हैं, बोला इन्फिनिटी से आर डिस्टेंस तक, तो वो हमने लिमिट लगाई है। माइनस साइन बाहर निकाल दिया, प्लस का बन गया। अब लिमिट पुट करेंगे, जहां जहां एक्स है उसकी जगह एक बार अपर लिमिट, माइनस जहां जहां एक्स है उसकी जगह एक बार lower limit, one by infinity zero होता है तो ये बन गया। स्क्रीनशॉट भी साथ में लेते चलें, आगे हम बढ़ेंगे और अगले स्टेप में देखो वर्क का जो फाइनल फॉर्मूला है वो हमारे सामने ये आ गया। इलेक्ट्रिक पोटेंशियल का फाइनल फॉर्मूला क्या होता है, V is equal to work upon test charge Q naught, जिसको हम लेकर के आ रहे थे। जब हमने इसका Q naught से डिवाइड दिया तो ये कैंसिल हो गया और बचा V is equal to K Q by R. इसके बाद आप यहाँ पर देखिए K की जो वैल्यू होती है ये होती है one by four pi epsilon naught, तो ये बन गया one by four pi epsilon naught Q by R, that means charge upon distance. ये बन गया इलेक्ट्रिक पोटेंशियल का फॉर्मूला। आगे बढ़ेंगे और इसका जो नेक्स्ट Derivation है मोस्ट इंपॉर्टेंट, उसको समझेंगे। नेक्स्ट हमें करना है मोस्ट इंपॉर्टेंट Derivation जिसका नाम है relation between electric field intensity and electric potential, जिसको आप E is equal to minus dV upon dr direct prove करने को भी दे देता है। देखो सबसे पहले हम क्या करेंगे, हमें इसमें बताना है कि इलेक्ट्रिक फील्ड और इलेक्ट्रिक पोटेंशियल के बीच में क्या रिलेशन है। तो हमने मान लिया कि हमारे पास ये प्लस क्यू चार्ज है, ये इस पॉइंट ओ पर रखा हुआ है और यहाँ पर एक चार्ज यहाँ पर एक चार्ज क्यू नॉट हमने लिया, पहले इस पॉइंट ए पर रखा, इस ए पॉइंट का पोटेंशियल V है, फिर हमने इसको यहां से मूव कराया और मूव कराते कराते इस पॉइंट बी पर लेकर के आए। हमने इसको इस छोटी सी डिस्टेंस dx मूव कराया तो इसका थोड़ा सा पोटेंशियल dV बढ़ गया, तो कितना हो गया V प्लस dV, है ना, क्योंकि चार्ज के क्लोज आ रहे हैं तो पोटेंशियल ऑब्वियस सी बात है पॉजिटिव चार्ज के लिए बढ़ेगा। नाउ दोनों के बीच की डिस्टेंस ए और क्यू के बीच की डिस्टेंस है एक्स, क्लियर। इसको डिस्टेंस डिस्प्लेस कितना कराया dx। अगर हम बात करें वर्क की तो यहाँ पर सिमिलर जो है आपको स्टेप्स को फॉलो करना है। dw is equal to F vector dot dx vector, dw is equal to F dx cos theta आ गया, क्लियर है। थीटा की वैल्यू 180 डिग्री है क्योंकि यहाँ पर फोर्स और डिस्प्लेसमेंट ऑपोजिट डायरेक्शन में है, तो हमने क्या किया यहाँ पर बन गया dw is equal to minus F dx। अगर मैं बात करूं कि ये जो प्लस क्यू चार्ज है इस पर कितना फोर्स लगा रहा है इलेक्ट्रिक फील्ड के टर्म्स में अगर मैं लिखूं तो मैं इसको लिखूंगा Q naught into E, Q naught into E. Capital E क्या है, इस प्लस क्यू की चार्ज की इलेक्ट्रिक फील्ड, क्योंकि हमें यहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड के टर्म्स में रिलेशन निकालना है ना, इसलिए हमें फाइनल स्टेप में ये ई को लेकर के आना पड़ा, ठीक है। इसके बाद हम ये भी जानते हैं कि अगर हम बात करें dw कितना होगा, तो दूसरे स्टेप्स में अगर मैं लिखना चाहूं तो देखो पोटेंशियल डिफरेंस का फॉर्मूला, पोटेंशियल का फॉर्मूला क्या होता है, वर्क अपॉन चार्ज, है ना। तो अगर हम बात करें dw की तो ये हो जाएगा dV अपॉन क्यू नॉट, तो यहां पर क्यू नॉट का इंटू सेड हो जाएगा, तो क्या बन गया dW is equal to dV into Q naught, है ना, सेम बिल्कुल बेसिक रिलेशन से। तो dW की एक ही वैल्यू, dW की दूसरी वैल्यू, आप इन दोनों वैल्यूज को आमने सामने रख दें, मतलब कंपेयर कर दें। कंपेयर करेंगे तो यहां पर आप ये देखेंगे इलेक्ट्रिक फील्ड की जो वैल्यू आ जाएगी ये आ जाएगी minus D V upon D x. कई जगह आपको देखने को मिलेगा minus D V upon D R. तो अगर आर यहां पर लिखा है, आर यहां पर लिखा है तो डी वी अपॉन या minus D V upon D R आ जाएगा आपको। तो कहने का मतलब ये हो गया कि इलेक्ट्रिक फील्ड का जो फॉर्मूला है ये है minus D V upon D R, मतलब potential difference, potential difference upon upon distance, ठीक है। इस फॉर्मूले को अपन यूज करेंगे कैपेसिटर के अंदर, क्लियर। आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, फिर हम आगे बढ़ते हैं। बाद अगला जो Derivation है ये भी काफी इंपॉर्टेंट है, इसमें हमें डिटरमाइन करनी होती है कैपेसिटर की कैपेसिटेंस, जो कि पैरेलल प्लेट कैपेसिटर के लिए। देखो मैं आपको बताना चाहता हूं Derivation का नाम क्या, expression for capacitance of parallel plate capacitor. Simple सी बात है, कैपेसिटर क्या होता है, दो ऑपोजिटली चार्ज पैरेलल प्लेट होगी, है ना, तो इनके बीच में कोई डायइलेक्ट्रिक मीडियम भरा होगा जैसे कि एयर। तो हमने मान लिया कि भाई ये जो डिवाइस है इसका नाम क्या है, कैपेसिटर, इसके अंदर खूब सारी एनर्जी स्टोर होती है। कैपेसिटर की प्लेट्स के बीच में जो इलेक्ट्रिक फील्ड है that is E is equal to sigma by epsilon naught. देखो ये हमने सारी लैंग्वेज जो लिखी हुई है जो मैंने आपको बताया अभी। देखो सिंपल सी बात है, कैपेसिटेंस का फॉर्मूला होता है क्यू बाय वी, तो सब कुछ मुझे करना है बस इतना कि क्यू की वैल्यू मेरे पास है जो कि दोनों प्लेट्स पे चार्ज है, और इसके बाद वी की वैल्यू मुझे निकाल लेनी है। क्लियर। अब चार्ज क्योंकि पूरी सरफेस पे यहां पर फैला हुआ है प्लेट्स के लिए, तो यहां पर हम चार्ज डेंसिटी को इंट्रोड्यूस करेंगे। चार्ज डेंसिटी का फॉर्मूला होता है sigma is equal to Q by A, तो यहां पर क्यू की वैल्यू हो जाएगी सिग्मा ए। देखो मैंने फिर से कहा कैपेसिटेंस मुझे निकालनी है, उसका फॉर्मूला है क्यू बाय वी, क्यू मेरे पास है ऑलरेडी, तो वी की वैल्यू मैं निकालूंगा। अब भाई साहब देखो अभी जस्ट हमने रिलेशन करा, यहां से मुझे क्या पता पड़ रहा है कि पोटेंशियल डिफरेंस का फॉर्मूला क्या बन गया, electric field into distance. Relation करा था, electric field is equal to potential difference upon distance, तो पोटेंशियल डिफरेंस का फॉर्मूला मैंने बना लिया, इलेक्ट्रिक फील्ड इनटू डिस्टेंस। तो प्लेट्स के बीच में जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो है सिग्मा बाय एप्सिलॉन नॉट, और प्लेट्स के बीच की जो डिस्टेंस है वो है डी, बस वही मैंने यहां पर पुट कर दी। तो यहां पर वी की वैल्यू आ गई sigma by epsilon naught into D, और उसके बाद C is equal to बन गया Q by V। अब Q की वैल्यू क्या है, सिग्मा A, वो मैंने यहां पुट करी। V की वैल्यू क्या है, ये अभी मैंने यहां से पुट कर दी, सिग्मा से सिग्मा कट गया और बचा C is equal to epsilon naught A by D। अगर दोनों प्लेट के बीच में कोई पूरे में मीडियम कोई भरा हुआ डायइलेक्ट्रिक मीडियम, तो यहां पर आ जाएगा K epsilon naught A by D। तो यहां पर एक इंपॉर्टेंट स्टेप या पॉइंट मैं आपको बताता हूं। देखो इस पूरे फॉर्मूले में कहीं फाइनल फॉर्मूले में चार्ज आ रहा है क्या, नहीं आ रहा, तो कैपेसिटेंस चार्ज पर डिपेंड नहीं करती, ये डिपेंड करती है एरिया पे, डिस्टेंस बिटवीन प्लेट्स और मीडियम बिटवीन प्लेट्स पे, ठीक है। अच्छा, तो अगला Derivation हम कर रहे हैं, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट Derivation है, लैंग्वेज पूरी ऊपर लिखी हुई है, जो कुछ समझाऊंगा बस वही लैंग्वेज है। तो Derivation का नाम है expression for capacitance of parallel plate capacitor partially filled with dielectric. मतलब पार्शियली फिल्ड का मतलब है कि देखो आप ये देख रहे हैं यहां पर, समझो कि ये दो पैरेलल प्लेट है, है ना, पॉजिटिव चार्ज नेगेटिव चार्जेस, इन दोनों पे कितना चार्ज है, सेम चार्ज है, लेकिन कितना, Q is equal to sigma A। Capacitance निकालना है तो C is equal to Q by V, बस इस स्टेप को फॉलो करना है। V का फॉर्मूला सेम है, पोटेंशियल डिफरेंस का फॉर्मूला जो है सेम है, इलेक्ट्रिक फील्ड इनटू डिस्टेंस। अभी समझना कि इसके अंदर क्या खेला हुए है। देखो इसके अंदर क्या खेल है, समझो कि अभी ये मेरे पास कैपेसिटर है, इस कैपेसिटर की प्लेट्स के बीच में टोटल डिस्टेंस d है। यहां पर हमने एक छोटी सी डाइइलेक्ट्रिक की स्लैब, डाइइलेक्ट्रिक की पट्टी लेकर के आए और इसके अंदर जो हमने प्लेट के अंदर ऐसे भर दी। आप समझना कि इस डाइइलेक्ट्रिक की जो थिकनेस है वो है टी।
आधे में भरा है इसलिए हमने बोला पार्शियली फिल्ड डाइइलेक्ट्रिक। क्लियर है? नाउ तो अभी समझना है फॉर्मूला क्या है। यहां पर देखो, तो यहां पर मैं बताऊं आपको कि इस प्लेट के बीच में अब दो जगह पे इलेक्ट्रिक फील्ड बन रही है, एक तो डाइइलेक्ट्रिक मीडियम के अंदर और दूसरा ये जो बची हुई एयर है इसके अंदर, है ना, क्योंकि प्लेट के बीच में पहले तो एयर थी, तो अब एयर आधी रह गई और आधे पे क्या है, ये डाइइलेक्ट्रिक मटेरियल। क्लियर? तो फॉर्मूला क्या बन गया, इलेक्ट्रिक फील्ड इंटू डिस्टेंस। तो अब इलेक्ट्रिक फील्ड दो जगह, electric field into air into distance. इसके बाद इलेक्ट्रिक फील्ड इन मीडियम, क्योंकि आपने मीडियम भी भर दिया तो इसके अंदर भी इलेक्ट्रिक फील्ड बनेगी, इनटू इसकी थिकनेस। क्लियर है? थिकनेस जो कि डिस्टेंस ही होती है। नाउ तो अभी आप देखो, पहले डी डिस्टेंस में पूरे में हवा थी, अब टी में मटेरियल आ गया, तो यहां पर देखो E naught into D minus T, D minus T क्या है, बस इतनी सी ही डिस्टेंस में एयर भरी हुई है। ई नॉट क्या है, एयर में इलेक्ट्रिक फील्ड। अच्छा ठीक है। इसके बाद आप बात करें कि भाई मीडियम, मीडियम के अंदर नेट इलेक्ट्रिक फील्ड इनटू ये जो डाइइलेक्ट्रिक मीडियम की थिकनेस टी है। अब आप यहां पर देखें कि ये जो इलेक्ट्रिक फील्ड बनती है एयर में वो कितनी है, सिग्मा बाय एप्सिलॉन नॉट और ये डी माइनस टी। और मीडियम में, डाइइलेक्ट्रिक मीडियम में जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो के टाइम्स घट जाती है, इसलिए हमने इसमें के का डिवाइड लगा दिया सिग्मा बाय एप्सिलॉन नॉट में और ये बन गया टी। तो हमारे पास ये क्या है, कैपिटल वी की वैल्यू आ गई। जरा चेक कर लेते हैं, वी की वैल्यू हमने यहाँ से सिग्मा बाय एप्सिलॉन नॉट को बाहर निकाल दिया। इसके बाद देखो क्या है, कैपेसिटेंस का फॉर्मूला क्यू बाय वी, क्यू की वैल्यू हमें पता है सिग्मा ए, और उसके बाद वी की वैल्यू अभी हमने जस्ट ऊपर से निकाली, यहाँ पे पुट की, सिग्मा से सिग्मा कैंसिल हो जाएगा, फाइनल जो कैपेसिटेंस का फॉर्मूला बनेगा वो ये बनेगा। सभी बच्चे अच्छे से इस Derivation को बढ़िया से प्रैक्टिस करें, टेलीग्राम से आप नोट्स डाउनलोड कर सकते हैं। इसके बाद मैं आपको लेकर के चलूंगा नेक्स्ट चैप्टर पे, जो कि हमारा Current Electricity. देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है Current Electricity का एक इंपॉर्टेंट छोटा सा रिलेशन जिसका नाम है relation between current intensity and drift velocity. यहां पर करंट डेंसिटी और ड्रिफ्ट वेलोसिटी को भी हम डिराइव कर देंगे। देखो एक्चुअल में क्या है, ये हमारे पास एक कंडक्टर जिसके अंदर बहुत सारे फ्री इलेक्ट्रॉन्स है, इसको हमने बैटरी से कनेक्ट करा, ये बैटरी का पॉजिटिव टर्मिनल, ये बैटरी का नेगेटिव टर्मिनल, और इस कंडक्टर की जो लेंथ है वो एल है। यहाँ पर इलेक्ट्रॉन्स ड्रिफ्ट करते हैं, यानी कि आगे बढ़ते हैं towards positive terminal of battery जिसकी स्पीड है वीडी। क्लियर है? नाउ अभी आप समझिए कि हमने यहाँ पर जो प्रॉपर लैंग्वेज लिखी हुई है जिसके अंदर लिखा है इस कंडक्टर की लेंथ एल है, इस कंडक्टर का एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन ए है, इसके अंदर ये फ्री इलेक्ट्रॉन्स है जिसकी डेंसिटी है स्मॉल एन। डेंसिटी क्या है फ्री इलेक्ट्रॉन की, स्मॉल एन। तो total number of free electrons एक कंडक्टर में होते हैं, फ्री इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी इनटू उस कंडक्टर का वॉल्यूम। तो capital N is equal to हो गया एन ए एल। नाउ अब हमें निकालना है करंट, तो करंट का फॉर्मूला होता है चार्ज अपॉन टाइम। चार्ज को मैंने लिखा Q by T, Q को मैंने लिखा क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज से capital N into E upon में T है। कैपिटल N की वैल्यू यहां से उठा के एन ए एल रख दी, E की जगह E रखा। टाइम देखो, इस इलेक्ट्रॉन को इस एंड से यहां तक पहुंचने के लिए जो टाइम ट्रेवल करना पड़ा वो क्या है, T is equal time का formula distance upon speed, distance है L और स्पीड है ड्रिफ्ट वेलोसिटी जो कि VD है, पलट के ऊपर चला जाएगा। तो करंट का जो फॉर्मूला है, करंट को हमने लिखा I, इसका फॉर्मूला आ गया N E A V D। यही है relation between current intensity and drift velocity. अगर मैं इस A को इस I के अपॉन में भेज दूं तो बन जाएगा करंट डेंसिटी, जिसको हम बोलते हैं J, और यहां पर यह आ गया N E V D। D याद रखना है इसके सबस्क्रिप्ट यानी कि नीचे लिखा हुआ है। ये इंपॉर्टेंट रिलेशन आप इसको याद रखेंगे। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमें करना है, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, expression for drift velocity of free electron. Drift velocity का हमें अलग से सेपरेट फॉर्मूला डिराइव करना है जो कि काफी इंपॉर्टेंट है। तो उसके लिए हमें सेम लैंग्वेज जो हमने पहले लिखी थी बस वही लिखनी है। ये हमारे पास एक कंडक्टर जिसके अंदर सभी फ्री इलेक्ट्रॉन्स आगे बढ़ रहे हैं, ठीक है ना। तो सबसे पहले समझिए, जब कोई कंडक्टर के अंदर फ्री इलेक्ट्रॉन्स आगे बढ़ते हैं तो उसको इलेक्ट्रिक फील्ड फोर्स लगा खींचती है। इलेक्ट्रिक फील्ड कितना फोर्स लगाती है, तो F is equal to Q into E। Q है इलेक्ट्रॉन पे चार्ज, जिसको हमने लिखा माइनस ई। हमेशा याद रखो इस वाले Derivation में वेक्टर साइन प्रॉपरली लगाने ही है आपको। तो फोर्स वेक्टर है उसके ऊपर वेक्टर लगा दिया, इलेक्ट्रिक फील्ड वेक्टर उसके ऊपर वेक्टर लगा दिया ना। तो अभी ध्यान ध्यान से देखिए, तो यहां पर क्या हो रहा है कि इस इलेक्ट्रॉन पर कितना फोर्स लगा, माइनस ई इंटू ई, ये इलेक्ट्रिक फील्ड के कारण है। और दूसरा फोर्स, जब किसी इलेक्ट्रॉन पे या किसी मास पे फोर्स लगता है तो उस मास को मिल जाती है एक्सेलरेशन। तो फोर्स को हम दूसरे तरीके से लिख सकते हैं m इंटू ए। तो यहां से हमने निकाला कि कोई भी इलेक्ट्रॉन एक्सेलरेट करेगा तो उसकी वैल्यू होगी minus E E upon M, ठीक है। नाउ अभी आप याद रखेंगे कि एक्सेलरेशन सभी इलेक्ट्रॉन के लिए सेम होगी क्योंकि चार्ज, इलेक्ट्रिक फील्ड और मास सभी इलेक्ट्रॉन का सेम है, तो कभी भी इसको A1 A2 नहीं लिखेंगे। नाउ अभी हम ड्रिफ्ट वेलोसिटी की जब हम बात करते हैं तो ड्रिफ्ट वेलोसिटी एक्चुअल में एवरेज वेलोसिटी होती है सभी इलेक्ट्रॉन की जो कि पॉजिटिव एंड की ओर बढ़ रहे होते हैं। तो ड्रिफ्ट वेलोसिटी क्या है, एवरेज वेलोसिटी है। तो हमने क्या करा, v1 plus v2 plus v3 up to vn divided by n। इसके बाद हम ये देखेंगे कि सभी इलेक्ट्रॉन जो आगे बढ़ रहे होंगे इसकी v1 v2 v3 हम किस तरीके से लिखते हैं। एक्चुअल में क्या होता है कि जो इलेक्ट्रॉन मान के चलें इस डायरेक्शन में आगे बढ़ रहा है तो सबसे पहले इसके पास कुछ ऑलरेडी थर्मल वेलोसिटी है जिसको मैंने नाम दे दिया u1। Clear, क्या नाम दे दिया, u1। अब u1 इसके पास इनिशियल वेलोसिटी, देखो फॉर्मूला क्या होता है, आ, जो हमने मोशन स्ट्रेट लाइन पढ़ी थी क्लास 11th में, वहां से फॉर्मूला होता है v is equal to u plus A T। U है इनिशियल वेलोसिटी जो कि टेम्परेचर के कारण है, जिसको हम थर्मल वेलोसिटी भी कहते हैं। तो फॉर्मूला बना u1 plus a tau one. A क्या है, ए है एक्सेलरेशन सभी इलेक्ट्रॉन्स की, और टाउ वन है रिलैक्सेशन टाइम। एक्चुअल में क्या होता है, जब ये इलेक्ट्रॉन जो है आपस में कोलाइड करते हैं तो कोलिजन के बीच में जो टाइम होता है दो सक्सेसिव कोलिजन के बीच में, उसको हम बोलते हैं रिलैक्सेशन टाइम। Now तो यहाँ पे क्या बन गया, a tau one. V two की value u two plus a tau two, V n की value u n plus a tau n. यहां पर आप ये देख रहे हो ए की वैल्यू को हमने a one a two a three नहीं लिखा क्योंकि एक्सेलरेशन सभी के लिए सेम होगी। नाउ तो अभी हमने क्या करा, VD is equal to V1 plus V2 plus V3 plus V4 plus Vn upon N, V1 V2 V3 सबकी वैल्यू हमने पुट कर दी। इसके बाद हम क्या करेंगे, U1 U2 U3 इन सबको एक ब्रैकेट में रख देंगे, है ना। तो हमने ये इन सबको एक ब्रैकेट में रख दिया और A कॉमन लेके tau one tau two tau three upon में n, इन सबको एक ब्रैकेट में रख दिया। अब एक्चुअल में क्या होता है कि थर्मल वेलोसिटी के कारण जो है कोई भी इलेक्ट्रॉन कोई ऊपर जा रहा है, कोई नीचे जा रहा है, कोई लेफ्ट में जा रहा है, कोई राइट में जा रहा है, कोई इस साइड कोई इस साइड, तो सबकी जो एवरेज थर्मल वेलोसिटी होती है कंडक्टर में सभी इलेक्ट्रॉन की वो जीरो होती है। और सभी इलेक्ट्रॉन का हमने एवरेज रिलैक्सेशन टाइम मान लिया टाउ। तो हमने इसकी बजाय फॉर्मूला फाइनल क्या बन गया, VD is equal to zero plus A tau. इसके बाद हम क्या करेंगे, यहां पर देखो, इसके बाद हम ये करेंगे कि जो VD is equal to A tau आ गया, A की वैल्यू हमने पुट करी minus E E upon tau, मतलब upon m into tau. E होता है इलेक्ट्रिक फील्ड, अगर हम इसको नॉर्मल स्केलर फॉर्म में लिखें तो ये बनेगा। इलेक्ट्रिक फील्ड की जगह हम रख सकते हैं पोटेंशियल डिफरेंस अपॉन डिस्टेंस, जिसको हमने लिखा V upon L, ये वहां से लिखा E is equal to minus D V upon D R जो हमने प्रूव करा था अभी, ठीक है। तो ये फाइनल ड्रिफ्ट वेलोसिटी का फॉर्मूला बन गया, ये काफी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट हमें यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मिल रहा है, क्वेश्चन का नाम है एक्सप्रेशन फॉर रेजिस्टिविटी और resistance in terms of free electron density and relaxation time. देखो सिंपल सी बात है, फिर से हमारे पास सेम कंडक्टर, इसकी लेंथ L है, यहाँ पर इलेक्ट्रॉन्स जो आगे बढ़ रहे हैं इनकी ड्रिफ्ट वेलोसिटी है VD। Now तो अभी मुझे क्या करना है, रेजिस्टिविटी का फॉर्मूला डिराइव करना है या रेजिस्टेंस का, रिलैक्सेशन टाइम और फ्री इलेक्ट्रॉन डेंसिटी के टर्म्स में। देखो सबसे पहले क्या करेंगे, यहाँ पर हम जानते हैं I is equal to क्या होता है, N E A V D. V D की मैंने वैल्यू पुट करी यहाँ पर, तो यहाँ पर जो I आ गया वो ये आ गया, ठीक है। नाउ इस तरह से अब E की वैल्यू मैंने पुट कर दी V अपॉन L, तो ये आ गई। इसके बाद हमने क्या करा कि V की वैल्यू यहां से निकाल ली, तो यहां पर हमें देखने को मिल रहा है V की वैल्यू हमने यहां से निकाली, अपॉन में क्या भेज दिया, अपॉन में भेज दिया अगले स्टेप में आई, तो M L upon N E square A tau बन गया V upon I. अब इसके बाद V upon I क्या होता है, कैपिटल R जो कि रेजिस्टेंस है, तो रेजिस्टेंस का फॉर्मूला बन गया M L upon N E square A tau. तो अगर आपसे इतना कहता है कि expression for resistance in terms of relaxation time, ये रिलैक्सेशन टाइम है और ये फ्री इलेक्ट्रॉन डेंसिटी है, तो ये रेजिस्टेंस का Derivation हो जाता है। लेकिन रेजिस्टेंस नहीं पूछा, वहां पूछा रेजिस्टिविटी, तो रेजिस्टिविटी के लिए हम क्या लिखेंगे, R is equal to rho L by A, तो ये मैंने पुट कर दिया रो एल बाय ए, और उसके बाद L से L कट गया, A से A कट गया, तो रेजिस्टिविटी का फॉर्मूला बना M is equal to N E square tau. Clear है? तो ये Derivation हो गया जो कि काफी इंपॉर्टेंट है। अभी हम बढ़ेंगे अगले Derivation की ओर जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये है expression for internal resistance of cell, ठीक, या फिर इसी को हम बोलेंगे ईएमएफ, टर्मिनल वोल्टेज और इंटरनल रेजिस्टेंस के बीच में डिफरेंस। तो देखो सबसे पहले आप यहां पर समझो कि ये हमारे पास एक सेल है, इस सेल की इंटरनल रेजिस्टेंस है और यहाँ पर ये लगी हुई है सर्किट में एक एक्सटर्नल रेजिस्टेंस। तो अभी आपको समझना है कि सेल का जो ईएमएफ है वो ई है। आपको याद रखना है कि कभी भी टोटल करंट की हम बात करें तो फॉर्मूला होता है total EMF upon total resistance. तो टोटल ईएमएफ सेल की ईएमएफ है ई, और टोटल रेजिस्टेंस की हम बात करें तो करंट को एक्सटर्नल रेजिस्टेंस आर और इंटरनल रेजिस्टेंस स्मॉल आर को फॉलो करना पड़ेगा। तो I is equal to बन गया E upon R plus R. By Ohm's law आप ये भी जानते हो कि I is equal to होता है V अपॉन आर। दोनों का हमने सामने पुट करा और यहां से हमने डिराइव कर दिया, यहां से हमने डिराइव कर दी स्मॉल आर की वैल्यू। तो ये स्मॉल आर है, ये कैपिटल ई है, ये कैपिटल वी है। तो ये इंटरनल रेजिस्टेंस का फॉर्मूला भी हो गया और इसी को आप रिलेशन बोल सकते हो, relation between EMF, internal resistance, terminal voltage, ठीक है। तो ये आपका कंप्लीट हो गया, इसको आपको बढ़िया से प्रैक्टिस कर लेना है, काफी बार पूछा गया है। क्लियर। आगे हम बढ़ेंगे और नेक्स्ट हमें समझना है कि सीरीज कॉम्बिनेशन ऑफ सेल में जो इक्विवेलेंट ईएमएफ होती है दो सेल की, वो होती है E one plus E two, और पैरेलल कॉम्बिनेशन में दो सेल की जो ईएमएफ होती है वो इतनी होती है। इसको कैसे डिराइव करा जाता है, ये सीबीएसई के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूं, यहाँ पे लिखा है expression for equivalent EMF in parallel combination of cell. तो सबसे पहले हमने क्या करा कि हमारे पास ये देखो लैंग्वेज पूरी हमने लिखी हुई है। नाउ ये दो सेल हैं, इसका ईएमएफ E1 है, इसका ईएमएफ E2 है, इंटरनल रेजिस्टेंस की R1 है, इसकी इंटरनल रेजिस्टेंस R2 है। इसमें से करंट I1 गया, इसमें से करंट I2 गया, यहाँ पे मिल गया I, यहाँ से वापस घूम के जाएगा तो I current जाएगा, I1 ऊपर I2 नीचे। नाउ पोटेंशियल डिफरेंस दोनों क्योंकि कॉमन टर्मिनल से कनेक्टेड है, दोनों के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस V होगा। क्लियर है, दोनों सेल के अक्रॉस। तो पोटेंशियल डिफरेंस का formula V is equal to E minus I R होता है। तो पहले सेल के लिए E1 minus I one R one, तो यहां से I1 की वैल्यू हमारे पास, यहां से हमारे पास I1 की वैल्यू निकल आई। इसी प्रकार से हमने I2 की वैल्यू निकाली सेम स्टेप को फॉलो करते हुए। पैरेलल कॉम्बिनेशन में हम जानते हैं कि I is equal to होता है I1 plus R one, तो I1 plus R one, I one की वैल्यू रखी, I2 की वैल्यू रखी। इसके बाद दोनों का एलसीएम ले लिया, ये आ गया, क्रॉस मल्टीप्लाई हो जाएगा दोनों साइड, तो R2 R2 का इससे R1 R1 का इससे इंटू हो गया। दोनों R1 R2 को दोनों के लिए सेपरेट कर दिया। देखो ये E1 R2 plus E two R one minus ये लगा है, माइनस ये लगा है, तो माइनस साइन कॉमन लेने के बाद ये कुछ ऐसे बच जाएगा, ठीक है, दिखाई पड़ रहा है बिल्कुल एंड तक। नाउ अब इसके बाद क्या होगा कि हम यहां से R1 R2 जो है कॉमन लेकर के इस साइड भेज देंगे, तो I का इंटू R1 R2 से हो गया और यहाँ पे कुछ ऐसा बचा। अब हमने क्या करा कि ये जो लिखा है ना V R1 plus R two, इसको इस साइड लेकर के आ गए, तो V की वैल्यू कुछ ये बन गई। देखो V की value V R one R two, E one R two, ये सब कुछ लिखा हुआ है। अब हमें क्या चाहिए, कैपिटल V अकेला चाहिए, तो R1 R2 जो इनटू में है इसके, उसको डिवाइड में भेज दिया, भेज दिया डिवाइड में, तो फाइनली हमारे पास ये ऐसी इक्वेशन बन गई, V ये एक, एक टर्म आ गया ई और ये आई और ये आर। बस अभी हमने क्या करा, इसको कंपेयर कर लिया, इसको हमने कंपेयर करा, तो हमने कंपेयर करा तो पाया कि ये ये जो नेट ईएमएफ इस जो पिछली वाली जो टर्म थी, पिछला वाला जो स्टेप, उसको हमने इस वैल्यू से कंपेयर करा तो हमने पाया कि ई की जगह उसमें ये लिखा है और आर की जगह उसमें पिछले वाले स्टेप में ये लिखा है। तो यहाँ से जो इक्विवेलेंट ईएमएफ हो गई ये, और इंटरनल रेजिस्टेंस जो इक्विवेलेंट है वो हो गई ये। तो ये आपका Derivation हो गया इक्विवेलेंट ईएमएफ के लिए। आप इसको इस प्रकार से कर सकते हैं, टेलीग्राम पे नोट्स मिल जाएंगे, लेकिन फिर भी आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। क्लियर है? आगे बढ़ जाएंगे और नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर पहुंचेंगे। आ जाते हैं एक इंपॉर्टेंट Derivation जिसका नाम है व्हीट स्टोन ब्रिज। उसकी हमें बैलेंस कंडीशन को डिराइव करना होता है। देखो एक्चुअल में क्या होता है, व्हीट स्टोन ब्रिज एक ऐसा डिवाइस है जिसके अंदर चार रेजिस्टेंसेस क्वाड्रिलेटरल के फॉर्म में जो है होती हैं, एक रेजिस्टेंस अननोन होती है, इसी की वैल्यू को हमें फाइंड आउट करना होता है। और इसके बाद बीच में लगा होता है गैल्वेनोमीटर जो कि दोनों पॉइंट्स को एक ब्रिज की तरह कनेक्ट करता है, इसी के लिए इसीलिए हमने इसको बोला व्हीट स्टोन ब्रिज। नाउ अभी आपको समझना है कि बैलेंस व्हीट स्टोन ब्रिज की कंडीशन क्या है। बैलेंस व्हीट स्टोन ब्रिज जब माना जाता है जब गैल्वेनोमीटर में जो करंट है वो जीरो पहुंचे, और इसकी जो कंडीशन है वो है P upon Q is equal to R upon S। इसी को हमें डिराइव करना होता है। सबसे पहले हमने एक बैटरी ली और इस बैटरी का ई एम एफ ई है और इसको हमने कनेक्ट कर दिया इस व्हीट स्टोन ब्रिज के साथ, ठीक है ना। तो अभी आप समझिए, मतलब इस कॉम्बिनेशन ऑफ रेजिस्टेंस के साथ यहाँ पे देखो I current यहाँ पे गया, I one यहाँ पहुंचा दिया, I to यहाँ पहुंचा दिया। I one में से थोड़ा सा हिस्सा आई जी नीचे चला गया, तो यहाँ पे बचा I one minus I G, क्योंकि आई जी तो यहाँ आ गया, ये आई जी ऊपर से आया, आई टू नीचे से आया, दोनों जुड़ गए तो आ गया आई टू प्लस आई जी और यहाँ से गया। इसके बाद यहाँ पर टोटल करंट आई निकला था तो आई इसके अंदर जाना है, ठीक। कैलकुलेशन की अगर हम बात करें तो हमें इस लूप में वर्क करना है, दो लूप में वर्क करेंगे, कैसे कैसे, एक लूप हो, हो जाएगा हमारे पास ए बी डी ए और दूसरा लूप हो जाएगा बी सी डी बी, ठीक। तो ये हम इस तरीके से इसमें काम करेंगे। नाउ अभी मैं आपको कुछ बच्चों को बताना चाहता हूं कि भाई देखो, मैं जो साइन कन्वेंशन यूज करता हूं वो ऐसे है कि अगर मेरी डायरेक्शन और करंट की डायरेक्शन सेम है तो मैं पॉजिटिव साइन लूंगा, और मेरी डायरेक्शन और करंट की डायरेक्शन ऑपोजिट है तो मैं नेगेटिव साइन लूंगा। अगर आप इसके just opposite sign convention use करते हैं तो आप इस क्वेश्चन को मेरे से स्किप कर सकते हैं। हालांकि ये एकदम सही है, कुछ बच्चों को डाउट होता है तो वो डायरेक्शन में कंफ्यूज ना हो, ठीक है। अगला क्वेश्चन आप देख लें। लेकिन जो बच्चे ऐसे यूज करते हैं, करंट की डायरेक्शन मेरी डायरेक्शन सेम है तो आप पॉजिटिव साइन लें, करंट की डायरेक्शन मेरी डायरेक्शन ऑपोजिट है तो आप नेगेटिव साइन लेना हो। तो देखो हम किसमें वर्क करेंगे, पहले in loop A B D A में। तो देखो एक्चुअल में क्या हुआ, ए से लेके बी तक गए तो रेजिस्टेंस I P और करंट गया I one, तो I one into P positive हो गया। इसके बाद बी से लेके डी तक गए, करंट है आई जी, रेजिस्टेंस कैपिटल जी, दोनों प्लस साइन, क्योंकि मेरी डायरेक्शन और करंट की डायरेक्शन जो है सेम है। डी से लेके ए तक मैं जा रहा हूं और करंट ऑपोजिट डायरेक्शन में आ रहा है तो यहां पर माइनस साइन लगा दिया, minus I two R is equal to zero. Balance Wheatstone bridge की कंडीशन क्या होती है कि जब इसमें करंट गैल्वेनोमीटर में जीरो हो तो ये बैलेंस माना जाएगा। तो यहां से फर्स्ट इक्वेशन हमारी ये बन गई। सिमिलरली हमने इस लूप में वर्क करा तो हमारे पास सेकंड इक्वेशन ये बन गई। हमने ये फर्स्ट और सेकंड इक्वेशन का डिवाइड करा तो यहाँ पर हमारे पास ये बैलेंस व्हीटस्टोन ब्रिज की कंडीशन आ गई और यहाँ से हम अननोन रेजिस्टेंस की वैल्यू को फाइंड आउट कर सकते हैं। उम्मीद करूंगा यहाँ पर ये आपको समझ में आया होगा। अभी हम आगे बढ़ जाएंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमें मिल रहा है ये मिल रहा है Moving Charges and Magnetism, जो कि है हमारा चैप्टर 4। इस क्वेश्चन में क्या लिखा हुआ है, derive expression for magnetic field due to current carrying element. एक कोई करंट कैरिंग एलिमेंट, कोई करंट कैरिंग कंडक्टर होगा, उसके कारण जो मैग्नेटिक फील्ड हमें निकालनी होती है ये हम निकालते हैं यूजिंग बायो-सावर्ट लॉ। तो देखिए भाई बायो-सावर्ट लॉ क्या कहता है इसको समझ लेते हैं। बायो-सावर्ट लॉ का काम होता है किसी भी करंट कैरिंग एलिमेंट के कारण मैग्नेटिक फील्ड निकालना। तो जैसे ये हमारे पास एक current carrying element X Y है, तो इसके कारण हमें पी पॉइंट पे इलेक्ट्रिक फील्ड निकालनी है। अगर हम right hand thumb rule use करेंगे तो इस पॉइंट पे जो मैग्नेटिक फील्ड होगी ये इसकी डायरेक्शन होगी इनवर्ड। यहां पर आप ये देख रहे हो, यहां पर ये करंट फ्लो हो रहा है आई, और एक छोटा सा एलिमेंट हमने कंसीडर कर लिया डी एल, जो कि इस डिस्टेंस के साथ जो एंगल बना रहा है that is theta. तो यहां पर क्या कहा गया कि जो आईडीएल के कारण या छोटे से लेंथ एलिमेंट के कारण जो यहां पर मैग्नेटिक फील्ड बन रही है ये भी छोटी सी मैग्नेटिक फील्ड डीबी कहलाई। अभी आपको समझना है कि जो मैग्नेटिक फील्ड डीबी है ये कुछ फैक्टर्स पे डिपेंड करती है। पहला फैक्टर है कि magnetic field is directly proportional to current flowing in conductor. दूसरा कि भाई ये जो लेंथ एलिमेंट आपने कंसीडर करा है इसकी लेंथ क्या है। तीसरा यहां पर जो एंगल बन रहा है इस एंगल पर भी डिपेंड करती है। तो dB is directly proportional to sine theta. Sine theta ही क्यों, आपको ये समझ में आएगा कि एक्चुअल में जैसे जैसे एंगल बढ़ता है 90 डिग्री पे मैग्नेटिक फील्ड मैक्सिमम हो जाती है और 0 डिग्री पे मिनिमम, तो ये साइन के फॉर्म में वेरी करती है। इसके बाद जो मैग्नेटिक फील्ड है ये इनवर्स स्क्वायर लॉ को फॉलो करती है। डिस्टेंस को 2 गुना बढ़ाएंगे तो मैग्नेटिक फील्ड 4 गुना कम हो जाएगी, डिस्टेंस को 3 गुना बढ़ाएंगे तो मैग्नेटिक फील्ड 9 गुना, यानी कि स्क्वायर टाइम्स कम हो जाएगी। तो dB is directly proportional to 1 by R square. इसके बाद हम आगे बढ़ेंगे और जो नेक्स्ट हम इन सभी पॉइंट्स को मिला देंगे तो बना dB is directly proportional to I dl sin theta upon r square. इसके बाद प्रोपोर्शनलिटी साइन हटाया तो यहां पर आ गया mu naught upon four pi, और ये जो mu naught upon four pi है यहां पर ये प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट है। म्यू नॉट यहाँ पर परमिएबिलिटी ऑफ फ्री स्पेस है, mu naught upon four pi की वैल्यू होती है ten to power minus seven, unit है टेस्ला मीटर एम्पियर इनवर्स। डीबी का जो फाइनल फॉर्मूला बना वो ये है dB is equal to mu naught upon four pi I dl sin theta by r square. और यहाँ पर समझिए कि एक्चुअल में अगर मुझे वेक्टर फॉर्म लिखना है तो यहाँ पर आर का इंटू ऊपर किया, आर का इंटू नीचे किया, क्योंकि जो एंगल बन रहा है वो आईडीएल वेक्टर और आर वेक्टर के बीच में है, तो यहाँ पर आर मिसिंग था तो हमने इंटू कर लिया। और उसके बाद यहाँ पर रूल क्या है, कॉस थीटा है तो कॉस थीटा को हटा के डॉट लगाते हैं, और अगर साइन थीटा है तो उसको हटा के क्रॉस लगाते हैं। तो यहाँ पर जो साइन थीटा लगा है इसको साइन थीटा हटाओ और क्रॉस लगाओ, तो साइन थीटा हटाया और क्रॉस लगा दिया, ये बन गया इसका वेक्टर फॉर्म जो कि काफी पूछा जाता है। तो magnetic field due to current carrying element का फॉर्मूला ये बन जाता है। अभी हम आगे बढ़ेंगे और नेक्स्ट क्वेश्चन में पहुंचेंगे, और अभी आपको समझना है magnetic field due to Current carrying coil on its centre. On its centre पे जो हमें मैग्नेटिक फील्ड निकालनी है। सबसे पहले हमने क्या करा, देखो बायो सावर्ट लॉ का यूज हम करेंगे इसमें, तो आपको मिल जाएगा expression for magnetic field due to current carrying coil on its centre using Biot Savart law. तो इस चैप्टर में सभी Derivation जो है जिसमें बायो सावर्ट लॉ का यूज होता है। सबसे पहले हमने मान लिया कि ये हमारे पास करंट कैरिंग कॉइल है, इसमें करंट जा रहा है कुछ इस प्रकार से और लौट के आ रहा है इस प्रकार से। हमने माना कि इस छोटे से पॉइंट पर हमने मान लिया एक छोटे से जो है लेंथ एलिमेंट जिसकी लेंथ है डीएल और उसमें करंट फ्लो हो रहा है आई, तो ये बन गया I DL vector. Current ऊपर है, मैग्नेटिक फील्ड इस हिसाब से अंदर होगी, तो क्रॉस से यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड को बताया जा रहा है। इसके बाद आप ये देखो I DL और मैग्नेटिक फील्ड के बीच में एंगल 90 डिग्री है और ये डिस्टेंस है आर वेक्टर, ठीक है। बस इसी का हम यूज करेंगे। तो मैग्नेटिक फील्ड का फॉर्मूला क्या है, dB is equal to mu naught upon four pi I dl sine theta upon R square. यहां पर थीटा की वैल्यू 90 डिग्री है, वो हमने पुट करी, तो ये बन गया I dl upon R square. इसके बाद ये डीबी है, हमें चाहिए बी, टोटल मैग्नेटिक फील्ड। तो हमने क्या करा है, दोनों साइड इंटीग्रेशन कर दिया, इंटीग्रेशन करा, सारी चीजें बाहर आ गई, बस अंदर बच गया डीएल। डीएल का यहां पर इंटीग्रेशन होगा, डीएल इस सर्कल का छोटा सा जो है पार्ट है, तो सर्कल का पूरा पार्ट या पूरी लेंथ कितनी हो जाएगी, टू पाई आर. तो यहां पर जो आप देख रहे हैं mu naught upon four pi R square लिखा है, यहां से हम इसको कैंसिल करेंगे तो यहां पर बच जाएगा mu naught I upon two R. अगर कॉइल में एन नंबर ऑफ टर्न्स हैं, जिसको मैं चलो ऐसे लिख देता हूं टोटल कैपिटल एन, तो ये बन जाएगा mu naught N I upon two R, mu naught N I upon two R, ये बन गया हमारे पास। ये फाइनल फॉर्मूला है magnetic field on the centre of a current carrying coil. इसके बाद एक Important Derivation और आ जाता है जिसको हम बोलते हैं expression for magnetic field due to a current carrying coil. लेकिन इस बार हमें मैग्नेटिक फील्ड निकालनी है एक्सिस पर, तो हमने लिखा on the axis of circular coil. काफी इंपॉर्टेंट है भैया, सारे बच्चे इसको देखेंगे ध्यान से। तो हमने कहा कि ये मेरे पास एक करंट कैरिंग कॉइल है और इस कॉइल की ये रही एक्सिस। इस पॉइंट पर हम देखेंगे कि भाई मैग्नेटिक फील्ड हमें निकालनी है, तो करंट जो है इस डायरेक्शन में जा रहा है, करंट इस डायरेक्शन में जा रहा है। यहां पर इस एलिमेंट के कारण जो मैग्नेटिक फील्ड होगी वो हम बात करेंगे। देखो सबसे पहले हमने डिस्टेंसेस मार्क कर ली और इस डिस्टेंस पर जो मैग्नेटिक फील्ड होगी ये देखो, जैसे ये डिस्टेंस कितनी है, ये डिस्टेंस आर है, तो इस डिस्टेंस में जो मैग्नेटिक फील्ड है ये इसके परपेंडिकुलर होगी, इसको हम नाम दे दिया डीबी वेक्टर। इस डिस्टेंस में मैग्नेटिक फील्ड इसके परपेंडिकुलर होगी, इसको हमने नाम दे दिया डीबी वेक्टर। इसके बाद हमने यहाँ पे बताया कि ये एंगल फाई है, ये वाला एंगल भी फाई है, और इसके बाद हमने कहा कि अगर ये एंगल्स फाई है तो हमने इसको वर्टिकल के ये एंगल फाई, तो हमने ये वाले एंगल को भी फाई प्रूव कर दिया, ये एंगल फाई तो हमने ये वाले एंगल को भी फाई प्रूव कर दिया। और उसके बाद जो मैग्नेटिक फील्ड है इसके हमने अलग अलग कंपोनेंट कर लिए। डीबी का एक कंपोनेंट डीबी कॉस फाई, दूसरा कंपोनेंट डीबी साइन फाई, नीचे वाले डीबी का एक कंपोनेंट डीबी कॉस फाई, दूसरा कंपोनेंट डीबी साइन फाई।
यहां पर ध्यान देंगे कि ये है इस कॉइल का सेंटर और इस सेंटर से x डिस्टेंस पर मुझे मैग्नेटिक फील्ड निकालनी है। इस सेंटर से x डिस्टेंस पर मुझे मैग्नेटिक फील्ड निकालनी है। इस कॉइल की खुद की रेडियस a है और ये हाइपोटेन्यूज है r, तो r की वैल्यू आ जाएगी under root x square plus a square. देखो सिंपल सी बात है, यहां पर दो ऑपोजिट दो ऑपोजिट कंपोनेंट के कारण जो मैग्नेटिक फील्ड है वो नेट मैग्नेटिक फील्ड किस डायरेक्शन में है? देखो जो परपेंडिकुलर कंपोनेंट है वो तो एक दूसरे को कैंसिल कर रहे हैं, लेकिन जो नेट मैग्नेटिक फील्ड है वो dB sin phi dB sin phi को ऐड करने से मिलेगी। और फिजिक्स में एडिशन का मतलब होता है इंटीग्रेशन। तो आप यहाँ पे समझो कि नेट मैग्नेटिक फील्ड निकालनी है तो इन सभी dB sin phi dB sin phi को इंटीग्रेट कर दो, तो हम वही करेंगे। नाउ इसके बाद देखिए कि जो डीबी जो लिखा हुआ है इसकी वैल्यू हम पुट करेंगे mu naught I mu naught four upon four pi I dl sine theta upon r square. यहां पर जो थीटा है इसकी वैल्यू को, इसकी वैल्यू कितनी है 90 डिग्री, क्योंकि ये थीटा आपको भी यहां पर दिखाई नहीं देगा, इसको विजुअलाइज करना पड़ेगा। आइडियल कुछ इस प्रकार से है और थीटा, थीटा जो है ना, बच्चे समझते हैं कि थीटा ये एंगल है, ये एंगल नहीं है, इस तरह से रिंग की सरफेस पे ये एंगल है, तो इसे मेरी उंगली और इसके साथ जो एंगल बन रहा है वो 90 डिग्री है, तो यहाँ पर थीटा हम 90 डिग्री लेते हैं। इस डायग्राम पर वो 90 डिग्री वो दिखाई नहीं पड़ता, आपको याद रख लेना है, ठीक है। डिटेल्ड वन शॉट में पूरा आपको विजुअलाइज करके सिखाता हूं और सिखाया भी है, तो यहां पर ध्यान रखेंगे ये 90 हो गया, तो डीबी की वैल्यू आ गई mu naught upon four pi I D L upon r square. इसके बाद ये साइन फाई देख रहे हो, यहां पर हमने इस ट्राइंगल से ये क्या बन गया, ये बन गया बेस, ये बन गया परपेंडिकुलर, ये बन गया हाइपोटेन्यूज। तो परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज हमने निकाला तो बन गया A upon R, A upon R. बस ये वैल्यू हम पुट करेंगे। देखो B is equal D B sine phi है, डीबी की वैल्यू ये निकाल ली, साइन फाई की वैल्यू अभी हम पुट करेंगे perpendicular upon hypotenuse A upon R. तो बस यही हमने पुट करा, ए अपॉन आर आ गया। यहां से देखो ये आर से आर, आर स्क्वायर का इंटू हो गया तो ये बचा आर क्यूब और यहाँ पे बन गया डीएल। इसके बाद समझो ये सब कुछ हमने कैंसिल करा, आर की वैल्यू प्लेस करी, तो फाइनल जो फॉर्मूला बन गया बी का वो है mu naught I into A square upon two x square plus a square की पावर थ्री बाय टू। बस ये फॉर्मूला है, आपको इसको याद रखना है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन जो आप देख रहे हैं यहाँ पे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बेसिक लैंग्वेज आपको यहाँ पे लिखनी है। इसके बाद क्वेश्चन में क्या दिया जा रहा है, derive expression for magnetic force on a current carrying conductor in magnetic field. आपके पास मैग्नेटिक फील्ड है जो कि इनवर्ड है, इसमें एक कंडक्टर रखा हुआ है जिसमें करंट फ्लो हो रहा है। आ, इस पर जो फोर्स लगेगा मैग्नेटिक फील्ड करंट, वो फोर्स आपको निकालना है। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि करंट अगर इस डायरेक्शन में है आईएल वेक्टर, तो ड्रिफ्ट वेलोसिटी इसके जस्ट ऑपोजिट डायरेक्शन में बताई जाती है, क्योंकि ड्रिफ्ट कौन होता है, इलेक्ट्रॉन्स, और करंट की डायरेक्शन और ड्रिफ्ट वेलोसिटी यानी कि इलेक्ट्रॉन की डायरेक्शन जस्ट ऑपोजिट मानी जाती है। तो आप यहां पर यह भी देखेंगे आईएल वेक्टर इस डायरेक्शन में, ड्रिफ्ट वेलोसिटी इस डायरेक्शन में, और इसी के कारण यहां पर क्वेश्चन में एक इंपॉर्टेंट माइनस साइन को इंक्लूड करा जाता है। नाउ देखो जैसे इस ये पूरा कंडक्टर मैग्नेटिक फील्ड में रखा है तो उसके अंदर जो फ्री इलेक्ट्रॉन्स है वो भी मैग्नेटिक फील्ड में है, तो जो मोशन कर रहे हैं फ्री इलेक्ट्रॉन उन पे भी मैग्नेटिक फोर्स लगेगा। नाउ तो फोर्स ऑन सिंगल इलेक्ट्रॉन कितना है, फोर्स का फॉर्मूला होता है Q V B sine theta, vector form में लिखते हैं तो Q V cross B vector, ठीक है ना। इसके बाद आप यहाँ पे समझो कि एक इलेक्ट्रॉन है तो उस पर कितना चार्ज लगा, Q की जगह लिखा माइनस ई, वेलोसिटी की जगह लिखा ड्रिफ्ट वेलोसिटी, बी वेक्टर की जगह बी वेक्टर लिखा। अभी इसके अंदर टोटल फ्री इलेक्ट्रॉन्स कितने हैं, वो है capital N into F, clear है। कैपिटल एन की जगह हम क्या पुट करते हैं, एन ए एल, एन क्या है फ्री इलेक्ट्रॉन डेंसिटी, और एफ की जगह हमने ये जो वैल्यू आपने यहां से उठाई है वो पुट कर दी। इसके बाद फोर्स का फॉर्मूला हम रखेंगे, लेकिन इसके बाद आप यहां पर समझिए कि हम जानते हैं कि हम जानते हैं कि I is equal to N E A V D होता है, लेकिन अगर मैं दोनों साइड यहां पर L का इंटू कर दूं तो यहां पर करंट को हम लिख सकते हैं I L vector और ड्रिफ्ट वेलोसिटी को लिख सकते हैं V D vector. Now अभी समझिए जो I L vector आप देख रहे हैं, I L vector आप देख रहे हैं और V D vector drift velocity दोनों ऑपोजिट डायरेक्शन में, इसलिए यहाँ पे आया माइनस साइन। तो यहाँ पर जो I L vector की वैल्यू हो गई वो ये हो गई, ये वैल्यू हो गई, और ध्यान से देखो ये वैल्यू यही है। तो हम क्या करेंगे, हम क्या करेंगे, ये देख रहे हो ये पूरी वैल्यू, ये पूरी वैल्यू ये है minus N A L E V D, ये लिखा हुआ है। तो हम इसकी जगह क्या पुट कर सकते हैं, इसकी जगह पुट कर सकते हैं I L. तो F vector is equal to बना है minus N A L E D vector, तो इसकी जगह क्या पुट कर सकता हूं I L. तो बस यही वैल्यू को मैंने पुट करा, इसकी जगह क्या पुट कर दिया I L vector, ठीक है। तो एफ वेक्टर ये वाले इक्वेशन में, सेकंड इक्वेशन में देखो क्या करा, ये जो वैल्यू आप देख रहे हैं इसकी जगह I L put करा, तो यहां पर जो फाइनल जो जो इक्वेशन बन जाएगी वो ये बनेगी, ये देखो ये बन गई, ठीक है। इसके बाद क्रॉस हटाएंगे, साइन थीटा आएगा, तो ये साइन थीटा आ गया। मैक्सिमम फोर्स लगता है 90 डिग्री पर, तो ये आ गया। तो force on current carrying conductor कितना हो गया, I L B sine theta या B I L sine theta, जो भी आप याद रखना चाहें रख सकते हैं, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम पहुंचेंगे और नेक्स्ट क्वेश्चन जो दिया जा रहा है ये भी काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहां पर हमें बताना होता है force between two parallel current carrying conductor. अगर हमारे पास दो पैरेलल करंट कैरिंग कंडक्टर हैं तो इन दोनों के बीच में मैग्नेटिक फील्ड में कितना फोर्स लगेगा। मैग्नेटिक फील्ड ये दोनों खुद की ही बनाएंगे, है ना, कोई एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड नहीं होगी। पहली चीज आप ये समझ लीजिए कि अगर दो कंडक्टर सेम डायरेक्शन में करंट कैरी कर रहे हैं तो वो दोनों एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे, ऑपोजिट डायरेक्शन में करंट कैरी कर रहे हैं तो वो दोनों एक दूसरे को रिपेल करेंगे। क्लियर है। देखो इस कंडक्टर में करंट फ्लो रहा है I one, इसमें करंट फ्लो रहा है आई टू। इस I one की इलेक्ट्रिक फील्ड इस साइड इनवर्ड डायरेक्शन में होगी, मैं लिख दिया बी वन इनवर्ड है। इसकी इलेक्ट्रिक फील्ड इस साइड आउटवर्ड डायरेक्शन में होगी, मैं लिख दिया बी टू आउटवर्ड है।
दोनों कंडक्टर की टोटल लेंथ मैंने मान ली एल, दोनों कंडक्टर के बीच की टोटल डिस्टेंस है डी। क्लियर है? नाउ इसके बाद समझिए कि फोर्स ऑन पहले कंडक्टर पे जो दूसरा वाला फोर्स लगा रहा है उसको मैंने बोला F12, दूसरे वाले कंडक्टर पे पहला कंडक्टर फोर्स लगा रहा है उसको मैंने बोला F21। Now इसके बाद हमें क्या करना है, इसके बाद हमें फोर्स का फॉर्मूला लगाना है। अभी हमने डिराइव करा कि फोर्स का फॉर्मूला क्या है, तो आप देखें फोर्स का फॉर्मूला है I L B sine theta. सारी चीजें आपको समझ में आ जाएंगी। फोर्स का फॉर्मूला है I L B sine theta. अब यहाँ पे थीटा जो है 90 डिग्री है तो उसको हम इग्नोर मार देंगे, I L B sine 90 हो गया। लेकिन जरा ये बताओ, क्या कोई भी कंडक्टर खुद की ही मैग्नेटिक फील्ड के कारण जो खुद पे फोर्स लगाएगा? नहीं, हमेशा करंट खुद का, लेंथ खुद की, बस मैग्नेटिक फील्ड किसी और की है ना, खुद की ही मैग्नेटिक फील्ड के कारण कोई फोर्स नहीं लगाता। तो जब मैं निकालता हूं फोर्स ऑन सेकंड वाला कंडक्टर, इसका मतलब क्या है, फोर्स ऑन सेकंड वाला कंडक्टर, तो करंट भी सेकंड का, लेंथ भी सेकंड की, बस मैग्नेटिक फील्ड फर्स्ट की। यहां पर हमने बताया दोनों कंडक्टर की लेंथ जो है सेम है, इसलिए मैंने L2 ना लिखते हुए बस L लिखा। तो यहां पर देखो मैग्नेटिक फील्ड जो है, कोई भी करंट कैरिंग कंडक्टर जो मैग्नेटिक फील्ड बनाता है वो ये होती है mu naught I upon two pi X या टू पाई डी। ये पहला वाला कंडक्टर यहां पे कितनी मैग्नेटिक फील्ड बनाएगा, ये बनाएगा mu naught I upon two pi, दोनों के बीच की डिस्टेंस डी है, पहले वाले कंडक्टर की मैग्नेटिक फील्ड है तो पहले वाले का करंट हो जाएगा, ठीक है। तो F21 ये आ गया। इसके बाद क्या हुआ, हमें चाहिए फोर्स पर यूनिट लेंथ, है ना, तो इस L को हमने इस साइड भेजा, ये L इस साइड आ गया, तो क्या बचा mu naught upon two pi D into I one I two. तो फोर्स का जो इसको हम लिख सकते हैं कैपिटल F, तो इसका फाइनल फॉर्मूला बन गया mu naught upon four pi two I one I two upon D. Clear है? उम्मीद करूंगा ये आपको समझ में आया होगा। बस इतना ही आपको यहां पर ध्यान देना है। जैसे आप ये देख रहे हो कि पहले कंडक्टर ने दूसरे कंडक्टर पे इतना फोर्स लगाया, तो आप ये देखेंगे सिमिलरली करके आप लिख सकते हैं, सिमिलरली सिमिलरली जो फोर्स है ये पहला कंडक्टर दूसरे कंडक्टर पे भी कितना फोर्स लगाएगा पर यूनिट लेंथ, तो ये हो जाएगा mu naught upon two pi I one I two upon दोनों के बीच की डिस्टेंस, ठीक है, जिसको हम लिख सकते हैं capital F is equal to mu naught upon two pi I one I two upon दोनों के बीच की डिस्टेंस, ठीक है। तो इतना फोर्स लगने वाला है दोनों के बीच में, यह आपको ध्यान रखना है। अभी हम आगे बढ़ जाएंगे और नेक्स्ट जो हमें मिल रहा है ना एम्पियर सर्किटल लॉ, जैसे आपने पढ़ा है गॉस लॉ से हम इलेक्ट्रिक फील्ड फाइंड आउट कर सकते हैं, वैसे ही एम्पियर सर्किटल लॉ से हम मैग्नेटिक फील्ड फाइंड आउट कर सकते हैं। जैसे आपने पढ़ा था ना किसी आ, भी चार्ज के कारण जो नेट फ्लक्स लिंक हो रहा है वो कितना है, क्यू बाय एप्सिलॉन not है ना, क्यू का एप्सिलॉन नॉट टाइम्स। इसी प्रकार से यहां पर कहा जा रहा है कि किसी कंडक्टर के कारण अगर हम इसके अराउंड मैग्नेटिक फील्ड को कैलकुलेट करना चाहते हैं तो मैग्नेटिक फील्ड कितनी होती है उसको बताया गया। According to this law लाइन इंटीग्रल, लाइन इंटीग्रल, ये देख रहे हो डीएल का इंटीग्रेशन कर रहे हैं, उसी को हमने बोला लाइन इंटीग्रल। तो line integral of magnetic field is equal to mu naught times, mu naught times the current passing through the loop. मतलब अगर ये मेरे पास एक एम्पीरियन लूप है, इस एम्पीरियन लूप से जो भी करंट पास हो रहा है, जो भी करंट एनक्लोज हो रहा है, उसके म्यू नॉट टाइम्स बनेगी मैग्नेटिक फील्ड। याद रखेंगे line integral of magnetic field is equal to mu naught times the current passing through the loop. और यहां से हम इसको प्रूव करेंगे। देखो एक्चुअल में आप समझते हैं कि ये मेरे पास एक करंट कैरिंग कंडक्टर है, इसका राउंड मैग्नेटिक फील्ड बन रही है। तो यहां पर हमने क्या करा, एक एम्पीरियन लूप जो है बनाया, जैसे पहले हम गॉसियन सरफेस बनाते थे। अब यहाँ पर ये जो एम्पीरियन लूप है इसकी लेंथ डीएल हो गई और यहाँ पर ये हो गई डीएल वेक्टर की direction. In the same direction magnetic field की डायरेक्शन भी होगी, जो कि हम टेंजेंट ड्रॉ करके बताएंगे। तो थीटा की वैल्यू कितनी हो गई, जीरो डिग्री। तो यहाँ पर अगर हम बात करेंगे line integral of magnetic field B vector dot DL vector निकाला, तो इसको हमने क्या रखा, डॉट हटाएंगे कॉस थीटा आएगा। फिर डॉट थीटा की वैल्यू यहाँ पर जीरो डिग्री है, तो यहाँ पर क्या आ गया D L, simple cos zero की वैल्यू वन। बी की वैल्यू करंट कैरिंग कंडक्टर जो मैग्नेटिक फील्ड बनाता है वो होती है mu naught I upon two pi R या mu naught I upon two pi D. यहाँ पर आर डिस्टेंस में मैग्नेटिक फील्ड निकालनी है तो हमने आर लिख दी। क्लियर है। इसके बाद आप यहाँ पर समझो B vector dot DL vector mu naught I upon two pi R और डीएल का इंटीग्रेशन करा तो कितना आ गया ये two R, two pi R, two pi R से टू पाई आर कट गया तो बन गया म्यू नॉट आई। क्लियर है। तो म्यू नॉट आई, आई क्या है, करंट एनक्लोज। तो किसी भी कंडक्टर के अंदर जो नेट करंट जो है एनक्लोज होता है उसका ही म्यू नॉट टाइम्स करके हम मैग्नेटिक फील्ड को निकाल सकते हैं। ये बी की वैल्यू mu naught I upon two pi R कैसे आई, फॉर्मूला बताया। ये लॉन्ग स्ट्रेट कंडक्टर के कारण जो मैग्नेटिक फील्ड होती है वो होती है mu naught I upon two pi into distance. यहाँ पर डिस्टेंस डी है तो डी, डी ले लेंगे, आर है तो आर ले लेंगे, ठीक है। इस तरीके से हम कर सकते हैं। ये Derivations अगर आप मैग्नेटिक फील्ड में से करते हैं तो आपका 100% कोई ना कोई क्वेश्चन जरूर फंस जाएगा। तो देखिए चैप्टर 5 में कोई भी Derivation आपको इतना इंपॉर्टेंट नहीं है कि उसको टॉप 30 में रखा जाए। इसके बाद जो मैं नेक्स्ट पढ़ना है that is from chapter 6 electromagnetic induction से आपको self induction due to current carrying solenoid के लिए आपको Derivation करना है। लेंज लॉ और फैराडे लॉ का कोई Derivation नहीं है, काफी इंपॉर्टेंट है, इसको समझो। हमें यहाँ पर सेल्फ इंडक्शन फाइंड आउट करना होता है कि कोई भी करंट कैरिंग लॉन्ग सोलेनॉइड में कितना सेल्फ इंडक्शन होता है। तो मान लेते हैं कि ये हमारे पास एक करंट कैरिंग लॉन्ग सोलेनॉइड है जिसके अंदर एल आई करंट फ्लो हो रहा है, एल इसकी टोटल लेंथ है, एन इसके अंदर है कि भाई एक सेंटीमीटर में कितने नंबर ऑफ टर्न्स हैं जिसको हम बोलते हैं टर्न डेंसिटी। टोटल जो इसके अंदर टर्न्स होंगे वो हो जाएंगे एन इंटू एल। जैसे एक सेंटीमीटर में एन नंबर ऑफ टर्न्स तो टोटल लेंथ में एन एल टर्न्स। इसके बाद एन की वैल्यू जरूरत पड़ेगी तो कैपिटल एन बाय एल ले लेंगे। मैं आपको बता दूं कि यहां पर जो फ्लक्स लिंक होगा इस कॉइल के साथ वो कितना होगा, देखिए जरा इसमें क्या है, ये सोलेनॉइड मैग्नेटिक फील्ड बनाएगा तो इसकी खुद की मैग्नेटिक फील्ड के कारण यहां पर जो फ्लक्स लिंक होगा है ना, तो कितना होगा, phi is equal to capital N into B into A.
एन की जगह जो टोटल जो टर्न्स है वो हो जाएगा एन एल। मैग्नेटिक फील्ड जो सोलेनॉइड बनाता है that is mu naught N I, और उसके बाद ए की जगह हमने लिखा ए, तो फाइनल जो बन गया that is mu naught N square I L A. Now self induction का जो फॉर्मूला होता है that is phi upon I, ठीक है। तो इसके बाद जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो सेल्फ इंडक्शन जो है हमारे पास इतना आ जाएगा, L is equal to mu naught N square L by A. अब एन की जगह हम कैपिटल एन बाय एल लिख सकते हैं, तो यहां से जो फाइनल फॉर्मूला बन गया वो ये बन गया। तो आप यहां पर देखेंगे कि जो सेल्फ इंडक्शन है ये क्या है, मतलब सेल्फ इंडक्टेंस जो है ये क्या है, ये लेंथ के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। सोलेनॉइड की जो लेंथ है अगर वो ज्यादा है तो सेल्फ इंडक्शन जो होगा वो कम होगा। आप यहां पर इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, टेलीग्राम से नोट्स आपको मिल जाएंगे। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है ये हमें पढ़ना है म्यूचुअल इंडक्शन। तो म्यूचुअल इंडक्शन समझते हैं, पहले कॉइल में करंट फ्लो हो तो दूसरे कॉइल में जाकर के इसकी जो मैग्नेटिक फील्ड है वो इस तरह टकराएगी, जिसके कारण से इसके अंदर करंट इंड्यूस होगा। तो इस फेनोमेना को हम बोलते हैं म्यूचुअल इंडक्शन, ठीक है। तो म्यूचुअल इंडक्टेंस जब हम फाइंड आउट करते हैं तो याद रखिए कि यहां पर देखो फ्लक्स अगर दूसरे के साथ लिंक हो रहा है तो इसका मतलब करंट जो है पहले का होगा। बस ये बात आप याद रखेंगे। तो mutual inductance between two long solenoid का हमें यहां पर Derivation करना है। तो देखिए यहां पर म्यूचुअल इंडक्टेंस के लिए हम Derivation करना चाहते हैं तो आपको फॉर्मूला क्या है, एम टू वन, मतलब mutual inductance of second coil due to first. तो यहां पर देख रहे हो फ्लक्स सेकंड कॉइल में म्यूचुअल इंडक्शन हो रहा है। यहां पर देखो ये हमारे पास दो कॉइल हैं जिनकी जो है कॉमन एक्सिस हमने मान ली। पहली सोलेनॉइड एस वन है, इसमें करंट फ्लो रहा है I one, दूसरी सोलेनॉइड एस टू है, इसमें करंट फ्लो रहा है आई टू। अगर हम लेंथ की बात करेंगे, दोनों सोलेनॉइड की लेंथ हमने एल मान ली और दोनों का जो एरिया है वो हमने ए मान लिया। क्लियर। तो सेकंड वाले के साथ जो म्यूचुअल इंडक्शन होगा वो कितना होगा, हालांकि दोनों का म्यूचुअल इंडक्शन सेम हम प्रूव करेंगे, तो कितना होगा phi two upon I one. दूसरा है फ्लक्स दूसरे में करंट पहले का। क्लियर। तो फाई टू क्या लिखा, एन बी ए, तो फाई टू को लिखा एन टू, मैग्नेटिक फील्ड तो किसकी होगी, पहले की होगी ना, क्योंकि खुद के कारण तो म्यूचुअल इंडक्शन नहीं होता, तो पहले की मैग्नेटिक फील्ड बी वन और दूसरे का एरिया, करंट भी पहले का। क्लियर। नाउ इसके बाद जब हमने इसको सॉल्व करा, देखो यहाँ पर बी वन है तो यहाँ पर एन वन I one आ गया, सॉल्व करा तो एम टू वन की वैल्यू ये आ गई। सिमिलरली हम ये बोल सकते हैं कि एम वन टू की वैल्यू जो होगी ये भी क्या आ जाएगी, सेम आ जाएगी। जब एम वन टू के लिए क्या निकाला, phi one upon I two, है ना, मतलब फ्लक्स पहली कॉइल में अगर कनेक्ट हो रहा है तो इसका मतलब है दूसरे वाले कॉइल का या सोलेनॉइड का जो करंट है वो रिस्पॉन्सिबल है। क्लियर है। तो हमने ये लिख दिया। अब आप ये देखो पहले वाले में अगर फ्लक्स जो है कनेक्ट हो रहा है म्यूचुअल इंडक्शन में तो दूसरे वाले की मैग्नेटिक फील्ड रिस्पॉन्सिबल है। इसको सॉल्व करा तो सेम आ गया, एम वन टू और एम टू वन की वैल्यू सेम आ गई। तो यहां से हमें ये पता पड़ा कि भाई साहब कि इसको हम रेसिप्रोसिटी थ्योरम कहते हैं, और हम ये ये पता पड़ता है कि म्यूचुअल इंडक्टेंस जो होता है दोनों ही कॉइल्स में या दोनों सोलेनॉइड में सेम होता है। नेक्स्ट अभी हम आ जाते हैं चैप्टर सेवन पे। चैप्टर सेवन के Derivation को करने के लिए ये जो इंपॉर्टेंट आप रूल देख रहे हो ना, इसको याद रख लो। जैसे कि कभी भी sine two omega t, cos two omega t, sine omega t, cos omega t का अगर हमें कंप्लीट जो एवरेज वैल्यू चाहिए कंप्लीट साइकिल के लिए तो हमेशा वो जीरो होती है। क्लियर? जरूरत पड़ जाए तो साइन टू ओमेगा टी का डिफरेंशियल सॉरी इंटीग्रेशन हमें करना है तो minus cos two omega t upon two omega होगा, इसका करना है तो इतना होगा, इसका करना है तो इतना होगा। अगर आपको ये रूल नहीं पता है तो जरूर से सामने से इसका स्क्रीनशॉट ले लो और अभी सामने जब आगे जरूरत पड़ेगी तो मैं आपको डायरेक्ट बताता चलूंगा कि साइन टू ओमेगा टी का इंटीग्रेशन हो गया minus cos two omega t upon two omega. उम्मीद करूंगा आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा और आगे जब बताऊंगा तो आप समझ जाएंगे। क्लियर है? आगे बढ़ेंगे, जो इंपॉर्टेंट Derivation हमें यहाँ पे मिल रहा है वो है expression for the average value of AC in complete cycle. आप समझते हैं कि जो Alternating Current है इसमें आ, मैं कहूंगा कि भाई दो हाफ साइकिल होती हैं, एक बार इस साइड एक बार इस साइड। तो कंप्लीट साइकिल की जब हम बात कर रहे हैं तो यहाँ पर जो एवरेज करंट की वैल्यू वो कितनी होती है, तो देखो सबसे पहले करंट की जो इंस्टेंटेनियस वैल्यू होती है Alternating Current वो होती है I is equal to I naught sine omega t. Average current अगर हमें निकालना है तो फॉर्मूला होता है total charge upon total time. तो इसके लिए हम टोटल चार्ज पहले निकालेंगे और टोटल चार्ज निकालने के लिए हमें स्मॉल चार्ज पता है। देखो जब इंस्टेंटेनियस करंट की हम बात करते हैं तो उसका मतलब क्या है, पर्टिकुलर इंस्टेंट ऑफ टाइम पर थोड़ा सा चार्ज जो है चेंज होता है। तो dQ is equal to क्या आ गया इस वाले फॉर्मूले से, dQ is equal to I D T. I है यहां पर इंस्टेंटेनियस करंट, तो अगर मैं क्या करूंगा इस dQ का इंटीग्रेशन कर देता हूं तो मुझे टोटल चार्ज मिल जाएगा और यही चीज मैं करने वाला हूं। ठीक है, तो I is equal to, तो देखो dQ is equal to क्या हो गया I dt, I की वैल्यू पुट करी I naught sine omega t। इसके बाद टोटल चार्ज के लिए मैं क्या कर रहा हूं, यहां पर दोनों साइड इंटीग्रेशन, आई नॉट क्योंकि मैक्सिमम करंट है इसको बाहर निकाल दिया, साइन ओमेगा टी का इंटीग्रेशन करेंगे जो आएगा minus cos omega t upon omega, omega को भी बाहर निकाल दिया, लिमिट जीरो से लेके टी क्योंकि हम कंप्लीट साइकिल की बात कर रहे हैं। और इसके बाद जब हम वैल्यूज पुट करते हैं तो कुछ इस प्रकार से हमने वैल्यूज पुट करी। देखो जीरो से लेके टी, तो यहां जहां ये जो स्मॉल टी आपको दिख रहा है उसकी जगह एक बार कैपिटल टी पुट करना है और उसके बाद एक बार यहां पर जो स्मॉल टी है उसकी जगह आपको एक बार स्मॉल मतलब जीरो पुट करना है। क्या ओमेगा की जगह हम पुट कर सकते हैं two pi by T, omega की जगह यहाँ पर two pi by T put करने की जरूरत ही नहीं पड़ी क्योंकि जीरो का इंटू होने के बाद ये पूरा जीरो बन गया, टी से टी कट गया और कॉस टू पाई यहाँ पे बचा, कॉस टू पाई की वैल्यू होती है वन और कॉस जीरो की वैल्यू होती है वन। तो यहाँ पर जो चार्ज है, जो कंप्लीट साइकिल है वो निकल के आया आपके पास जीरो। तो अगर आप फाइनल जो फॉर्मूले में वैल्यू पुट करेंगे तो एवरेज करंट जो हमारे पास कंप्लीट साइकिल में निकल के आएगा वो जीरो निकल के आएगा। पूछा भी जाता है कि जो Alternating Current है केमिकल इफेक्ट शो नहीं करता, तो आंसर क्या है? आंसर है कि भाई साहब ये केमिकल इफेक्ट इसीलिए शो नहीं करता क्योंकि एवरेज वैल्यू जो होती है एसी की कंप्लीट साइकिल में वो जीरो होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हम सेम स्टेप्स को फॉलो करेंगे। एवरेज वैल्यू इस बार हमें निकालनी है हाफ साइकिल के लिए। हाफ साइकिल में सब कुछ सेम है, बस जो लिमिट हो जाएगी बस वो जीरो से लेकर के टी ना होते हुए जीरो से लेकर टी बाई टू हो जाएगी। तो जहां आपने पहले कैपिटल टी रखा था वहां पे अभी आपको टी बाई टू पुट करना है, जीरो तो रहेगा ही। इसके बाद ओमेगा की जगह टू पाई बाई आपने टी पुट करा, टी से टी, टू से टू कट गया, टी से टी कट गया, यहाँ पे बचा कॉस पाई, कॉस पाई की वैल्यू होती है माइनस वन, ये बच गया Q is equal to I naught by omega.
इसके बाद एवरेज करंट आपको निकालना है, तो फिर से फॉर्मूला क्या, total charge upon total time. Total charge आपने निकाला, टोटल टाइम हाफ साइकिल के लिए टी बाई टू होता है, डिवाइड करा, सारी चीजें करने के बाद जो एवरेज करंट आ गया वो आ गया two I naught by pi. Clear है, बस ये आपको याद रखना है। अगर आप इसकी वैल्यू को सॉल्व करना चाहते हैं तो एवरेज करंट हो जाए 0.635 टाइम्स ऑफ मैक्सिमम करंट। ठीक है, ये दोनों क्वेश्चंस आप अच्छे से याद रखेंगे, दोनों एक दूसरे से बिल्कुल मिलते जुलते हैं। नेक्स्ट हमें पढ़ना है एक इंपॉर्टेंट रिलेशन, और रिलेशन है रिलेशन बिटवीन पीक वैल्यू, जिसको हम मैक्सिमम वैल्यू भी कहते हैं, peak value and RMS value of AC. आपने शायद पहले भी पढ़ रखा होगा, E naught I naught is equal to होता है root two times I R M S. बस वही हमें यहां पर डिराइव करना है। तो देखो आई आर एम एस का स्क्वायर, कभी भी आपको आर एम एस वैल्यू निकालनी हो तो इस तरीके से करा जाता है। I R M S का स्क्वायर इज इक्वल टू होता है integration of I square D T upon में टोटल टाइम टी, और लिमिट जाएगी जीरो से लेकर के टी तक। कभी भी आपको, मैं आपको बता दूं, इस फॉर्मूले में, मतलब इस Derivation में जरूरत पड़ेगी साइन स्क्वायर ओमेगा टी की। तो साइन स्क्वायर ओमेगा टी का डायरेक्ट इंटीग्रेशन नहीं होता, पहले मैं साइन स्क्वायर ओमेगा टी की वैल्यू पुट करनी पड़ेगी one minus cos two omega t upon two, वो हम आगे पुट करेंगे, तो समझ जाना। ठीक है, तो अभी हमें रिलेशन किसके बीच में करना है, पीक वैल्यू ऑफ एसी जो कि आई नॉट है और आरएमएस वैल्यू ऑफ एसी। तो आई आरएमएस को हम किस तरीके से निकालेंगे, ये वाले फॉर्मूले से। टी को हमने बाहर करा, ऊपर क्या बचा, बस I square D T. I square की वैल्यू, आई की वैल्यू क्या होती है, I naught sine omega t. तो यहां पर क्या बन गया, I square sine square D T. यहां पर हमने क्या करा, आई नॉट स्क्वायर को भी बाहर निकाल दिया, नीचे बचा T, sine square omega t को अलग रख दिया डी टी। अब यहां पर समझो कि साइन स्क्वायर ओमेगा टी का डायरेक्ट इंटीग्रेशन नहीं होता, तो हमने इसकी वैल्यू पुट करी जो मैंने आपको पिछली स्लाइड में बताई थी, one minus cos two omega t upon two, ये टू को भी बाहर निकाल दिया, इंटीग्रेशन किसका करा, one minus cos two omega t इसका। ठीक है ना, डी टाइम के रिस्पेक्ट में, तो यहां लिखा है डी टी। अब इसके बाद समझो कि यहां पर क्या हो रहा है, वन का इंटीग्रेशन करा तो टी आ गया, कॉस टू ओमेगा टी का इंटीग्रेशन करा तो minus sine two omega t, और टी के सामने जो लिखा है वो नीचे आ जाता है तो टू ओमेगा आ गया। अब देखो लिमिट पुट करेंगे, जीरो से टी तक चल रहा है इंटीग्रेशन, तो जहां जहां टी है उसकी जगह एरो देख रहे हो, एक बार अपर लिमिट टी माइनस एक बार लोअर लिमिट। उसके बाद देख रहे हो जहां जहां टी है उसकी जगह एक बार ओमेगा की value two pi by T put करी, और स्मॉल टी की जगह एक बार अपर लिमिट कैपिटल टी, और स्मॉल टी की जगह एक बार लोअर लिमिट जीरो। सॉल्व करा, टी से टी कटा, टू का इंटू से हुआ तो ये four pi upon two omega आ गया, ये जीरो अपॉन टू ओमेगा आ गया, यहाँ पर कैपिटल टी माइनस जीरो था, ये टी बचा। इसके बाद ये सारी वैल्यू जो एक दूसरे को कैंसिल कर देंगी, सारी वैल्यू एक दूसरे को क्या कर देंगी, कैंसिल। इन दोनों का जो एडिशन होगा वो कितना आएगा, जीरो। इसकी वैल्यू कितनी है, इसकी वैल्यू जीरो, इसकी वैल्यू भी जीरो। साइन फोर पाई की वैल्यू जीरो होती है तो ये जीरो हो गया, साइन जीरो की वैल्यू जीरो होती है तो ये जीरो हो गया। बचा क्या, I R M S का square is equal to I naught square upon two T, और यहाँ लिखा है टी, तो ये टी से ये टी जो है कैंसिल हो जाएगा। अभी देखो तो फाइनल जो वैल्यू बचेगी, ये देखो टी से टी कैंसिल, फाइनल वैल्यू आ गई हमारे पास आई स्क्वायर बाय टू। तो क्योंकि ये आर एम एस लगा है ना, ये इसका स्क्वायर हटेगा, यहाँ पहुंचेगा तो आई नॉट और अपॉन में क्या बचा रूट टू। तो ये एक इंपॉर्टेंट रिलेशन आ गया, ये आपको हमेशा याद रखना है, ये आपको हमेशा याद रखना है। क्लियर है। तो इसी प्रकार से V R M S is equal to V naught by root two, I R M S is equal to I naught by root two. बस ये चीज आपको यहाँ पर ध्यान रखनी है और इस पर आप ध्यान नहीं देंगे, ठीक है। उम्मीद करूंगा ये आपको समझ में आया होगा। आप चाहें तो उसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। मुझे बीच बीच में स्क्रीनशॉट के लिए साइड देने का अगर ध्यान भूल जाए तो टेलीग्राम से आप नोट्स को डाउनलोड कर सकते हैं। क्लियर है। अभी हम आगे बढ़ेंगे और नेक्स्ट क्वेश्चन में पहुंचेंगे। यहाँ पर देखो नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम पहुंचेंगे और नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या दिया हुआ आप एक बार इसको समझो। हमें निकालना है average power consumed in AC circuit. AC circuit में कितनी एवरेज पावर कंज्यूम हो जाती है। पावर का फॉर्मूला होता है V into आई, बस वही फॉर्मूला हम यहाँ पे इस्तेमाल करेंगे, power is equal to V into I. तो पहले हमने माना कि V की जो वैल्यू है that is V is equal to V naught sine omega t, और करंट की वैल्यू है I is equal to I naught sine omega t minus phi. यहाँ पर माइनस फाई ये बता रहा है कि जो वोल्टेज और करंट है इनके बीच में कुछ फेज डिफरेंस चल रहा है, है ना, इनके बीच में कुछ वाद विवाद है। क्लियर है। तो देखो इंस्टेंटेनियस पावर का फॉर्मूला V into आई है। मैंने यहाँ पर V की वैल्यू पुट करी, I की वैल्यू पुट की। अब यहाँ पर हमने क्या करा, टू का इंटू और टू का डिवाइड कर दिया, या फिर ऐसा कहूं टू का डिवाइड और टू का इंटू कर दिया। ऐसा करने से क्या हो गया कि यहां पर ये देख रहे हो, ये ओमेगा टी को हमने माना ए और ओमेगा टी माइनस फाई को हमने माना बी। तो यहां पर two sine A sine B का फॉर्मूला बन गया। Two sine A sine B का फॉर्मूला होता है cos A minus B minus cos A plus B. तो यहां पर हमने ए की वैल्यू जो है ओमेगा टी, बी की value omega t minus phi put करी, तो हमारे पास ये जो है फाइनल स्टेप बन गया। ओमेगा टी से ओमेगा टी कटा, यहां पर दोनों ऐड हो गए। तो यहां पर हमने क्या देखा, देख लेते हैं। तो यहां पर क्या बन रहा है, half V naught I naught cos phi बचा, अंदर फाइव बचा, और यहां बचा cos two omega t minus phi. तो यहां पर मैं आपको एक चीज बताना चाहता हूं कि जैसे मैंने स्टार्टिंग, जैसे इस चैप्टर को स्टार्ट करा था तो वहां पर आपको बताया कि cos two omega t minus phi की जो वैल्यू है ये कंप्लीट साइकिल के लिए जो एवरेज वैल्यू है जीरो होती है। तो आपने यहाँ पे लिखा average value of cos two omega t minus phi for complete cycle is zero, दिखाई पड़ रहा है जीरो। तो इसका मतलब ये टर्म क्या हो जाएगा, जीरो, मतलब हमने उसको गायब कर दिया। तो अभी चल रही थी इंस्टेंटेनियस पावर, जैसे हमने एवरेज वैल्यू इसकी रखी, ये आ गई किसकी, ये आ गई एवरेज पावर। तो एवरेज पावर कितनी आ गई, half V naught I naught cos phi. इसके बाद वी नॉट को हमने क्या लिख सकते हैं, ये देखो टू जो है, टू दोनों के बीच में ऐसे बट गया, root two into root two, ये वाला टू दोनों के बीच में root two into root two करके बट गया। क्लियर है, क्योंकि root two into root two क्या होता है, टू, तो V naught by root two हो गया V R M S, I naught by root two हो गया I R M S, cos phi की जगह हमने रखा कॉस फाई। तो ये बन गया एवरेज पावर का formula, average power consumed in AC circuit. Clear है। अभी हम आगे बढ़ जाएंगे, इतना आपको स्क्रीनशॉट लेना है तो आप ले सकते हो, स्क्रीनशॉट ले लो एक और ये दो। ठीक, ठीक है, नेक्स्ट हम क्वेश्चन देखेंगे एक और काफी इंपॉर्टेंट, जिसको हम बोलते हैं expression for impedance in LCR circuit. तो यहां पर हमारे पास क्या एक सीरीज एलसीआर सर्किट है, यहां पर एक रेजिस्टेंस लगी हुई है, यहां पर एक इंडक्टर लगा हुआ है और एक कैपेसिटर लगा हुआ है, तीनों सीरीज में है। क्लियर है। तो अभी क्या होता है कि यहां पर हमने पोटेंशियल डिफरेंस V अप्लाई करा और ये जो V है वो कितना हो गया, V naught sine omega t। अब ये जो V हमने अप्लाई करा है ये तीनों कॉम्पोनेंट में डिस्ट्रीब्यूट हो गया, डिवाइड हो गया। क्लियर है। सीरीज में करंट जो है तीनों में सेम रहेगा। पोटेंशियल डिफरेंस हमने रेजिस्टेंस निकाला तो क्या आया, current into resistance. Potential difference across inductor निकाला तो आया करंट इनटू रेजिस्टेंस। लेकिन इंडक्टर में हम रेजिस्टेंस को रेजिस्टेंस नहीं कहते, हम कहते हैं रिएक्टेंस, इंडक्टिव रिएक्टेंस, जिसको हम एक्सएल से रिप्रेजेंट करते हैं। In the same way potential difference across capacitor निकाला तो हमने लिखा I into XC। XC है यहां पर कैपेसिटिव रिएक्टेंस, जिसको हम बोलते हैं XC। क्लियर है। नाउ इसके बाद हम क्या करेंगे, हमने यहां पर देखा कि जो रिजल्टेंट वोल्टेज है उसको हम कैपिटल V बोलेंगे और उसको कैसे फाइंड आउट करेंगे, तो उसके लिए हमने सबसे पहले क्या करना होता है, ये हमें फेजर डायग्राम इस तरीके से बनाना होता है। तो यहां पर मैं आपको इसको ड्रॉ करके बता देता हूं किस तरीके से ये डायग्राम बनाया जाता है। तो जैसे अगर मैं आपसे कहता हूं कि करंट जो है ये सेम डायरेक्शन में जा रहा है तीनों ही कॉम्पोनेंट में, मान लेते हैं कि यहां पर ये है पोटेंशियल डिफरेंस अक्रॉस रेजिस्टेंस, ठीक है। इसके बाद आप ये देखो रजिस्टर वाले सर्किट में करंट और रेजिस्टेंस सेम फेज में होते हैं, तो हमने यहाँ पर बता दिया। इसके बाद आप ये समझिए कि इंडक्टर वाले केस में इंडक्टर में क्या होता है, करंट लैग कर जाता है और सॉरी हाँ जी, इंडक्टर में करंट लैग करता है और वोल्टेज जो है आगे हो जाता है, तो वीएल वेक्टर आगे हो गया। क्लियर है। करंट और इसके बीच में 90 डिग्री का अंतर है, ठीक। कैपेसिटर में करंट जो है लीड करता है, वोल्टेज पीछे होता है, तो वीसी हमने पीछे है इसलिए नीचे दिखाया। क्लियर है। अभी क्या हो रहा है, अभी आप ध्यान से देखिए कि यहां पर क्या होगा, लेट से वीसी छोटा है और वीएल बड़ा है, हमने अज्यूम करा, तो यहां पर जो रिजल्टेंट जो बचेगा that will be VL vector minus VC vector, ठीक है, और रिजल्टेंट जो बड़ा है उसकी साइड होगा। तो इन दोनों के कारण से जो, जो फाइनल जो रिजल्टेंट होगा, ये इन दोनों का रिजल्टेंट है, जो फाइनल रिजल्टेंट होगा वो करीब यहां जाएगा इस प्रकार से। तो अगर हम इसको इस तरीके से ड्रॉ करते हैं तो ये फाइनल जो है फाई माना जाएगा। तो अगर हम यहां पर अप्लाई करें तो ये होगा वी आर, ठीक है, और ये जो सॉरी ये होगा नीचे वाला होगा ये वी आर और ये होगा V L minus V C. तो हाइपोटेन्यूज जो कि हमारा रिजल्टेंट वोल्टेज है, अगर मुझे ये निकालना है तो हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर अपॉन सॉरी परपेंडिकुलर का स्क्वायर अपॉन बेस का स्क्वायर होगा, पीजीटी अप्लाई करके इस ट्रायंगल में तो ये बन जाएगा। सभी वैल्यूज को पुट करा हमने, वी आर की वैल्यू को आई आर का होल स्क्वायर, वी एल की वैल्यू को, सबकी वैल्यू को पुट करा, आई हमने बाहर निकाल लिया, ठीक है, तो ये बचा, आई की वैल्यू अपॉन में चली गई, तो वी अपॉन आई आप जानते हैं क्या होता है, रेजिस्टेंस। लेकिन एलसीआर सर्किट में रेजिस्टेंस को रेजिस्टेंस ना लिखते हुए हम लिखते हैं कैपिटल जेड, जो कि होता है इंपीडेंस। तो ये जो Derivation हो गया, एक्सएल की वैल्यू होती है ओमेगा एल, एक्ससी की वैल्यू होती है वन अपॉन ओमेगा सी। तो ये जो Derivation आप देख रहे हैं, ये Derivation हो गया इंपीडेंस ऑफ एलसीआर सर्किट। काफी इंपॉर्टेंट Derivation है। अगर हम बात करें कि भाई साहब, अगर हम बात करें कि जो इंपीडेंस है ये मिनिमम कब होगी, तो याद रखिए इंपीडेंस मिनिमम कब होगी, इंपीडेंस मिनिमम जब होगी जब ये एक्सएल और एक्ससी की वैल्यू जो है बराबर हो जाती है। तो जब ये एक्सएल और एक्ससी की वैल्यू बराबर हो जाएगी तो ये क्या बचेगा, सिर्फ यहाँ पर आर स्क्वायर बचेगा, है ना। तो Z की वैल्यू कितनी बचेगी, सिर्फ आर बचेगी। क्लियर है। तो ये मिनिमम इंपीडेंस और मैक्सिमम करंट की कंडीशन होती है, मैक्सिमम करंट की कंडीशन। ठीक है, ठीक। नाउ आगे हम बढ़ेंगे और नेक्स्ट आप इसमें देखिए डायरेक्शन ऑफ रिजल्टेंट हमें निकालना है, तो सेम ट्रायंगल में आप जाएंगे, परपेंडिकुलर अपॉन बेस लगाएंगे तो ये हमें मिल जाती है डायरेक्शन ऑफ रिजल्टेंट। ठीक है, सेम ट्रायंगल जो मैंने आपको बताया था आगे। नेक्स्ट हमें बताया जा रहा है यहाँ पर रेजोनेंस इन एलसीआर सर्किट, और यहाँ पर हम निकालते हैं रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी के लिए Derivation. तो आपको समझना है रेजोनेंस एलसीआर सर्किट में किसे बोलते हैं, जब सर्किट में करंट मैक्सिमम और इंपीडेंस मिनिमम हो जाए तो ऐसी कंडीशन को हम बोलते हैं रेजोनेंस। ठीक है, तो इंपीडेंस का फॉर्मूला ये हो गया। तो हमने कहा अंडर रेजोनेंस, रेजोनेंस की सिचुएशन में एक्सएल और एक्ससी बराबर होते हैं। तो अगर ऐसी कंडीशन बन गई कि एक्सएल और एक्ससी बराबर हो गए तो यहाँ पर जो इंपीडेंस है वो मिनिमम हो जाएगी। मतलब एक्सएल और एक्ससी बराबर कब होंगे, तो एक्सएल की वैल्यू ओमेगा एल, एक्ससी की वैल्यू वन अपॉन ओमेगा सी। दोनों को हमने जब ओमेगा से ओमेगा का इंटू करा, एल को नीचे ले आए तो ओमेगा स्क्वायर की वैल्यू आ गई one upon L C. Omega square था तो स्क्वायर हटेगा, यहाँ पे स्क्वायर रूट आ जाएगा तो one upon root L C. Omega की जगह हम लिख सकते हैं टू पाई बाय टी और वन बाई टी होता है न्यू, तो ओमेगा की जगह लिख सकते हैं टू पाई न्यू, ये आ गया one by root L C. Nu को हमने यहीं पे रखा और टू पाई को नीचे भेज दिया, तो ये जो न्यू आप देख रहे हैं इसको हम बोलते हैं नेचुरल फ्रीक्वेंसी और resonant frequency in LCR circuit. इसको आप बढ़िया से करें, ट्रांसफार्मर जो थ्योरी वाला क्वेश्चन है उसको बढ़िया से कर लें, एसी जनरेटर जो थ्योरी है उसको अच्छे से कर लें, इसमें से हंड्रेड परसेंट कोई क्वेश्चन फंस जाएगा। ठीक है, अभी हम आगे बढ़ेंगे, लेकिन जिन चैप्टर में इंपॉर्टेंट Derivations हैं उसको करते चले जाएंगे, जिनमें नहीं है उसको छोड़ते चले जाएंगे। दैट्स ऑल. क्लियर है? कमेंट सेक्शन में जरूर से अपना रिस्पॉन्स मुझे बताना। सबसे पहले हम बात करेंगे माइक्रोस्कोप की। भाई साहब टेंशन मत लो, रे डायग्राम देखकर घबराना नहीं है, चाहे इतना बड़ा रे डायग्राम हो आराम से क्लियर कर देंगे। देखो माइक्रोस्कोप क्या है, सिंपल सा एक सिंपल सा कॉन्वेक्स लेंस है, एक कॉन्वेक्स लेंस, इसमें हमने फ्रेम लगा दी है, इसको ऐसे देख के पढ़ते हैं। ठीक है, तो यही क्या है, माइक्रोस्कोप है। अब हम जब भी हम कहते हैं ना माइक्रोस्कोप, तो हमें वही वाला माइक्रोस्कोप याद आता है जो केमिस्ट्री की लैब में, बायो की लैब में रखा होता है, है ना, बायो की लैब में। क्लियर है? तो आ, वो कंपाउंड माइक्रोस्कोप है और हमें कौन सा पढ़ना है पहले, सिंपल माइक्रोस्कोप। तो सिंपल माइक्रोस्कोप एक सिंपल से कॉन्वेक्स लेंस से ही कह दिया जाता है। इसका काम होता है कि बारीक बारीक अक्षर लिखें तो बस वो पढ़ लें अपन, इसको हमने क्या बोला, सिंपल माइक्रोस्कोप। क्लियर है? Now it is just a convex lens with short focal length held close to eye. ठीक है, अब ये हमसे ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट में क्या पूछा जाता है कि सिंपल माइक्रोस्कोप, कंपाउंड माइक्रोस्कोप की मैग्नीफाइंग पावर क्या है, मतलब कितने गुना बड़ी इमेज ये बना सकता है। क्लियर है? तो इसके लिए पहले हमें रे डायग्राम बनाना होता है। तो रे डायग्राम हम बनाएंगे, लेकिन इमेज कितनी जगह बनानी है, दो जगह पे, least distance of distinct vision और इन्फिनिटी। तो ये केस है least distance of distinct vision वाला। देखो सबसे पहले हम क्या करते हैं कि ये हमारे पास, सबसे पहले देखो क्या करेंगे, ये एक मेरे पास ये लेंस होगा, ये लेंस बना दिया, ठीक है। ये इस लेंस की फोकल लेंथ, ये इस लेंस की फोकल लेंथ, ये ऑब्जेक्ट रख दिया, देखो ऑप्टिकल सेंटर और लेंस के बीच में, फोकस के बीच में। ये देखो एक लाइट रे सीधे गई, फोकस से पास हुई, दूसरी लाइट रे ऑप्टिकल सेंटर से, इनको पीछे खींच दिया, जहां पे मिल जाएगी वहीं पे इमेज बन जाएगी। बस यही हमने इसके अंदर करा है, देखो यही हमने इसके अंदर किया है, ठीक है। बताओ कोई दिक्कत नहीं। यहां पर देखना जरा, जहां पे ऑब्जेक्ट रखा है उसको हमने ए बी नाम दिया, ये इमेज जो मिल गई यहां पे हमने इसको ए वन बी वन नाम दे दिया। क्लियर है? अभी मैग्नीफाइंग पावर या मैग्नीफिकेशन का फॉर्मूला होता है एंगल मेड बाय, ये रेशियो है, क्या है मैग्नीफिकेशन, क्या है ratio, angle made by image on eye. Image ने आंखों पे कितना एंगल बनाया, भाई ये लाइट हमारी आंखों में ही तो जाएंगी, इमेज ने आंखों पे कितना एंगल बनाया, angle made by image on eye upon object ने आंखों पे कितना एंगल बनाया। लेकिन ऑब्जेक्ट का एंगल कहां से देखना है, जब ऑब्जेक्ट एलडीडीवी पे रखा हो, least distance of distinct vision पे रखा हो। मतलब देखो इमेज ने आंखों पे कितना एंगल बनाया, देखो इमेज की लाइट देखो ये आ रही है, आ रही है, ठीक है। तो इमेज ने आंखों पे एंगल बनाया लेट से बीटा, कितना एंगल, बीटा, ठीक है। ये ये देखो, ये देखा, क्लियर है। ऑब्जेक्ट ने आंखों पे कितना एंगल बनाया, तो हमने कहा कि ऑब्जेक्ट का एंगल देखना तो है, लेकिन ऑब्जेक्ट को कहां पे रख के देखना है, एलडीडीवी पे। तो ये जो इमेज जो बन रही है भाई साहब, हम लेंस से कहां देखेंगे, जहां पे हम एकदम साफ देखें, तो इस डिस्टेंस को हम बोलते हैं एलडीडीवी। तो ये डिस्टेंस पे, ये वो डिस्टेंस है जहां पे एकदम इमेज क्लियर बन रही है। तो हमने क्या करा, ऑब्जेक्ट को यहां पे रख करके जो एंगल बनाया अपनी आंखों पे, उसको हमने कहा कि सर ये जो एंगल है, इस एंगल को हम कहते हैं अल्फा। क्या बोलते हैं, अल्फा, ठीक है। ये एंगल किससे बन रहा है, ये एंगल ऑब्जेक्ट से आने वाली लाइट रे से बन रहा है, लेकिन ऑब्जेक्ट को कहां रख के एंगल बनाना है, एलडीडीवी पे। तो ये एलडीडीवी वाली दूरी है, यहीं पे रख के हमने बना दिया। इस पॉइंट को अलग से नाम दे दिया, इसका नाम हो गया A two, A two B one. Clear है नाउ? तो अभी आपको बताओ मैग्नीफिकेशन का फॉर्मूला क्या, इमेज ने, इमेज ने आंखों पे कितना एंगल बनाया, बीटा, अपॉन ऑब्जेक्ट ने आंखों पे कितना एंगल बनाया, अल्फा। लेकिन ऑब्जेक्ट का एंगल कहां से देखना है, least distance of distinct vision से, ठीक है। तो देखो मैग्नीफिकेशन का फॉर्मूला हो गया बीटा अपॉन अल्फा। जब एंगल बहुत छोटा होता है तो बीटा की कैलकुलेशन हम करते हैं tan beta upon tan alpha से। तो इसी डायग्राम में हमें टेन बीटा और टेन अल्फा की वैल्यू निकालनी है।
क्या करेंगे, देखो टेन बीटा की वैल्यू के लिए हमने क्या करा, ध्यान से देखो, कुछ नहीं करा, ये ट्राइंगल देखो, छोटा वाला ट्राइंगल, इसमें हमने वर्क कर दिया, छोटा वाला ट्राइंगल। तो छोटा वाला ट्राइंगल देखो कौन सा है, A B O, optical centre O, तो ए बी ओ में हमने वर्क करा, परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर अपॉन बेस, इसमें वर्क करा तो A B upon B O ये बन गया। ठीक, चलिए इसके बाद टेन अल्फा के लिए कौन से ट्राइंगल में वर्क करना है, देखो जरा ये वाले ट्राइंगल में, ये वाले में, ये क्या है, ये देखो ये क्या है, ये अल्फा एंगल बन रहा है, तो इसके लिए क्या बनेगा, A two B one upon B one O, perpendicular upon base, tan का फॉर्मूला ये होता है। चलिए ठीक है, लेकिन हम ये भी तो देख रहे हैं, यहाँ पे देख लो आपको क्लियर हो जाएगा कि जो ए बी और ए टू बी वन है, इन दोनों की हाइट तो सेम है। तो हमने क्या करा कि यहाँ पर देखो ए टू बी वन और ए बी दोनों को हमने सेम रखा, तो इस ए टू बी वन की जगह क्या लिख सके हम, ए बी। तो टेन अल्फा की वैल्यू ये आ गई, A B upon B one O. इसके बाद मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला होता है M is equal to tan beta upon tan alpha, ये होता है। तो हमने टेन बीटा की वैल्यू ये रही upon tan alpha, tan alpha की वैल्यू से डिवाइड करेंगे तो पलट के ये ऊपर चला जाएगा, तो ये चला गया ऊपर। ठीक, इस ए बी से ए बी को काट दिया, क्या बचा, B one O upon B O. ध्यान से देखो, B one O upon B O, ध्यान से देखना, बी वन पे क्या बन रही है, बी वन पे तो इमेज बन रही है, बी वन पे क्या बन रही है, बी वन पे तो इमेज बन रही है, और इमेज कितनी दूरी पे बनती है, least distance of distinct vision. तो हमने बी वन ओ को क्या लिखा, माइनस डी। इसी प्रकार से बी पे क्या रखा है, बी पे ऑब्जेक्ट रखा है, लेफ्ट में रखा है तो माइनस यू, लेफ्ट में इसलिए माइनस साइन लगाया, तो मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला क्या बन गया, minus D upon minus U, minus से माइनस कट गया, तो क्या बचा, डी अपॉन यू। अब ये जो फॉर्मूला आया है इसमें लेंस के बारे में, लेंस की फोकल लेंथ वगैरह के बारे में कुछ भी नहीं बताया, तो क्या करा गया, तो हमने यहाँ पर इस डी अपॉन यू की वैल्यू को लेंस की फोकल लेंथ के टर्म में निकाला। तो हमने यहाँ पे बनाया केस वन एल डी डी वी के लिए है, लेंस फॉर्मूला लगाएंगे one upon F is equal to one upon V minus one upon U. इसके बाद हमें पता है कि जो we image है वो डी डिस्टेंस से बन रही है माइनस डी पे, तो माइनस डी ले लिया। ऑब्जेक्ट जो है ये भी लेफ्ट में रखा है तो माइनस यू ले लिया। हमने क्या करा, यहाँ पे इन वैल्यूज को पुट करा, ऊपर नीचे दोनों साइड डी का मल्टीप्लाई कर दिया क्योंकि हमें डी अपॉन यू की वैल्यू चाहिए, तो डी अपॉन, तो यहां से कट जाएगा, माइनस वन बचा, डी अपॉन यू की वैल्यू जो आ गई वो ये आ गई। इस वैल्यू को उठा के इस इक्वेशन में पुट कर दिया तो m is equal to one plus D upon F आ गया। तो ये जो मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला मिला ये least distance of distinct vision पे मिला है। आप चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं।
अभी आपको अगर मैग्निफिकेशन निकालनी हो इन्फिनिटी पे, तो इन्फिनिटी के लिए ऑब्जेक्ट कहाँ रखना है, फोकस पे। तो इन्फिनिटी की अगर हम बात करेंगे तो आप देख रहे हो m is equal to D upon U होता है ना, तो इन्फिनिटी के लिए ऑब्जेक्ट कहाँ होना चाहिए, फोकस पे। तो u की जगह आप लिख दिया f, तो इन्फिनिटी के लिए फॉर्मूला आ गया d अपॉन एफ, ठीक है। और जो आपने डायग्राम देख रहे हो, इस डायग्राम में बस कुछ भी नहीं है, ये जो ऑब्जेक्ट जो है इस बार हमने फोकस और ऑप्टिकल सेंटर के बीच में ना रखते हुए फोकस पे रख दिया, तो इससे जाने वाली लाइट रे एकदम पैरेलल हो गई, बस यही रे डायग्राम हो गया, ठीक। ये एंगल बन गया बीटा, बस ये दिखाना है आपको। उम्मीद करूंगा ये आपको माइक्रोस्कोप, सिंपल माइक्रोस्कोप समझ में आया होगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इसका भी स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अभी हम आगे बढ़ेंगे कंपाउंड माइक्रोस्कोप की ओर। कंपाउंड माइक्रोस्कोप का डायग्राम वायग्राम बड़ा है, लेकिन आपको टेंशन नहीं लेना है। कंपाउंड माइक्रोस्कोप में क्या होता है, आ, दो लेंस होते हैं। एक लेंस ऑब्जेक्टिव लेंस है, ये ऑब्जेक्ट से आने वाली लाइट रे इसमें घुसती है। इसके बाद जो भी इमेज बनी, जैसे कि यहां पे जो भी इमेज बनी, ये पहला लेंस है जिसको हम ऑब्जेक्टिव लेंस बोलते हैं, ये ऑब्जेक्ट के ऊपर रखा होता है, ठीक है। उसके बाद इसी पाइप में एक दूसरा लेंस फिक्स होता है, क्लियर है। अब ये दूसरा लेंस क्या करता है कि ये पहले लेंस की जो इमेज बनी है इसको बड़ा करके बताता है, इसको बड़ा करके बताता है, ठीक है। बस ये कंपाउंड माइक्रोस्कोप का काम है। वो लेंस जो ऑब्जेक्ट के ऊपर रखा होता है उसको ऑब्जेक्टिव लेंस बोलते हैं। वो लेंस जिसपे हम अपनी आंख रख के देखते हैं इसको हम आई पीस बोलते हैं, और यही फाइनल इमेज बनाता है। इसमें आपको एक बात याद रखनी है कि आई पीस की फोकल लेंथ ऑब्जेक्टिव लेंस की फोकल लेंथ से बड़ी होती है, ठीक है। बस एलडीटीवी के लिए ऑब्जेक्ट आपका ऑप्टिकल सेंटर ऑफ फोकल लेंथ के बीच में होने वाला है। डायग्राम कैसे बनाते हैं, चलो एक एक करके समझते हैं। पहला ऑब्जेक्ट के सामने ये ऑब्जेक्टिव लेंस, ये अपनी इमेज बनाएगा, इसी इमेज को बड़ा करके बना देगा कौन, दूसरा वाला आईपीस लेंस, ठीक है ना। तो देखो सबसे पहला काम क्या करा, सबसे पहला काम कुछ नहीं, ये मेरे पास एक कॉन्वेक्स लेंस है। इसके बाद ये मैंने यहां पर एक ऑब्जेक्ट रख दिया, इस ऑब्जेक्ट का नाम ए बी हो गया। एक लाइट रे सीधे आई, फोकस से पास हुई, दूसरी लाइट रे ऑप्टिकल सेंटर से, ये बन गई इमेज, इसका नाम हो गया ए वन बी वन, ठीक है सर, समझ में आ गया। इसके बाद इस इमेज को मैग्नीफाई कौन करेगा, दूसरा लेंस, बड़ा लेंस। लेकिन उसके लिए जरूरी क्या है कि ये वाला जो लेंस, ये जो इमेज बन रही है, अपन दूसरा लेंस पता है कहां लगाएंगे, दूसरा लेंस ऐसे रखना है अपन को बड़ा वाला कि इस लेंस की जो फोकल लेंथ है, जैसे कि इसको हमने नाम दिया एफ ई, आईपीस की फोकल लेंथ एफ ई, तो जो ऑब्जेक्ट है ना ये ए वन बी वन, इसके लिए तो ये ऑब्जेक्ट ही होगा, तो इसको ए वन बी वन को इसकी फोकस और ऑप्टिकल सेंटर के बीच में आना चाहिए, तभी बड़ी इमेज बनेगी। तो देखो वही काम हम यहाँ पे करते हैं, मैं स्टेप बाय स्टेप समझा रहा हूं, स्टेप बाय स्टेप। तो हमने क्या करा कि दूसरा वाला लेंस जो कि देखो बड़ा है, आईपीस हमने इसको बोला, इसके फोकल लेंथ हमने करीब यहां मान ली, मान ली, ठीक है। इसकी फोकल, इसको हमने नाम दिया एफ ओ, एफ ओ। अब एक लाइट रे कैसे जाएगी? सीधे, और कहां से बात देखो जितनी बड़ी एफ ई यहां पे दिखाई उतनी बड़ी यहां पे, कहां से जाएगी? लेट से यहां से। दूसरी लाइट रे कहां से? ऑप्टिकल सेंटर से। इन दोनों को पीछे रिट्रेस कर दिया, जहां पे मिलेगी वहीं पे इमेज बन गई, तो इमेज हम यहां पे बना देंगे, ठीक है। चलिए ध्यान देंगे तो देखो ये मैंने ऐसा ही कर दिया, बन गई इमेज। अब एंगल वेंगल देख लेते हैं, तो देखो इमेज से आने वाली लाइट रे का एंगल बीटा, इमेज से आने वाली लाइट रे का एंगल कौन सा? बीटा। देखो तो इमेज है ए टू बी टू, ये जहां पे मिली A to B two image बन गई, तो इमेज से आने वाली लाइट रे का एंगल बीटा। और ऑब्जेक्ट से, ऑब्जेक्ट कौन है सर? ऑब्जेक्ट तो ए बी है। ऑब्जेक्ट कौन है? ऑब्जेक्ट ए बी है। ऑब्जेक्ट से आंखों पर, मतलब आईपीस, हम माइक्रोस्कोप में आईपीस पे ही आंख रख लेते हैं, इसलिए मान लेते हैं कि आंख हमारी यहीं पे है। तो ऑब्जेक्ट से आंखों पर आने वाली लाइट रे जो एंगल बना रही है उसको हमने नाम दिया अल्फा, और इस अल्फा को डायग्राम के साइड में हम बता देते हैं, नहीं तो यहीं पे गिचर मिचर सब खिचड़ी पक जाएगी आपकी, है ना। अच्छा, तो ऑब्जेक्ट से हमारी आंखों पर कितना एंगल बनना चाहिए? अल्फा। लेकिन ऑब्जेक्ट कहां रखा होना चाहिए सर? ऑब्जेक्ट रखा होना चाहिए least distance of distinct vision पे, तो डी डिस्टेंस पे। बीटा आपने यहां दिखा दिया, अल्फा साइड में दिखा दिया। बताओ जरा क्लियर है? ऑब्जेक्ट से आंखों पे जो एंगल बना अल्फा, कितनी दूरी पे ऑब्जेक्ट होना चाहिए? कब तब मानेंगे अल्फा? जब object least distance of distinct vision पे रखा हो। बस ये डायग्राम देखो, अभी आपको यहां पर बना हुआ मिल गया, कोई दिक्कत है? कोई दिक्कत नहीं है। क्लियर है? ये एफओ बता दिया। यहां पे ये ए बी है, ये A one B one, final image A two B two. बस अब कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब तो फिर से ट्राइंगल ढूंढो, इस ट्राइंगल में वर्क करेंगे। ये टेन बीटा के लिए छोटे वाले ट्राइंगल में, ये इस ट्राइंगल में वर्क करा, क्या रखा? A one B one upon B one E, ठीक है। क्या रखा? ये देखो, ये लिखा है ए वन बी वन, ठीक है, ए वन और ये क्या है? I P से तो B E, A one B one upon B one E, perpendicular upon base. अब अल्फा के लिए क्या करा? अल्फा के लिए अलग से दिखाया, A B angle made by object on I, ये आई ई पॉइंट पे है। अल्फा कितनी डिस्टेंस पे? डी, तो परपेंडिकुलर अपॉन बेस, परपेंडिकुलर क्या है? ए बी, और बेस क्या है? डी, ठीक है, दिखा दिया। फिर से tan beta upon tan alpha करा, तो tan beta upon tan alpha अपन करेंगे, ध्यान से देखना, तो टेन बीटा की value A one B one upon B one E, ठीक, टेन अल्फा की value A B upon D, पलट गई तो डी अपॉन ए बी आ गई, ठीक है। इसके बाद सर हमने ऐसा करा कि ए बी को इसके नीचे खिसका दिया, खिसका सकते हैं, खिसका सकते हैं, ठीक है, ए बी को इसके नीचे और इसको इसके नीचे। तो ऐसा करने से क्या हुआ कि ए वन बी वन, तो ये पहला जो ऑब्जेक्टिव लेंस देख रहे हो, ऑब्जेक्टिव लेंस, ध्यान से देखो, ये जो ऑब्जेक्टिव लेंस ने इमेज कौन सी बनाई, ए वन बी वन, तो ए वन बी वन जो है ऑब्जेक्टिव लेंस की इमेज है, तो height of image upon A B क्या है, ऑब्जेक्टिव के लेंस के लिए ऑब्जेक्ट, तो height of image upon height of object होता है मैग्निफिकेशन ऑफ ऑब्जेक्टिव लेंस। इसी प्रकार से फॉर्मूला होता है मैग्निफिकेशन का, image distance upon object distance. तो फाइनल इमेज कहां बन रही है, आईपीस की डी डिस्टेंस पे, कहां बन रही है, डी डिस्टेंस पे। और ऑब्जेक्ट कहां रखा है, देखो जरा, ये जो ए वन बी वन है ये आईपीस के लिए क्या है, ऑब्जेक्ट, तो you distance पे, मतलब माइनस डी और माइनस यू लेफ्ट में है। तो हमने इसकी जगह क्या लिखा, magnification image distance upon object distance. तो ये हो गया मैग्निफिकेशन बाय आईपीस। ये एक इंपॉर्टेंट फॉर्मूला हो गया मैग्निफिकेशन का, ठीक है। एम ओ की जगह हमने क्या पुट करा, वही देखो image distance upon object distance. तो अगर हम ऑब्जेक्ट की बात करें, ये ऑब्जेक्टिव लेंस की, तो इस लेंस की इमेज कहां बन रही है, ये देखो ए वन बी वन में बन रही है, वी ओ, ये देखो ये ऑब्जेक्टिव लेंस और बी वन में बन रही है इमेज, तो वी ओ राइट में तो प्लस ले लिया। अच्छा, image distance upon object distance, ये तो मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला है, चलिए ठीक है। तो यूओ, अब देखना इमेज डिस्टेंस अपॉन इसका ऑब्जेक्ट कहां है, यूओ डिस्टेंस पे है ना, तो मैग्निफिकेशन ऑफ ऑब्जेक्टिव लेंस का ये भी फॉर्मूला हो गया, image distance upon object distance, ठीक है। जो चीज राइट में उसको पॉजिटिव, जो लेफ्ट में उसको नेगेटिव। मैग्निफिकेशन बाय आईपीस, तो आईपीस का जो मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला क्या हो गया, इमेज बन रही है माइनस डी डिस्टेंस पे और आईपीस का ऑब्जेक्ट रखा है माइनस यू डिस्टेंस पे, तो ये बन गया minus D upon minus U. अब ध्यान से देखो जरा, ध्यान से देखो, हमने क्या करा कि माइनस से माइनस साइन कट कर दिया, तो फाइनल फॉर्मूला मैग्निफिकेशन का ये बन गया minus V upon U into D upon U E. लेकिन इस फॉर्मूले में क्या हो रहा है बच्चों कि लेंस के बारे में कोई जानकारी नहीं दी जा रही कि लेंस की फोकल लेंथ वगैरह कितनी होना चाहिए। तो हमने क्या करा कि इस डी अपॉन यूई की वैल्यू को रिप्लेस कर, करने चाह रहा है, ठीक है। तो देखो, तो case one image at LDDV, तो लीस्ट डिस्टेंस डिस्टेंस विजन पे इमेज बन रही है, तो फिर से अब फाइनल इमेज कौन बना रहा है, आईपीस, तो लेंस फॉर्मूला लगाएंगे आईपीस के लिए। देखो फोकल लेंथ तो हमेशा कॉन्वेक्स लेंस की पॉजिटिव होती है, तो उसमें तो कुछ, कुछ करा नहीं। वीई की जगह माइनस डी, यूई की जगह जो फाइनल ऑब्जेक्ट है वो तो लेफ्ट में ही रखा है ना, ये देखो यूई हमने इसको बोला, ठीक है, तो माइनस का यू, इस प्रकार से ये बना कुछ इस तरीके से। डी का मल्टीप्लाई कर दिया, डी अपॉन यूई की वैल्यू किसकी, डी अपॉन यूई की वैल्यू अपन यहां से निकालेंगे, जो कि वैल्यू अपनी कुछ इस प्रकार से आ जाएगी। देखो जरा ध्यान से, ये वैल्यू आ गई और इसी वैल्यू को उठा के हमने इक्वेशन नंबर फोर में पुट कर दी, तो मैग्निफिकेशन का ये फॉर्मूला निकल आया, ठीक है। इसके बाद देखो, तो ये एलडीडीबी पे इतनी मैग्निफिकेशन होगी। फाइनल इमेज जब इंफिनिटी पे बन रही होगी, जिसको हमने केस टू माना, तो यूई की जगह बस क्या रख देंगे, एफ ई, तो मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला इक्वेशन नंबर फोर से ये आ जाएगा। जब फाइनल इमेज बनाई जाती है तो क्या करते हैं कि ये जो ए वन बी वन बन रहा है ना, इसको इस लेंस की फोकल लेंथ पे रखेंगे, एफ ई डिस्टेंस पे, कितनी focal length of this lens. तो एक लाइट रे सीधे जाएगी ऐसे, एक लाइट रे ऑप्टिकल सेंटर से इस, इस तरीके से। ये लाइट कभी मीट नहीं करना चाहिए, एक लाइट रे इस प्रकार से और एक लाइट रे इस प्रकार से, बस ये हो गया एफ ई। बताओ ये बन गई इंफिनिटी पे इमेज। उम्मीद कर रहा हूं आपको आराम आराम से समझ में आ रहा होगा। इसमें थोड़ा सा अजम्पशन है, जैसे आपसे कई बार पूछ लिया जाता है कि सर लेंथ ऑफ ट्यूब के टर्म्स में अगर हमें मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला लिखना हो तो क्या करेंगे। बड़ी सिंपल सी बात है कि देखो ये मेरे पास ऑब्जेक्टिव लेंस है, अब मान के चलो कि ऑब्जेक्टिव लेंस की जो इमेज है वो यहां बनी, कितनी डिस्टेंस मानी गई, वीओ डिस्टेंस पे, और इन दोनों लेंस के बीच की जो दूरी है इसी को हम बोलते हैं लेंथ ऑफ ट्यूब। तो इसका मतलब है वीओ की वैल्यू लगभग लगभग एल के बराबर हो गई, ठीक है, एक अजम्पशन। दूसरा अजम्पशन जो है, जैसे मान के चलो जो ऑब्जेक्ट आपने फोकस के अगर लगभग पास में ही रखा है तो हम ऐसा बोल सकते हैं ना कि यूओ की जगह पे हम माइनस का एफओ बोल सकते हैं ना, यूओ की जगह पे डिस्टेंस के बात करें तो माइनस का एफओ बोल सकते हैं। तो इसको हम क्या बोलेंगे, हम ऐसा बोलेंगे कि माइनस वीओ अपॉन यूओ था ना, तो माइनस वीओ की जगह आ गया, वीओ की जगह आ गया एल और यूओ की जगह आ गया माइनस का एफओ, माइनस से माइनस साइन कैंसिल हो जाएगा, तो मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला लेंथ ऑफ ट्यूब के टर्म्स में इतना आ जाएगा। आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। आगे हम बढ़ेंगे और एस्ट्रोनॉमिकल टेलीस्कोप के बारे में पढ़ेंगे। तो आपको समझना है एस्ट्रोनॉमिकल टेलीस्कोप ऐसा डिवाइस है जिसका काम होता है जैसे मून की सरफेस है या कोई भी दूर लोकेटेड ऑब्जेक्ट है उसकी इमेज को मैग्नीफाई करके बताना। देखो इसमें क्या होता है, इसमें भी दो लेंस होते हैं। अब आपको समझना है कि इसमें दो लेंस कैसे होते हैं। तो पहला वाला लेंस होता है बड़ा ताकि ज्यादा से ज्यादा लाइट रे को कलेक्ट कर सके, है ना, और दूसरा वाला लेंस छोटा होता है। अब एक्चुअल में क्या है कि कोई भी ऑब्जेक्ट जो बहुत दूर रखा है वो इन्फिनिटी मान सकते हैं, तो इन्फिनिटी से लाइट रे आ रही है तो वो एक दूसरे के पैरेलल आएंगे। तो ऑप्टिकल सेंटर से पास होने वाली लाइट रे सीधी चली गई, यहां से लाइट रे आई वो इस तरह से बेंड हो गई, तो यहाँ पे बन गई किसी प्लेनेट या फिर किसी हेवनली बॉडी की इमेज, इसको हमने नाम दे दिया A one B one. Object से आने वाली लाइट रे का एंगल अल्फा, ये एंगल भी हो गया अगर अल्फा, ठीक है। अब दूसरा वाला जो लेंस लेंगे, अगर हमें इसकी बड़ी इमेज बनानी है तो दूसरा वाला लेंस कैसे लेंगे, ऐसे कि इस दूसरे वाले लेंस की फोकल लेंथ जो है ये इसकी फोकल लेंथ और इसके ऑप्टिकल सेंटर के बीच में आ जाइए। तो एक लाइट रे जाएगी सीधे, ठीक है, और इसको यहां पे जहां भी मिले इसको मिला देंगे और ये बन गई फाइनल इमेज। जब भी ये बन गई फाइनल इमेज, इसका एंगल हो जाएगा बीटा। अच्छा, टेलीस्कोप में एलडीटीवी का कोई रट्टा नहीं है कि एंगल कहां से लेना है। टेलीस्कोप में तो बहुत सिंपल सी बात है, angle made by image on eye upon angle made by object on eye. अच्छा, दो ट्रायंगल में वर्क करेंगे, एक ट्रायंगल ये A one B one E और एक triangle A one B one O, बस perpendicular upon base, perpendicular base upon लगा, परपेंडिकुलर अपॉन बेस लगाओ और आंसर पाओ। देखो क्या करा, इसमें परपेंडिकुलर अपॉन बेस लगाया, अल्फा के लिए परपेंडिकुलर अपॉन बेस लगाया, ठीक है। इसके बाद इसको सॉल्व करा तो आंसर क्या आया, B one O upon B one E. B one O समझना, बी वन ओ, कचड़ा हटा दें यहां से। देखो बी वन ओ को हम क्या बोलेंगे सर, देख लेते हैं एक बार। बी वन, बी वन कहां है, देखो ये बी वन है और ये ओ है, तो ऑब्जेक्टिव लेंस की इमेज बन रही है इस दूरी पे, ठीक है, तो हम इसको वी ओ बोल सकते हैं। और आप ये भी तो देख रहे हैं कि सभी लाइट रे आके यहीं पे फोकस हो रही हैं, तो इसी दूरी को, इसी दूरी को हम एफ ओ भी बोलते हैं। तो आप ये देखो, इसको हमने बी वन ओ को हमने क्या लिख दिया, एफ ओ। अब बी वन ई, बी वन से लेकर के ई तक की डिस्टेंस, ये क्या है, ये बी वन जो है, जो पहले लेंस के लिए इमेज है वो दूसरे लेंस के लिए क्या है, ऑब्जेक्ट है, तो उसको हमने लिखा यूई, लेकिन ये इस आईपीस के लेफ्ट में इसलिए माइनस यूई लिखा। तो मैग्निफिकेशन का ये फॉर्मूला आ गया। तो इक्वेशन का बन गई m is equal to minus F O upon U E, clear. Now इसके बाद अगर इमेज इंफिनिटी पे बनानी है तो यूई की जगह पे ऑब्जेक्ट कहाँ होना चाहिए, आईपीस की फोकल लेंथ पे, तो यूई की जगह एफ ही रख दिया। तो फॉर्मूला बन गया इंफिनिटी के लिए, इंफिनिटी के लिए फॉर्मूला बन गया minus F O upon U E. लेकिन इसी फॉर्मूले में हम एलडीडीबी पर अगर इमेज बनाना चाहते हैं तो क्या करेंगे, ये जो वन अपॉन यूई आप देख रहे हो, माइनस वन अपॉन यूई या सिंपल वन अपॉन यूई की वैल्यू अगर हम निकाल लें और इस इक्वेशन में पुट कर दें तो अपन को आंसर मिल जाएगा। तो हमने क्या करा, बस फिर से वही लेंस फॉर्मूला लगाया, ठीक, आईपीस के लिए वी की जगह माइनस डी पुट करा, यूई की जगह माइनस यूई पुट करा और यहाँ से वन अपॉन यूई की वैल्यू हमने ये निकाल ली। और इस वैल्यू को निकालने के बाद हमने क्या करा कि ये जो आप देख रहे थे ना इक्वेशन नंबर हमने कौन सी बनाई थी, ये जो इक्वेशन नंबर हमने सेकंड बनाई थी, इसी में ले जा करके पुट कर दी, क्लियर। और यहां से इक्वेशन बन गई, ये वन अपॉन यूई की वैल्यू है, क्लियर है। अब देखो यहां पर हमने क्या करा, एफ ई और कॉमन ले लिया, एफ ई कॉमन लेते हैं तो एफ ई में एफ ई का डिवाइड होगा तभी तो एफ ई कॉमन आएगा, डी में एफ ई का डिवाइड होगा तभी तो एफ ई कॉमन आ सकता है, तो इस एफ ई को हमने पलट के ऊपर भेज दिया, तो कॉमन लेने के बाद फाइनल स्टेप हमारे पास ये आ गया, क्लियर है। तो एस्ट्रोनॉमिकल टेलीस्कोप की ये least distance of distinct vision पे ये मैग्निफिकेशन आ गई। अच्छा, लेंथ ऑफ टेलीस्कोप निकालने के लिए बस वही बात करी जाती है कि दोनों लेंस जो हैं इनके बीच की टोटल डिस्टेंस है क्या है, वी ओ और ये यूई, इन दोनों डिस्टेंस के मैग्नीट्यूड को जोड़ दो, ये मिल जाएगी लेंथ ऑफ ट्यूब, क्लियर है। जहां पे वीओ है वहीं पे टेलीस्कोप का एफओ यानी कि फोकल लेंथ ऑफ लेंस होती है, तो आप इन दोनों जोड़ दो आपको लेंथ मिल जाएगी, ठीक है, ठीक है। आगे हम बढ़ते हैं और यहां पर देखो Derivation हमें करना है मिरर फॉर्मूला का। तो देखो मैंने आपको सिंपल नियम बताया, बताया था कि लेट से ये हमारे पास एक ऑब्जेक्ट है, ये हमारे पास एक मिरर है, कॉनकेव मिरर। इसके बाद पहली लाइट रे क्या करेगी, रे डायग्राम बनाना पड़ेगा ना, तो पहली राइट लाइट रे गई, ये सीधी गई और सीधे जाके फोकस से पास हो गई।
दूसरी लाइट रे ग्रीन वाली ये देखो आई सेंटर ऑफ कर्वेचर से आई, टकराई, सेंटर ऑफ कर्वेचर से पास होने वाली लाइट रे जैसे जैसे लौट जाती है, ठीक है। तो आप ये देखो यहां पर ये लाइट रे दोनों मीट कर रही हैं, जहां पे लाइट मीट करती है वहीं पे इमेज बनती है। तो ऑब्जेक्ट था ए बी, इमेज बनी ए डैश बी डैश। अब मिरर फॉर्मूला बनाने से पहले मैं आपको बता देता हूं कि जैसे सभी डिस्टेंसेस हमेशा पोल से लेते हैं, हर जगह पोल से लेंगे, तो पोल से लेकर के फोकस तक की डिस्टेंस को नाम दिया पी एफ, और ये सारी डिस्टेंस लेफ्ट में इसलिए नेगेटिव रखा, तो पी एफ की वैल्यू कितनी हो गई एफ माइनस एफ, ठीक। अब बी डैश पे देखो इमेज बन रही है तो पी बी डैश तक की डिस्टेंस हो गई माइनस का वी. सी पर सेंटर ऑफ कर्वेचर और सेंटर ऑफ कर्वेचर 2f के बराबर होता है, तो पी सी हो गई माइनस का 2f, ठीक है। इसके बाद पी बी, बी पे ऑब्जेक्ट रखा है तो पी बी की वैल्यू हो गई माइनस का you. Now अभी हमें क्या करना है, देखो मैं नंबर लिख दिए, ये दो दो करके ट्राइंगल में वर्क करना है बस, ये दोनों सिमिलर ट्राइंगल है, आप चाहो तो प्रूव भी कर सकते हो। देखो अभी वन टू में वर्क करूंगा, वन टू में, तो नियम मेरा सिंपल है, बड़े का परपेंडिकुलर अपॉन छोटे का परपेंडिकुलर, बड़े का बेस अपॉन छोटे का बेस, बस बड़े का परपेंडिकुलर अपॉन छोटे का परपेंडिकुलर, बड़े का बेस अपॉन छोटे का बेस, ये दोनों रेशियोज बराबर होते हैं। हमने इसको इक्वेशन नंबर वन बना दी। थर्ड और फोर्थ ट्रायंगल है वर्क करेंगे। सर ये ये लाइन कहां से आ गई, ये हमने परपेंडिकुलर ड्रॉ करा क्योंकि राइट एंगल ट्रायंगल नहीं बन पा रहा था। थर्ड और फोर्थ ट्रायंगल है वर्क करेंगे, ठीक, ये दोनों जोड़ी में, तो बड़े का परपेंडिकुलर अपॉन छोटे का परपेंडिकुलर, बड़े का बेस अपॉन छोटे का बेस, ठीक है। ये देखो ये बन गई इक्वेशन। ना अभी आपको ये समझना है, अभी आपको ये समझना है कि जो एम एन आप देख रहे हो ना, ये एम एन ए बी के बराबर है, तो इस एम एन की जगह मैंने लिख दिया ए बी। और आप ये देख रहे हो कि सभी डिस्टेंस हमने पोल से लिए हैं, तो ये जो एफ एन को हमने लगभग एफ पी के बराबर कर दिया क्योंकि ये दोनों पॉइंट पास पास में, तो आप A B upon A dash B dash की वैल्यू में एक इक्वेशन से बन गई और A B upon A dash B dash की दूसरी वैल्यू में सेकंड इक्वेशन से बनी। अब इन दोनों वैल्यू को आमने सामने रख देंगे, यानी कंपेयर कर देंगे। तो इन दोनों को हमने आमने सामने रखा तो B C upon B dash C, F P upon F B dash बन गया। इसके बाद हमने क्या करा, बी सी की वैल्यू निकाली। नियम मैं बता दे रहा हूं, जैसे आपको बी तक की वैल्यू चाहिए ना, तो बी क्या है एक्चुअल में, बी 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 क्या है, पी से लेके बी तक की हमने वैल्यू रखी। देखो बी सी की वैल्यू चाहिए, इतनी वैल्यू चाहिए, तो एक्चुअल में हमें क्या है, हमने टोटल वैल्यू ली, टोटल में से ये पूरी घटा दी, ये घटा दी, पी बी में से पी सी घटा दी, तो ये बी सी की वैल्यू आ गई। हमें चाहिए बी डैश सी की वैल्यू, बी डैश सी। अब आपको ये देखना है, बी डैश सी चाहिए तो सी तक देखो, इसको तो भूल ही जाओ, गोली मार दो इसको यहां तक, ठीक। बी डैश सी चाहिए, ये वैल्यू चाहिए, ये वैल्यू, ये वैल्यू, तो हमने पी से लेके सी तक की बोली, हमने कहा पी से सी तक ये पूरी है, तो पी सी, पी सी में से पी बी डैश घटा दी, तो ये क्या बन गई, बी डैश सी, ठीक है। इस तरीके से हम जो है सभी वैल्यूज लिखते हैं। चलिए, तो हमने क्या करा, हमने यहाँ पर कुछ ऐसा कर दिया, ये रखा। अब आपको पता है पीबी की वैल्यू है, पीसी की वैल्यू है, ये सभी वैल्यू हमने प्रॉपर साइन के साथ रख दी। ये माइनस माइनस यहाँ पे बन रहा है, ठीक। अच्छा, इसी प्रकार से देखो यहाँ पे एफ पी अपॉन इस तरीके से हमने ये वैल्यू बना ली। क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, चलिए सर क्रॉस मल्टीप्लाई कर दिया। क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, सॉल्व करते करते हम यहाँ तक आ जाएंगे इक्वेशन थर्ड तक। उसके बाद क्या करेंगे, दोनों साइड यूवीएफ का डिवाइड कर देंगे और यूवीएफ का डिवाइड करने के बाद फाइनल हमारे पास ये स्टेप बनता है और ये मिरर फॉर्मूला हो जाता है। इस फॉर्मूला को डिराइव करेंगे तो लेंस फॉर्मूला को डिराइव करने के लिए जैसे आपने मिरर फॉर्मूला पढ़ा था वैसा ही है। देखो इसमें लेंस में रे डायग्राम कैसे बनता है ये आप समझते हैं कि देखो सबसे पहले ये आपके पास लेंस होगा, ये यहाँ पर लाइट है, ये आपके पास फोकस है, यहाँ पर ये डिस्टेंस हो जाती है टू एफ। इसके बाद यहाँ पर कोई ऑब्जेक्ट होगा, एक लाइट रे सीधे गई और यहाँ पर भी फोकस होता है क्योंकि इसके बाद दो सरफेसेस हैं तो ये फोकस से पास हो गई। दूसरी लाइट रे इस लेंस के बीचों बीच यानी कि ऑप्टिकल सेंटर से पास हो गई, जहां पर ये दोनों लाइट रे मिलेंगी वहां पर इमेज बन जाएगी। बस ये तरीका होता है इमेज बनाने का। इसके बाद आप ये देखिए इस डायग्राम में कि ये हमने डायग्राम बना दिया, ऑब्जेक्ट जहां रखा है वहां पे माइनस यू बोला, इमेज जहां रखी है वहां पे वी बोला, इस फोकल लेंथ को हमने एफ बोला। राइट में तो पॉजिटिव, लेंस के लेफ्ट में है तो नेगेटिव। ठीक, हमें दो ट्रायंगल में वर्क करना है। देखो जो ऑब्जेक्ट है उसको ए बी नाम दिया, इसको हमने ए डैश बी डैश नाम दिया। पहले हम इस वन और इस पूरे टू ट्रायंगल में वर्क करेंगे। देख रहे हो ये ट्रायंगल आप देख रहे हो, ये वाला ट्रायंगल, ये एक और दो में वर्क करेंगे, वन और टू में वर्क करेंगे। तो वही perpendicular upon perpendicular, base upon base, base upon base. ठीक है, इसके बाद हम क्या करेंगे, इसके बाद हम टू और थ्री ट्रायंगल में वर्क करेंगे। यहां पर हमने ये देख रहे हो, सॉरी वन और टू में वर्क कर लिया, अब थ्री और फोर में वर्क करेंगे। Perpendicular M O upon perpendicular A dash B dash, base F O या ओ एफ अपॉन बेस, ये हो गया। एम एन आप देख रहे हो, यहां पे देख रहे हो कि जो एम एन की हाइट है वो ए बी के बराबर है, तो या एम ओ की हाइट है ए बी के बराबर है, तो हमने एम ओ को ए बी लिख दिया। बस ये देख रहे हो, फर्स्ट इक्वेशन और सेकंड इक्वेशन की वैल्यूज को आमने सामने पुट करा। ये फर्स्ट इक्वेशन से value A B upon A dash B dash की सेकंड इक्वेशन से। अभी इन वैल्यूज की जो है यहां से हमने क्या करा, डायग्राम में देखते हैं, जैसे बी ओ की वैल्यू माइनस यू है, पुट कर दी। यहां पर देखा इसकी वैल्यू आपके पास वी है, पुट कर दी। ठीक, इसी प्रकार से सभी वैल्यूज पुट करने के बाद ये हमारा lens maker sorry lens formula बन जाता है। आगे बढ़ेंगे, इसको ध्यान रखना इंपॉर्टेंट है काफी। ठीक है, चलिए अभी हमें एक most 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 important question को प्रैक्टिस करना है, समझना है, जिसको हम बोलते हैं refraction formula at spherical surface.
आपको समझना है कि अगर मेरे पास एक ये सरफेस है जिसके पीछे कांच या मैं डेंसर मीडियम कह सकता हूं और ये रेयरर मीडियम है, यहां से लाइट रे जाएगी, वहां इमेज बनेगी, तो रिलेशन क्या होगा? Refractive index, image distance, object distance और इस सरफेस की रेडियस ऑफ कर्वेचर के बीच में। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसी से हम डिसाइड करते हैं लेंस मेकर फार्मूला को। तो ये डायग्राम जो आपको कॉम्प्लेक्स सा दिख रहा है इसको बिल्कुल तोड़ तोड़ के समझा देता हूं आपको, आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। सबसे पहले क्या करना होता है कि ये हमारे पास ये एक स्फेरिकल सरफेस है, ठीक है, ये जो आपको दिख रहा है सामने कॉन्वेक्स फेस दिख रहा है ना, तो ये कॉन्वेक्स स्फेरिकल सरफेस है। यहाँ पर एक ऑब्जेक्ट रखा है, ऑब्जेक्ट पॉइंट ऑब्जेक्ट हम यहाँ पे कंसीडर करते हैं। यहाँ से लाइट रे जाएगी और इस जगह पे जाके टकरा जाएगी। जहाँ पे लाइट टकराती है वहां पे हमने एक नॉर्मल, इस जगह पे हमने एक नॉर्मल ड्रॉ करा, देखो 90 डिग्री है, है ना। और उसके बाद क्या होगा, और इसके बाद यहाँ पर हमने नॉर्मल ड्रॉ करने के बाद जब ये लाइट जा तो ऐसे रही थी, लेकिन डेंसर मीडियम में ये कहाँ बेंड हो गई, टुवर्ड्स नॉर्मल, तो फिर ये लाइट नीचे की साइड बेंड हुई और यहाँ पर जाकर के ये प्रिंसिपल एक्सिस से टकराई। एक लाइट रे देखो सीधे आ रही थी और एक लाइट रे यहां से, दोनों लाइट रे जहां मीट करी वहां पे इमेज बन गई। क्लियर है? तो हमने क्या करा कि इन तीनों पॉइंट को नाम दे दिया। ऑब्जेक्ट जहां रखा था वो ओ हो गया, इमेज जहां बनी वो आई हो गई, और नॉर्मल जहां टकराया वो सेंटर ऑफ कर्वेचर हो गया। आफ्टर दैट हमने ये वाला एंगल इंसिडेंट रे के साथ एंगल अल्फा, रिफ्रैक्टेड के साथ एंगल बीटा और नॉर्मल के साथ एंगल गामा। पोल से सभी डिस्टेंसेस हमने ले ली, ये माइनस यू है, सेंटर ऑफ कर्वेचर तक प्लस आर है, इमेज जहां बन रही है वो वी है। क्लियर? यहां पर हम ये मानते हैं कि पोल और ये जो नॉर्मल है ये दोनों पॉइंट दोनों एकदम पास पास में है। यहां पर आपको ये समझना है इंसिडेंट रे ये है देखो और नॉर्मल ये है, दोनों के बीच में एंगल बन रहा है आई। रिफ्रैक्टेड रे देखो ये है, है ना, आर पार जा रही है, और नॉर्मल ये दोनों के बीच में एंगल बन रहा है आर। बस ये बात आप याद रखेंगे। अभी हम कुछ स्टेप्स हैं जो फॉलो करते हैं। पहला स्टेप क्या है आपको देखना है, हमेशा रूल होता है बाहर वाला angle is equal to sum of अंदर वाला एंगल। तो हम क्या करेंगे, एक ट्रायंगल पकड़ेंगे, जैसे कि आप ये देख रहे हो हमने ये ये पकड़ लिया, देखो यहां से ऑब्जेक्ट से ये देखो ये ये दिख रहा है, जैसे आप ये समझो ये आई जो एंगल है किस किस के बीच में बन रहा है, नॉर्मल और ऑब्जेक्ट। ये देखो ऑब्जेक्ट से आने वाली लाइट रे और नॉर्मल। क्लियर है? तो हम क्या करेंगे कि इसके अंदर वाले एंगल कौन से हैं, अल्फा, अल्फा प्लस गामा, और बाहर वाले एंगल कौन से हैं, आई। ठीक है, तो हमने क्या करा, अंदर वाले एंगल अल्फा प्लस गामा और बाहर वाला एंगल है आई। तो ये हमने इस तरह से exterior angle is equal to sum of interior angle लगा दिया। अब आर के लिए देखो, आर कहां बन रहा है, इन दोनों लाइट रे के बीच में, तो ये एक लाइट रे गई, ये यहाँ पे मिल गई, तो आर जो है, आर और बीटा अंदर है, गामा बाहर है, तो gamma is equal to R plus beta. तो यहां से हमने आई की वैल्यू निकाल ली, sine I upon sine R put करेंगे ना रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का फॉर्मूला, आई की वैल्यू निकली, आर की वैल्यू निकली। अब हमें क्या है, यहाँ पे अल्फा बीटा और गामा की वैल्यू और चाहिए। तो अल्फा के लिए हमने ये वाला ट्रायंगल लिया, ये वाला ट्रायंगल, अल्फा के लिए ये वाला ट्रायंगल लिया, परपेंडिकुलर है एम एन और बेस है ये माइनस यू डिस्टेंस। बीटा के लिए हमने कौन सा ट्राइंगल लिया, ये परपेंडिकुलर है, ये पूरा ट्राइंगल हमने बीटा के लिए ले लिया, ये वाला। तो परपेंडिकुलर एम एन और बीटा जो है इमेज पे बन रहा है आई पे, तो एम एन अपॉन we आ गया। गामा के लिए हमने ये छोटा वाला ट्राइंगल ले लिया है ना, तो टेन, क्योंकि gamma is equal to tan gamma, तो एम एन अपॉन आर निकल के आ गया। बस अब कुछ नहीं करना। देखो अगले स्टेप में क्या होगा, अगले स्टेप में ये होगा कि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का फॉर्मूला लगाएंगे, तो ये बन गया sine I upon sine R. One से लाइट टू मीडियम तक जा रही थी तो हमने इसको लिखा mu two upon mu one. अगर एंगल बहुत छोटा है तो साइन आई को आई मानते हैं, साइन आर को आर मानते हैं, तो ये बन गया। क्रॉस मल्टीप्लाई करा, ये आर की वैल्यू पुट कर दी गामा माइनस बीटा, आई की वैल्यू पुट कर दी अल्फा प्लस गामा। इसके बाद ये जो वैल्यूज हैं हमने इन सभी वैल्यूज को पुट करा, जैसे एम एन ये गामा की वैल्यू है, ये बीटा की वैल्यू है, ये अल्फा की वैल्यू है, ये गामा की वैल्यू है। कॉमन वगैरह निकालने के बाद यहाँ पर हमने सबको जो है लाइन से लगा दिया। ये जो आप देख रहे हो ना, इसको हम ऐसे ही बोल सकते हैं म्यू टू अपॉन वी क्या है, इमेज डिस्टेंस, म्यू टू के नीचे इमेज डिस्टेंस, म्यू वन के नीचे object distance, mu two minus mu one upon R. यदि रेरर मीडियम जो है ये एयर है तो म्यू वन की वैल्यू वन हो जाएगी, म्यू टू की वैल्यू यू म्यू हो जाएगी, तो फाइनल फॉर्मूला आपका ये भी बन जाता है। क्लियर है? अच्छा, इसके बाद ना इंपॉर्टेंट केस होता है, जैसे मान के चलो कि अगर हम बात करें फॉर्मूला की तो आपको समझना है कि जब light rarer to denser medium में जाती है ना तो फॉर्मूला ये बनता है mu two upon image distance, mu one upon object distance, ठीक। लेकिन जब लाइट डेंसर से रेयरर मीडियम में जाती है तो ये जो म्यू वन म्यू टू ये फ्लिप हो जाते हैं, mu two upon image distance आना, उसके जगह mu one upon image distance minus mu two upon object distance, ये mu two minus mu one लिखा था, ये mu one minus mu two हो गया। क्लियर है? आप इस फॉर्मूले को भी याद रखेंगे, क्वेश्चन ऐसे आता है derive expression for refraction formula for convex या कॉन्केव स्फेरिकल सरफेस, ठीक है। चलिए याद रखेंगे, आगे बढ़ जाएंगे। तो चलिए अभी हम आ जाते हैं the most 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 important derivation और इससे आने वाले मोस्ट इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल्स पर। लेंस मेकर फॉर्मूला अभी हम पढ़ने वाले हैं, पांच मिनट में सारी बातें समझा दूंगा, न्यूमेरिकल भी करने लग जाओगे। Lens maker formula lens manufacturer द्वारा यूज करे जाने वाले फॉर्मूला है जो कि लेंस डिजाइन करने के काम आता है। इस फॉर्मूला से हमें फोकल लेंथ, लेंस के मटेरियल के रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, लेंस की सरफेसेस की रेडियस ऑफ कर्वेचर के बीच में हमें आ, एक रिलेशनशिप मिलता है, ठीक है। लेंस मेकर फॉर्मूला जो बनेगा Derivation के एंड में आ जाएगा। देखो अभी आपको यहाँ पे समझना है कि सबसे पहले ये फॉर्मूला में रे डायग्राम कैसा बनाया जाता है। ये हमारे पास एक लेंस है, ये रेयरर मीडियम लेंस जो कि ग्लास का बना होगा तो ये डेंसर मीडियम और वापस से रेयरर मीडियम। नाउ ये एक पॉइंट साइज ऑब्जेक्ट हमने यहाँ पे कंसीडर करा, इस ऑब्जेक्ट से एक लाइट रे गई जो यहाँ पहुंची। इसके बाद क्या हुआ, ये लेंस की पहली सरफेस ने लाइट को यहां पर जो है बेंड करा और यहां पर ये मिली। एक लाइट रे सीधी जा रही तो दो लाइट रे के मिलने से यहां पर इमेज बनती, बनी नहीं, तो पहली सरफेस के लिए तो इमेज ये हो जाएगी, ठीक ना। इसके बाद आप ये देखो दूसरी वाली सरफेस ने क्या काम करा, ये लाइट वहां पर जाती लेकिन जा तो नहीं पाई क्योंकि दूसरी वाली सरफेस ने इस लाइट रे को यहीं पे बेंड करा दिया। तो फाइनल इमेज कहां बनी, आई पे। फाइनल इमेज कहां बनी, आई पे। तो अगर आप यहां पर देखेंगे कि पहली सरफेस के कारण इमेज बनती I dash पे, लेकिन बन नहीं पाई, दूसरी सरफेस के कारण जो इमेज बनेगी वो आई पे बनेगी। तो पहली सरफेस के लिए जो ऑब्जेक्ट होगा वो ओ होगा और दूसरी सरफेस के लिए जो ऑब्जेक्ट होगा वो I dash होगा, क्योंकि दूसरी वाली सरफेस ने इसी को यहां पर जो है बना दिया। क्लियर है ना? अभी सारी चीज समझ जाओगे। देखो आपने अभी फॉर्मूला पढ़ा था, रेयरर से डेंसर में जाएगा तो लाइट का रिफ्रैक्शन फॉर्मूला क्या होगा, mu two upon image distance minus mu one upon object distance, बस ठीक है। तो पहली सरफेस के लिए हम बात कर रहे हैं, तो म्यू टू अपॉन पहली सरफेस की इमेज बन रही है I dash पे, तो डिस्टेंस लिख दी V dash, mu one upon object distance, पहली सरफेस के लिए ऑब्जेक्ट ओ है जो कि you distance पे है, ये लिख दिया mu two minus mu one upon पहली सरफेस की radius of curvature R one, first equation बन गई। दूसरी सरफेस के लिए जो लाइट है ये डेंसर मीडियम से रेयरर में जा रही है, तो डेंसर से रेयरर का जो फॉर्मूला होता है उसमें क्या है, mu one upon image distance. भाई दूसरी वाली सरफेस के लिए इमेज क्या है, आई है, जो कि कितनी डिस्टेंस पे है, वी पे है, लिख दिया, minus mu two upon object distance. भाई साहब दूसरी सरफेस के लिए जो ऑब्जेक्ट है ना, ये जो I dash है वो ऑब्जेक्ट की तरह एक्ट करेगा, क्लियर है। तो यहां पर ये ऑब्जेक्ट हो गया we dash distance पे, is equal to mu one minus mu two upon R two, denser to rarer का यही फॉर्मूला है। इसके बाद देखो यहां पर हमने इसको ऐसा कैसा लिखा, mu one minus mu two है, ऊपर mu two minus mu one है, बराबर में बनाने के लिए हमने माइनस साइन बाहर निकाल के इसको पलट दिया, ऐसे कर सकते हैं। ये क्वेश्चन फर्स्ट है, ये क्वेश्चन सेकंड है, दोनों इक्वेशन को ऐड कर देंगे, एलएचएस को एलएचएस से, आरएचएस को आरएचएस से। तो देख रहे हो यहां से ये कट गया, ठीक, यहां पर ये ऐसे बन गया। इसके बाद म्यू वन म्यू वन दोनों साइड कॉमन आ गया, यहां पर आया mu two minus mu one. इसके बाद म्यू वन बाहर निकल गया, ये बचा one upon V minus one upon U, यहां पर ये कुछ ऐसा बचा है। इसके बाद म्यू वन यहाँ पे one upon mu V minus one upon U को लिखते हैं वन अपॉन एफ, जो कि लेंस फॉर्मूला है। इसके बाद आप ये देखो म्यू वन को हमने इस साइड भेज दिया, डिवाइड में पहुंचा, तो म्यू टू के नीचे भी म्यू वन, म्यू वन के नीचे भी म्यू वन, तो ये वन बचा, ये बन गया lens maker formula. Mu two upon mu one को इन जनरल हम लिख सकते हैं म्यू माइनस वन, क्लियर है नाउ. अभी आप समझो कि यदि एयर से लाइट ग्लास में जाए या वाटर से लाइट ग्लास में जाए तो फॉर्मूला ये हो जाएगा, ये लेंस मेकर फॉर्मूला है, ठीक, mu minus one, one upon R one minus one upon R two. अब आपको इस फॉर्मूले में क्या ध्यान देना है कि जब न्यूमेरिकल आते हैं तो न्यूमेरिकल किस तरीके से आएंगे, ध्यान से देखो। आपको समझना है कि जब भी इस तरह का लेंस होगा, इस तरीके का, ये सरफेस R1 है, ये सरफेस R2 है, तो ये इसकी रेडियस पॉजिटिव साइड है तो R1 पॉजिटिव लोगे, इसकी radius left side negative side है तो R2 नेगेटिव लोगे। इसके बाद आप ये देखो जैसे कि लेंस मेकर फॉर्मूला प्लेनो कॉन्वेक्स लेंस में लगाना है तो पहली वाली सरफेस की रेडियस कितनी होगी, इनफाइनाइट। दूसरी वाली सरफेस की जो भी रेडियस होगी वो नेगेटिव में लिखी जाएगी। क्लियर? आपको क्वेश्चन में गिवन होगा तो नेगेटिव साइन लगा के बस फॉर्मूले वैल्यू पुट करनी है। अब इस कॉन्केव वाले केस में देखो, कॉन्केव वाले केस में देखो जरा, दोनों इसकी रेडियस R2 की रेडियस कहाँ होगी, राइट में जा रही तो पॉजिटिव, R1 की रेडियस इस साइड को गोला बनेगा सर्कल तो नेगेटिव हो जाएगी। बस ये आपको यहां पर ध्यान देना है। क्लियर है? इस तरीके से आप वैल्यूज पुट करके न्यूमेरिकल भी कर सकते हैं। अभी हम बात करेंगे कॉम्बिनेशन ऑफ लेंस के बारे में। मतलब जब लेंस, दो लेंस आपस में एक साथ चिपका के रखे जाते हैं तो उनकी जो कंबाइंड फोकल लेंथ या कंबाइंड पावर है वो कितनी होती है। देखो इसके लिए हमें क्या करना है, इसके लिए सिंपल सा हमें दो हमने कॉन्वेक्स लेंस ले लिए पतले पतले से, इनको चिपका दिया। अब देखो पहले लेंस के कारण हमने माना कि इमेज जो है बनती है वो I डैश पे, पिछले वाले जैसा कॉन्सेप्ट, और दूसरे वाले लेंस के कारण जो इमेज बन रही है वो आई पे। तो पहले लेंस के लिए ऑब्जेक्ट होगा ओ और इमेज होगी I डैश, दूसरे वाले लेंस के लिए ऑब्जेक्ट होगा I डैश और इमेज होगी आई। बस इतनी सी बात है। अब आपको कुछ नहीं करना। फोकल लेंथ का फॉर्मूला क्या है, one upon F is equal to one upon V, मतलब कि one upon image distance minus one upon U, जिसको हम बोलते हैं ऑब्जेक्ट डिस्टेंस। तो पहले लेंस के लिए जो इमेज है वो we dash पे बन रही है और ऑब्जेक्ट जो है वो यू पे रखा है। दूसरे लेंस के लिए इमेज we पे बन रही है और ऑब्जेक्ट वी डैश पे रखा है। दूसरे वाले लेंस के लिए ये जो वी डैश है दूरी पर यही ऑब्जेक्ट होगा। ठीक है, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। दोनों इक्वेशन को ऐड कर देंगे। ऐड करने के बाद ये कुछ ऐसा एल एच एस ऐसा बनेगा, आर एच एस ऐसा बनेगा। अब देखो one upon F one plus one upon F two is equal to आ गया वन अपॉन एफ। यही हो गया कॉम्बिनेशन का फॉर्मूला। अगर हम इसको ऐसा बोले कि भाई साहब दोनों कॉन्वेक्स लेंस है तो ऐसा हो जाएगा, एक कॉन्वेक्स एक कॉन्केव है तो फॉर्मूला ऐसा बन जाएगा। जैसे कि अगर मैं ऐसा बात कर रहा हूं कि पहला वाला लेंस अगर कॉन्वेक्स है तो एफ वन पॉजिटिव और अगर कॉन्केव है तो एफ वन नेगेटिव। क्लियर है? बस ये चीज आपको याद रखनी है। ये फॉर्मूला हो गया। इसके बाद होता है पावर ऑफ लेंस का फॉर्मूला। जैसे वन अपॉन एफ वन को हम बोलते हैं पावर ऑफ लेंस, तो ये हो गया P one. One upon F two को बोलते हैं, वन अपॉन एफ टू को बोलते हैं पी टू, तो ये हो गया P one plus P two is equal to combined power, ये वाले केस के लिए। क्लियर है? नाउ कॉन्वेक्स कॉन्केव है तो कॉन्केव के लिए बस माइनस पावर हो जाएगी। ठीक है, चलिए पावर ऑफ लेंस क्या होता है इसको मैं समझा देता हूं। कोई भी लेंस लाइट को कितना कन्वर्ज या डाइवर्ज कर सकता है उसको हम बोलते हैं पावर ऑफ लेंस। कोई भी लेंस लाइट को कितना मोड़ सकता है उसको बोलते हैं पावर ऑफ लेंस। जैसे कि यहां पर देखो ये लेंस है, अब इस लेंस ने लाइट को यहीं पे मोड़ दिया और इस लेंस ने लाइट को बेंड करके यहां तक पहुंचा पाया, मतलब कि इस लेंस की ताकत ज्यादा थी, इसने यहीं पे बेंड करा दिया तो इसकी फोकल लेंथ कम हो गई। इस लेंस की पावर कम थी, इसने देखो वहां तक बेंड करवा पाया।
यानी कि पहले वाले लेंस की पावर ज्यादा, इसने यहीं बेंड कर दिया। इसका मतलब ये जिसकी पावर ज्यादा उसकी फोकल लेंथ छोटी होगी। इसका मतलब power is equal to one upon focal length in metres. Clear है? और अगर कॉम्बिनेशन में होगा तो पावर का फॉर्मूला ये बन जाएगा। पावर की ऐसा यूनिट डायोप्टर होती है, कॉन्केव के लिए नेगेटिव पावर, कॉन्वेक्स के लिए पॉजिटिव पावर। क्लियर है? उम्मीद करूंगा ये आपको समझ में आया होगा। अभी हम समझेंगे प्रिज्म को। देखो एक्चुअल में हमें समझना है कि प्रिज्म क्या है। प्रिज्म एक ऐसा ऑप्टिकल सब्सटेंस है या कहूँ कंपोनेंट है जिसका काम ये होता है कि ये व्हाइट लाइट को सेवन कलर में, सेवन बैंड में डिस्पर्स कर देता है, यानी कि बिखेर देता है। जैसे ये व्हाइट लाइट इस प्रिज्म से पास होती है तो हम सभी जानते हैं ये विबग्योर violet, indigo, blue, green, yellow, orange और रेड में बिखर जाता है। नाउ अभी आप समझो कि जिस कलर की वेवलेंथ सबसे ज्यादा है वो कलर उतना ही कम बैंड होता है। जैसे कि रेड की वेवलेंथ सबसे ज्यादा है तो रेड सबसे कम बैंड होता है, वॉयलेट की वेवलेंथ सबसे छोटी है, सबसे कम है तो सबसे ज्यादा बैंड हो जाता है। उसी प्रकार से हर जो लाइट है वो अपनी अपनी वेवलेंथ के अकॉर्डिंग जो है यहाँ पर बैंड हो जाती है। अभी हमें प्रिज्म का जो रे डायग्राम बनाया जाता है वो उसको समझना है ताकि एक मोस्ट इंपॉर्टेंट Derivation आपसे छूटे ना। क्लियर है? देखो प्रिज्म का डायग्राम कैसे बनाया जाता है। ये हमारे पास एक प्रिज्म होगा। क्लियर? ये हमने एक लाइट को इंसिडेंट कराया। देखो ये लाइट यहां पर पहुंची, जहां पर लाइट इंसिडेंट होती है वहां पर हम एक नॉर्मल ड्रॉ करते हैं। तो देखो हमने ये यहां तक एक नॉर्मल ड्रॉ करा एन। इसके बाद इसके बाद देखो ये लाइट ऐसे जा रही थी, ऐसे जा रही थी, ऐसे ही जाती रहती, लेकिन क्या हुआ, मीडियम चेंज हुआ तो ये लाइट ऐसे ना जाते हुए ये लाइट बेंड हो गई नीचे की ओर और ये चली गई सीधी। ये देखो ये यहां तक पहुंची। क्लियर है? अभी यहां पर ये टकरा गई सरफेस से तो यहां पर एक नॉर्मल डालना है, तो ये नॉर्मल दूसरा वाला एन टू हमने ये डाला। इसके बाद लाइट जा रही थी सीधे, लेकिन क्या हुआ, रेयरर मीडियम में आ गई ना, तो अभी ये लाइट नीचे की ओर अवे फ्रॉम नॉर्मल बेंड होगी और ये हो गई। तो ये इंसिडेंट रे, ये रिफ्रैक्टेड रे और ये इमरजेंट रे। नॉर्मल और इंसिडेंट रे के साथ angle of incidence, emergent ray और नॉर्मल के साथ angle of emergence, refracted ray और नॉर्मल के साथ एंगल R1, रिफ्रैक्टेड रे और नॉर्मल के साथ एंगल R2। क्लियर? ये टोटल एंगल I है तो ये टोटल एंगल भी आई होगा, इसलिए ये बचा वाला एंगल हुआ I माइनस आर वन और यहां पर ये जो एंगल हुआ ये हुआ I माइनस आर टू। अब देखो लाइट एक्चुअल में जा रही थी ऐसे, ये सबसे पहले जा रही थी ऐसे, लेकिन फाइनली पहुंची कैसे ऐसे। तो ये जो आप देख रहे हो ये पीछे, ये हमने इसको पीछे रिट्रेस करा और ये जो एंगल बना इसको हमने बोला एंगल ऑफ डेविएशन, मतलब ये लाइट जा रही थी ऐसे, पहुंची ऐसे, इतना एंगल ये डेविएट हो गई। क्लियर है? इतना एंगल अपने पाथ से ये भटक गई, इसको हम बोलते हैं एंगल ऑफ डेविएशन। अगर ये एंगल ऑफ डेविएशन मिनिमम चाहिए तो ऐसे केस में ये जो इंसिडेंस एंगल है और ये इमरजेंस एंगल है ये बराबर होते हैं, और दूसरी चीज ये जो R1 और R2 है ये दोनों भी एक दूसरे के बराबर होते हैं। अब आपको करना है मोस्ट इंपॉर्टेंट Derivation for refractive index of prism material. Derivation को करने के लिए बस आपको ये बात याद रखनी है कि डायग्राम आपने समझ लिया तो पहले हम क्या करेंगे, इस वाले ट्रायंगल में वर्क करेंगे, फिर हम इस वाले ट्रायंगल में वर्क करेंगे, फिर हम ये जो पूरा क्वाड्रिलेटरल दिख रहा है हम इसमें वर्क करेंगे। ये जो आप देख रहे हैं इसको हम बोलते हैं एंगल ऑफ प्रिज्म। नाउ सबसे पहले हम क्या करेंगे, ट्रायंगल नंबर वन में वर्क करेंगे। तो ट्रायंगल नंबर वन क्या है, पी एस क्यू। तो पी एस क्यू में हमने वर्क करा। आप ये देख रहे हो उस ट्रायंगल में एक्सटीरियर एंगल है, बाहर वाला एंगल है, तो बाहर वाला angle is equal to sum of अंदर वाले एंगल, तो डेल्टा इज इक्वल टू ये अंदर वाले एंगल का सम कर दिया, ये बाहर वाला एंगल इज इक्वल टू अंदर वाले दोनों एंगल का सम। नाउ अगर हम इसको ध्यान से देखें तो आई और ये पॉजिटिव है, एक ब्रैकेट में लिख दिया, आर वन आर टू नेगेटिव है, इनका माइनस साइन लेके दूसरे ब्रैकेट में लिख दिया। लेट्स से ये बन गई अपनी इक्वेशन नंबर वन। ये इसके बाद हम क्या करेंगे, दूसरे वाले ट्रायंगल में वर्क करेंगे। दूसरा ट्रायंगल कौन सा है, पी आर क्यू। अब इस पी आर क्यू ट्रायंगल में देखो, एक ट्रायंगल में तीनों एंगल का सम 180 डिग्री होता है, तो हमने क्या करा, एक एंगल आर वन, दूसरा आर टू और तीसरा ये वाला एंगल। तो R one plus R two plus R पे एंगल बन रहा है पी आर क्यू, इसको हमने बोला कि भाई ये बराबर किसके, 180 के। तो ये जो पी आर क्यू, ये आर पे एंगल बन रहा है, तो पी आर क्यू की अगर हम वैल्यू निकालें तो ये हो जाएगी 180, आर वन आर टू इस साइड चला गया तो हो गया माइनस का, ये बन गई इक्वेशन नंबर टू। इसके बाद हम इस पूरे क्वाड्रिलेटरल में वर्क करेंगे, ये ए से यहां से यहां तक इस पूरे क्वाड्रिलेटरल वर्क करेंगे, ठीक है। तो आप ध्यान से देखो कि क्या होगा, क्वाड्रिलेटरल के चारों एंगल का सम 180 डिग्री, सॉरी 360 डिग्री होता है। तो देखो पहला एंगल ये ए, ठीक, चलिए दूसरा एंगल यहां पर। अब आपको पता है कि यहां पर नॉर्मल ड्रॉ है, इसका कितने डिग्री है, 90 डिग्री का है, तो 90 डिग्री लिख दिया। तीसरा एंगल क्या है, तीसरा एंगल है पी आर क्यू, ये देखो क्वाड्रिलेटरल का ही पार्ट है तो पी आर क्यू लिख दिया। चौथा एंगल देखो, यहाँ पे भी हमने नॉर्मल ड्रॉ करा है सरफेस पे, तो ये कितना लिख दिया, 90 डिग्री। सबका सम कितना हो गया, 360 डिग्री। अब देखो A plus ninety, P R Q की वैल्यू ऊपर से उठा के हमने ये रख दी, ये रख दी पी आर क्यू की वैल्यू कितने डिग्री है, 180 degree minus R one plus R two is equal to three sixty, ठीक है। अब हमने देखा कि 90, 270, 360 is equal to 360, तो ये तो हो गया जीरो, सब ये सब जीरो हो गया। इसके बाद A minus R one plus R two बचा है, R one plus R two उस साइड गया तो बचा A is equal to R one plus R two, ठीक है। इसके बाद हमने क्या करा कि अगर हम मिनिमम डेविएशन की बात करें, मिनिमम डेविएशन की बात करें, ये कम से कम डेविएशन की अगर हम बात करें तो आई, आई और ई की वैल्यू बराबर होती है और आर वन और आर टू की दोनों की वैल्यू बराबर होती है, ठीक। तो हमने इस प्रकार से इक्वेशन नंबर थर्ड से R one plus R two जो लिखा हुआ है उसकी जगह आर प्लस आर लिख दिया, ए की वैल्यू हो गई टू आर और यहां से आर की वैल्यू हो गई ए बाई टू। हमें रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के लिए Derivation करना है ना, mu is equal to sine I upon sine R, तो आर की वैल्यू तो मिल गई। अब आई की वैल्यू और चाहिए, फिर से लगाया मिनिमम डेविएशन का जो है कॉन्सेप्ट, तो हमने इक्वेशन नंबर फर्स्ट में कहा कि delta is equal to I plus E लिखा था, तो जब डेल्टा मिनिमम हो जाएगा तो आई प्लस आई हो जाएगा, minus R one plus R two की जगह आर प्लस आर लिखा, तो यहां से हमने आई की वैल्यू निकाल ली और उसी वैल्यू को उठा के रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के फॉर्मूले में पुट कर दिया, तो ये बन गया आपका formula refractive index of prism material के लिए। अभी हम पढ़ेंगे हाइजन की most important secondary wavelet theory, जो हर बच्चे के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, है ना, हर बोर्ड के लिए। देखो हाइजन की सेकेंडरी वेवलेट थ्योरी में ये बताया जाता है कि लाइट एक्चुअल में किस तरीके से वेव फ्रंट फॉर्म करती है। क्लियर है? तो देखो जैसे कि आपने पढ़ा अभी जाना कि जैसे पानी का जो घेरा बनता है उस घेरे में हर पॉइंट पे पार्टिकल जो है या कहीं वाटर मॉलिक्यूल ऑसिलेट कर रहे होते हैं, तो इसी प्रकार से हाइजन ने यह समझाया कि एक वेव फ्रंट पे हर एक पार्टिकल एक फ्रेश सोर्स ऑफ डिस्टर्बेंस की तरह एक्ट करता है और ये पार्टिकल अपनी खुद की एक वेव बनाता है छोटी सी, है ना, और इस छोटी सी वेव को हम वेवलेट कहते हैं। क्या बोलते हैं? वेवलेट कहते हैं। यही चीज लिखी गई, every point on a given wave front, किसी गिवन वेव फ्रंट पे हर पार्टिकल या कहें कि हर एक पॉइंट किस तरह से एक्ट करता है, फ्रेश सोर्स ऑफ डिस्टर्बेंस की तरह एक्ट करता है, अपनी खुद की वेव बनाता है और इस वेव को हम सेकेंडरी वेवलेट या सिंपल वेवलेट कहते हैं। क्लियर है? इसके बाद जो सेकंड पॉइंट है वो हमें यहाँ पे समझना है। सेकंड पॉइंट में देखो क्या दिया जा रहा है, यहां पर लिखा है टेंजेंट ड्रॉन ऑन, मतलब ये जो वेव, वेवलेट्स आप देख रहे हैं, अगर हम इन वेवलेट पे एक टच होती हुई सरफेस ड्रॉ कर देंगे, यानी कि टेंजेंट ड्रॉ कर देंगे, तो ये जो टेंजेंट है ये हमें नए वेव फ्रंट जो है बना करके देगा, यानी कि इस टेंजेंट ड्रॉ करने से हमें एक नया वेव फ्रंट मिलता है। क्लियर? क्या दिखा है देखो, tangent drawn in forward direction. Tangent हमेशा कहां कहां ड्रॉ करना है? फॉरवर्ड डायरेक्शन है, बाहर की ओर। क्यों सर? क्योंकि लाइट भी तो बाहर की ओर ही आगे बढ़ती है, कभी लाइट सोर्स की ओर थोड़ी ना जाती है। क्लियर? तो tangent drawn in forward direction on secondary wavelet gives new wave front. क्या देता है? नया वेव फ्रंट हमें बना के देता है। क्लियर है? ये चीज हमें समझ में आ गई होगी। ठीक, इसके बाद क्या है, यहां पर एक और चीज लिखी गई कि यदि मीडियम होमोजीनियस है, एक जैसा मीडियम है, है ना, तो फिर जो वेवलेट के स्प्रेड होने की जो स्पीड है यार एक डायरेक्शन में सेम है। क्लियर? ये तीन मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, हर बच्चा इसको अच्छे से पढ़ के जाए। क्लियर है? चलिए अभी देखिए दो Derivation काफी इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, जिसमें मैं पहले मैं प्रूव करना है prove law of reflection using Huygens wave theory, यानी कि वेव फ्रंट के कॉन्सेप्ट से हमें law of reflection sine I मतलब I is equal to R prove करना है। बच्चों को ये डायग्राम बनाने में बड़ी दिक्कत होती है, लेकिन मैं आपको एक मिनट में सारी चीजें समझा दूंगा। देखो एक्चुअल में बस आपको इतनी बात याद रखनी है कि जैसे ये मेरे पास एक सरफेस है, यहाँ पर लाइट जो है ये रिफ्लेक्ट होगी। दूसरी बात यह है कि ये देखो ये दो लाइट रेज आई, ठीक, इनको हमने इंसिडेंट लाइट रे बोला। इसके बाद ये दोनों लाइट रे ऑब्वियस सी बात है ये रिफ्लेक्ट हो जाएंगे, तो ये रिफ्लेक्टेड लाइट रे हो गई। इंसिडेंट लाइट रे पर हमें एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करना है, ये हमें बताएगा इंसिडेंट वेव फ्रंट, जिसका हमने नाम दे दिया ए और B A B. Reflected light ray पर हमें एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करना है, जिसको हमने बोला ये हो गया रिफ्लेक्टेड वेव फ्रंट, जिसका नाम हो जाएगा ए डैश बी डैश। इसका नाम ए डैश बी डैश क्यों पड़ा? जैसे मान के चलो ये वेव फ्रंट यहां पर आया, ये जमीन से टकराया, इसके बाद क्या होगा, ये ए जो पार्ट है ये तो रिफ्लेक्ट हो जाएगा, तो यहां मिलेगा, इसका नाम ए डैश हो गया। जो बी वाला पार्ट है ये तब तक नीचे पहुंचेगा, तब इसका नाम हो गया बी डैश। तो अगर हम इस डिस्टेंस की बात करें, ये बी से बी डैश तक कितनी डिस्टेंस हो गई, तो बी से लेके बी डैश तक की डिस्टेंस हो गई। डिस्टेंस का फॉर्मूला होता है स्पीड इंटू टाइम, तो लाइट की स्पीड कितनी है, सी, क्योंकि मीडियम पूरा सेम है तो दोनों के लिए लाइट की स्पीड सी लेंगे। ए से ए डैश तक की वैल्यू कितनी हो गई, ए से ए डैश तक की वैल्यू हो गई सी इंटू टी, क्योंकि लाइट की स्पीड सेम है। अच्छा, यहां पर थोड़ी सी एंगल्स की बात कर लेते हैं, तो याद रखिए एंगल जो होने वाले हैं इंसिडेंट और इस लाइन का जो एंगल होगा ये होगा angle I, reflected wave front और ये वाली लाइन का एंगल होगा एंगल आर. बस ये बात आप याद रखेंगे। अच्छा, यहां पर जैसे लाइट रे के साथ एंगल दिखाना होता है तो ये एंगल आई दिखा देते हैं, ये एंगल रिफ्लेक्टेड रे और इसके साथ एंगल हम बता देते हैं आर। ठीक है, इनमें भी कंफ्यूज मत होना। ठीक, देखो चलिए, तो ये सबसे पहले मैं आपको बताऊं अब करना क्या होता है। आप अब आपको बस इतना सा काम करना है। जब आप वर्क करेंगे साइन आई में तो फॉर्मूला क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज। तो आप आई वाला ट्रायंगल पकड़ लें, आई वाला, बस ये वाला ट्रायंगल पकड़ो, ये वाला आई के हिसाब से आई वाले ट्रायंगल के लिए बेस है, ठीक है, ये हाइपोटेन्यूज है और ये परपेंडिकुलर है। ठीक है, इसके बाद आप आर वाला ट्रायंगल ढूंढेंगे, आर वाला, आर के हिसाब से आर वाले ट्रायंगल के लिए ये ये ट्रायंगल है आर वाला, तो ये आपका बेस हो जाएगा, ठीक है, ये आपका परपेंडिकुलर है और ये आपका हाइपोटेन्यूज है। बस sine I upon sine R करेंगे, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज, आपका आंसर निकल के आ जाएगा। देखो हमने ए ए डैश की वैल्यू बताई, बी बी डैश की वैल्यू बताई, साइन आई की वैल्यू निकाली, साइन आर की वैल्यू निकाली। इसके बाद हमने क्या करा, sine I upon sine R करा, sine I upon sine R की वैल्यू आई वन, क्योंकि सारी चीजें कैंसिल वैंसल हो गई। इसके बाद sine I is equal to sine R निकल के आया। साइन एंगल अप्रोक्सीमेशन ये कहता है कि अगर एंगल बहुत छोटा है तो हम साइन आई को आई लिख सकते हैं, सिमिलरली साइन आर को हम आर लिख सकते हैं। इस प्रकार से हम इसको प्रूव कर सकते हैं। मैं एक बार साइड में हो जा रहा हूं, आप इस पूरे Derivation को ध्यान से देख लो, सारी चीजें आपको समझ में आ जाएंगी। टेलीग्राम से नोट्स डाउनलोड कर लेना। देखिए अभी हमें लॉ ऑफ रिफ्रैक्शन को प्रूव करना है यूजिंग हाइजन वेव थ्योरी। अभी मैं क्या करूंगा, ये डायग्राम को आपको बना के बताऊंगा, उसके बाद आप इसमें आराम से वर्क कर सकते हैं। देखो सबसे पहला काम हमारे पास ये होता है कि ये हमने एक इंटरफेस बना दिए, रेयरर मीडियम और ये डेंसर मीडियम। इसके बाद दो लाइट रे होंगी, ये दो लाइट रे इस तरीके से आई, ये हमने नॉर्मल ड्रॉ करा ताकि हमें पता पड़ा पड़ेगा कि लाइट रे को कहाँ बेंड करना है। अब रेयरर से डेंसर मीडियम में जब लाइट जाती है, आप सभी बच्चे समझते हैं कि ये लाइट नॉर्मल की ओर बेंड हो जाती है कुछ इस प्रकार से। ठीक, यहाँ पर हमने ड्रॉ करा, इन लाइट रे पे परपेंडिकुलर ड्रॉ करा तो हमें मिला इंसिडेंट वेव फ्रंट और यहाँ पर हमने एंगल बना दिया आई।
ये इंसिडेंट वेव फ्रंट हो गया ए बी। इसी प्रकार से हमने ये देखो, ये रिफ्लेक्टेड रे पे हमने 90 डिग्री ड्रॉ करा रिफ्रैक्टेड पर, तो यहाँ पर हमें एंगल आर मिल जाएगा और हम इस एंगल को प्रूव भी कर सकते हैं। ये एंगल आर हो गया, ठीक है, हम इस एंगल को प्रूव कर सकते हैं। ये इंसिडेंट रे और नॉर्मल के बीच का एंगल है, ठीक है। अभी हमें क्या करना है, वर्क करना है, लेकिन वर्क करने से पहले क्या है, अगर मैं इस वाले के हिसाब से देखूंगा तो ये मेरे पास बनेगा बेस, ये मेरे पास बनेगा परपेंडिकुलर, यहाँ पर ये बनेगा परपेंडिकुलर और यहाँ पर ये बनेगा बेस, और दोनों ही ट्रायंगल में ये बनेगा हाइपोटेन्यूज। तो अगर मुझे यहाँ पे बी बी वन की जरूरत पड़ेगी, ये बी, बी डैश, सॉरी ये आपके पास ए डैश हो जाएगा और ये आपका बी डैश हो जाएगा। तो देखो ये जो ट्रैवल कर रही है लाइट, ये कर रही है बी वन स्पीड से, क्योंकि ये रेयरर मीडियम है। यहाँ पर मान लेते हैं ये ट्रैवल करेगी बी टू स्पीड से, बस इतनी सी बात है। तो बी बी वन की वैल्यू क्या हो जाएगी, बी बी वन डिस्टेंस है, या बी बी डैश की वैल्यू क्या हो जाएगी, ये हो जाएगी आपके पास V one into T, velocity या स्पीड इंटू टाइम, और ए ए डैश की जो वैल्यू हो जाएगी ये हो जाएगी आपके पास, ये हो जाएगी आपके पास वी टू इंटू टी। बस अभी आप क्या करेंगे, अभी आप इसमें वही sine I upon sine R लगा करके इसको सॉल्व करेंगे। क्लियर है, sine I upon sine R लगा के आप इसको सॉल्व करेंगे तो V one upon V two sine I upon sine R की वैल्यू आ जाएगी, और वेलोसिटीज का जो रेशियो होता है ये रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कहलाता है, और ये हमने स्नेल्स लॉ प्रूव कर दिया जो कि लॉ ऑफ रिफ्रैक्शन को ही रिप्रेजेंट करता है। ठीक है, उम्मीद करूंगा ये आपको समझ में आया होगा। ठीक, आगे बढ़ जाएंगे। अच्छा, नेक्स्ट हमें समझना है कि जब दो लाइट रे मीट करती है ना, तो उनकी जो रिजल्टेंट इंटेंसिटी होती है ये जीरो से लेकर के four times of original intensity तक जा सकती है। ठीक है, इसको प्रूव करने के लिए भी आपसे कहा जाता है। तो रिजल्टेंट इंटेंसिटी का जो फॉर्मूला होता है वो ये I one plus I two plus two root I one root I two into cos phi. ठीक है, अगर दो वेव्स जो आ रही हैं, अगर दोनों की इंटेंसिटी सेम है तो फॉर्मूला कुछ ये बनेगा। ठीक है, इसके बाद आप ये समझिए, यदि दोनों के बीच का जो फेज डिफरेंस है अगर वो पाई है तो यहाँ पर डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस होगा और ऐसे केस में आपको रिजल्टेंट इंटेंसिटी जीरो मिलेगी। यदि दो वेव्स जो मीट करने आ रही हैं दोनों के बीच का जो फेज डिफरेंस अगर वो जीरो है तो इस फॉर्मूले से आपको रिजल्टेंट इंटेंसिटी फोर आई मिलेगी। तो यहां से ये चीज प्रूव होती है कि रिजल्टेंट इंटेंसिटी जीरो से लेकर के फोर आई तक वेरी करती है। आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और ये क्लियर है। आगे हम बात करेंगे आइंस्टाइन की फेमस फोटो इलेक्ट्रिक इक्वेशन के बारे में। आइंस्टाइन की फेमस फोटो इलेक्ट्रिक इक्वेशन क्या कहती है, इसको मैं आपको समझाता हूं कुछ इस तरीके से। आइंस्टाइन ने कहा कि ऐसे मान के चलिए कि हमारे पास अगर कोई मेटल है, क्लियर है, इस मेटल के अंदर इलेक्ट्रॉन है, तो ये जो एनर्जी जो आएगी, समझना पहली बात को, जो एनर्जी जो आ रही है रेडिएशन लेकर के आ रही है, ये एनर्जी दो पार्ट में जो है डिस्ट्रीब्यूट होती है। पहला पार्ट क्या करता है इस एनर्जी का, इस इलेक्ट्रॉन को वर्क फंक्शन की इतनी एनर्जी प्रोवाइड कराता है ताकि वो इलेक्ट्रॉन बाहर निकल सके, और एनर्जी का दूसरा पार्ट जो होता है ये इन इलेक्ट्रॉन को काइनेटिक एनर्जी प्रोवाइड कराता है। तो इसका मतलब आइंस्टाइन ने ये कहा कि जो एनर्जी हमें जो मिल रही है इंसिडेंट रेडिएशन से, ये दो काम कर रही है, एक काम वर्क फंक्शन प्रोवाइड करा रही है, दूसरा काम काइनेटिक एनर्जी प्रोवाइड करा रही है। तो हम यहां से बोल सकते हैं जो काइनेटिक एनर्जी होगी that will be E minus phi. Clear है।
चलिए, तो यहाँ से बनती है आइंस्टाइन की फेमस फोटो इलेक्ट्रिक इक्वेशन। इस इक्वेशन में देखो क्या बताया जा रहा है, आप ध्यान से देखिए। यहाँ पर हम बताया energy is equal to work function plus maximum kinetic energy. Energy को हमने लिखा एच न्यू, उसके बाद वर्क फंक्शन को हम लिखते हैं H nu naught, H into threshold frequency, और ये बन गया के मैक्स। तो यहाँ से जो मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी की जो इक्वेशन हो गई वो ये हो गई। क्लियर है। अच्छा, इसके बाद आपको बताया गया है यहाँ पर कि जो अगर हम इसी इक्वेशन को फ्रीक्वेंसी को वेवलेंथ के टर्म्स में लिखना चाहते हैं तो हम इसको लिखते हैं सी बाय लैम्डा। क्लियर है। तो यहाँ पर जो काइनेटिक एनर्जी की इक्वेशन बन रही है वेवलेंथ के टर्म्स में वो ये बन रही है। क्लियर है। आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। जो पढ़ने वाले हैं that is de Broglie hypothesis. देखो अभी तक हमने पढ़ा कि जैसे मैटर के पास डुअल नेचर होता है, एक वेव नेचर और एक पार्टिकल नेचर। इसी प्रकार से डी ब्रोगली ने कहा कि मैटर के पास भी डुअल नेचर होते हैं, एक तो पार्टिकल नेचर जो हमें दिख रहा है और एक होता है वेव नेचर जो हमें नहीं दिख रहा। तो डी ब्रोगली ने कहा कि कोई भी जो मूविंग मैटर होता है उस मैटर के साथ हमेशा एक वेव एसोसिएट होती है और उस वेव को हम बोलते हैं मैटर वेव। इसी को हम डी ब्रोगली वेव भी कहते हैं। हालांकि ये वेव इतनी छोटी होती है कि हमें नॉर्मली डेली लाइफ में ये ना तो फील होती है और ना ही दिखाई देती है। लेकिन इसको एक साइंटिस्ट थे डेविसन एंड जर्मर, उन्होंने एक्सपेरिमेंटली इलेक्ट्रॉन के लिए इसको प्रूव करके दिखाया हुआ था। क्लियर है। तो इस मैटर वेव की डेविसन जर्मर का एक्सपेरिमेंट अभी हमारे सिलेबस से हटा हुआ है। इस मैटर वेव की जो वेवलेंथ है उसको बताया that is lambda is equal to h upon m v. Clear है। लैम्डा क्या है, wavelength of matter wave, h क्या है, प्लांक कांस्टेंट, एम क्या है, मास ऑफ बॉडी, वी क्या है, वेलोसिटी ऑफ बॉडी। क्लियर है। तो यहां से एच अपॉन एम वी के बजाय हम इसको एच अपॉन पी भी बोल सकते हैं। तो जो मैटर वेव है ये मास के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। दैट मींस डेली लाइफ में हमारे जो मास होते हैं ये काफी बड़े होते हैं, तो वेवलेंथ जो होती है ये छोटी होती है, इसीलिए हमें डेली लाइफ में मैटर वेव नोटिस नहीं होती, सवाल पूछा जाता है ये। क्लियर है। अब मैटर वेव की हम कुछ प्रॉपर्टीज की बात कर देते हैं। तो ये हमेशा मूविंग बॉडी के साथ एसोसिएट होती है। मैटर वेव ये अलग ही प्रकार की वेव है जो कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक नेचर में नहीं होती, यानी कि ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव नहीं है। लार्जर मासेस के लिए वेवलेंथ मैटर वेव की काफी छोटी होती है, इसीलिए हमें डेली लाइफ में दिखाई या नोटिस नहीं होती। आगे हम बात करेंगे कि ये जो हमने Derivation करा है, इस ये जो फॉर्मूला जो बनता है ये फॉर्मूला कैसे बना। तो देखो कहा गया कि जैसा कि हम जानते हैं कि एनर्जी ऑफ फोटोन कितनी होती है, E is equal to h nu. इसके अलावा एनर्जी का जो फॉर्मूला है ये क्या होता है, एम सी स्क्वायर। तो हम एम सी स्क्वायर को एम सी इंटू सी लिख सकते हैं। एम सी मतलब mass into speed of light, तो इसको हमने लिखा मोमेंटम और सी की जगह हमने सी लिखा। इसके बाद आप ये देखो ये भी ई की वैल्यू है और ये भी ई की वैल्यू, दोनों ई की वैल्यू एनर्जी की वैल्यू को हमने कंपेयर कर दिया। तो यहां से जो फॉर्मूला हमें लैम्डा का मिला that is lambda is equal to h upon p. Clear है। अगर लाइट की स्पीड के बराबर किसी ऑब्जेक्ट की स्पीड नहीं है तो उसके लिए हमने क्या लिख दिया, अलग से formula lambda is equal to h upon m v. तो कोई बॉडी अगर भाग रही है, उसका कुछ मास एम है, कुछ वेलोसिटी v है, तो उसकी जो हम वेवलेंथ निकाल सकते हैं उसके साथ एसोसिएटेड, उसको हम लैम्डा से निकाल लेंगे। क्लियर है? अच्छा, इसके बाद एक और चीज, जैसे मान के चलिए ये काफी पूछा जाता है, इस पर बेस्ड काफी न्यूमेरिकल आपके सामने आते हैं। देखो एक्चुअल में ये क्या है, show graphically variation of de Broglie wavelength, यानी कि लैम्डा की वैल्यू एक इलेक्ट्रॉन के लिए क्या होती है। क्लियर है? अगर एक इलेक्ट्रॉन को आगे बढ़ाया जाए, दौड़ाया जाए, तो देखो ये हमारे पास एक इलेक्ट्रॉन है, हमने क्या करा कि इस इलेक्ट्रॉन को एक्सेलरेट कराया कुछ we potential difference apply करके, ठीक है। तो यहां पर हमने देखा कि इलेक्ट्रॉन की काइनेटिक एनर्जी कितनी हो गई, half M V square. Clear है? और ये जो इलेक्ट्रॉन है इस पे हमने कितना वर्क करा, तो वर्क का फॉर्मूला होता है charge into potential difference. Electron पे चार्ज है ई, तो ये हो गया ई इंटू we. इसके बाद आप जानते हैं वर्क एनर्जी थ्योरम से काइनेटिक एनर्जी और वर्क को हम आमने सामने पुट कर सकते हैं। तो यहां से हमने क्या करा, यहां से हमने कुछ ऐसा सीन बनाया कि एम वी की वैल्यू आ गई under root two M E V. V यहां पर क्या है, वी है यहां पर पोटेंशियल डिफरेंस, और ये वाला वी एनर्जी सॉरी वेलोसिटी वाला है। तो हमारे पास लैम्डा का फॉर्मूला क्या होता है, एच अपॉन एम वी। तो यहाँ पर देखो लैम्डा का फॉर्मूला क्या आ गया, एम वी की वैल्यू हमने निकाली root two M E V, V है यहाँ पर पोटेंशियल डिफरेंस, तो लैम्डा का फॉर्मूला आ गया इतना। ध्यान से देखो, अगर एक इलेक्ट्रॉन को एक्सेलरेट कराया जा रहा है we potential difference से, तो उसके साथ जो वेव एसोसिएटेड होगी उसकी वेवलेंथ इतनी होने वाली है। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ध्यान रखेंगे। अगर इलेक्ट्रॉन की बजाय कोई भी चार्ज है जैसे कि अल्फा पार्टिकल, तो इस ई की जगह यहां पर बस आ जाएगा क्यू। क्लियर है? आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ये वेवलेंथ है मूविंग इलेक्ट्रॉन की, अगर उसको we potential difference से एक्सेलरेट कराया जाए तो। क्लियर है? अगर हम इसी वेवलेंथ को सॉल्व करते हैं, जैसे इस फॉर्मूले में इसकी वैल्यूज पुट कर दें कि इलेक्ट्रॉन का वो जो है मास कितना है, इलेक्ट्रॉन पे चार्ज कितना है, एच की वैल्यू क्या है, है ना, तो लैम्डा की वैल्यू हमारे पास इतनी आ जाएगी 12.27 अपॉन रूट वी एंगस्ट्रॉम। क्लियर है? ठीक। तो यहां पर आप ये समझिए कि जो वेवलेंथ है ये पोटेंशियल डिफरेंस जो आपने अप्लाई करा है इलेक्ट्रॉन को एक्सेलरेट कराने के लिए उसके इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। क्लियर है? क्या है? उसके इनवर्सली प्रोपोर्शनल। नेक्स्ट हम आ जाते हैं रेडियस ऑफ हाइड्रोजन ऑर्बिट पे। बोर ने किस तरीके से हाइड्रोजन ऑर्बिट की रेडियस को निकाला। तो पहली बात आप सभी जा, बच्चे जानते हैं, मैंने इसको डिटेल में वन शॉट में एक्सप्लेन करा है, लेकिन छोटे छोटे तरीके से मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ। देखो तो ये आप सभी सब समझते हैं कि सेंट्रीपिटल फोर्स से मिलता है electrostatic force of attraction, centripetal force की वैल्यू, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन की वैल्यू, यहां से we square की वैल्यू हम निकालेंगे। और उसके बाद जो एंगुलर मोमेंटम वाली कंडीशन है M V R upon N H upon two pi, यहां से भी हम we square की वैल्यू निकालेंगे। और इन दोनों we square की वैल्यू को जब हम कंपेयर करेंगे तो हमें जो वैल्यू मिलेगी that is radius of Bohr orbit, radius of Bohr orbit. यहां पर पाया गया कि जो बोर ऑर्बिट की जो रेडियस या कहीं कि किसी भी एटम की जो रेडियस है ये कई सारे फैक्टर पे डिपेंड कर रही है, है ना, जैसे कि z पे डिपेंड कर रही है। क्लियर है, बस यही वेरिएबल है। नाउ अगर z की वैल्यू हम वन ले लें, z की वैल्यू हम क्या ले लें, वन, मतलब फॉर हाइड्रोजन एटम, तो पाया गया कि जो रेडियस है ये टोटली किस पे डिपेंड कर रही है, सिर्फ एन स्क्वायर पे। एन की वैल्यू वन टू थ्री फोर, तो फर्स्ट ऑर्बिट में जो रेडियस है that will be if one, तो सेकंड ऑर्बिट में रेडियस हो जाएगी टू स्क्वायर मतलब फोर, जो भी यूनिट हम यूज करेंगे एंगस्ट्रॉम। क्लियर, थर्ड ऑर्बिट में हो जाएगी थ्री का स्क्वायर टाइम्स। क्लियर है, तो ये चीज आपको याद रखनी है। अगर हम बात करें रेडियस ऑफ हाइड्रोजन ऑर्बिट, तो जब हम वैल्यूज को पुट करते हैं तो हाइड्रोजन ऑर्बिट की जो रेडियस है दैट इज 0.53 एंगस्ट्रॉम, ये इसकी सच्ची वाली वैल्यू है। देखिए अभी अगर आपको वेलोसिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन निकालनी होती है तो भी सेम कॉन्सेप्ट है। क्या आप सभी बच्चे जानते हैं कि सेंट्रीपिटल फोर्स बराबर होता है इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स से, तो यहां से हमने कैपिटल आर की वैल्यू निकाल ली। उसके बाद एंगुलर मोमेंटम वाली कंडीशन आप लगाएंगे M V R is equal to N H upon two pi R, N H upon two pi, तो यहां से भी आप आर की वैल्यू को निकालेंगे, कंपेयर करोगे, यहां से आपको मिलेगी वी की वैल्यू। तो ये बात आप याद रखेंगे। क्लियर है, पाया गया कि हाइड्रोजन के लिए जो वी की वैल्यू है that is speed of light के one by one thirty seven times कम होती है। क्लियर है, ये चीज आप ध्यान रखेंगे। इसके बाद हम बात करेंगे एनर्जी ऑफ इलेक्ट्रॉन की। तो भाई साहब इलेक्ट्रॉन की एनर्जी के लिए अलग से हमने डेरिवेशन कराया था, बट फिर भी मैं आपको यहाँ पर ब्रीफ में एक्सप्लेन करूंगा। देखो आप सभी बच्चे समझते हैं कि इलेक्ट्रॉन की या जो भी जो इलेक्ट्रॉन है उसकी काइनेटिक एनर्जी का formula half M V square हो सकता है। फिर बार बार जो हम वी स्क्वायर की वैल्यू पुट कर रहे थे, यहाँ से काइनेटिक एनर्जी का नया फॉर्मूला बन गया। पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला होता है K Q one Q two upon R. Q one है वो इलेक्ट्रॉन जो घूम रहा है, क्यू टू है जो न्यूक्लियस जो उस पर अट्रैक्टिव फोर्स लगा रही है। तो दोनों की वैल्यू हमने यहाँ पर पुट कर दी और उसके बाद हमें पोटेंशियल एनर्जी मिल गई। तो काइनेटिक एनर्जी और पोटेंशियल एनर्जी को जो हमने जोड़ दिया तो हमारे पास एनर्जी का ये फॉर्मूला निकल के आ जाता है। भाई साहब जो मेन फॉर्मूला है वो हमारे पास ये निकल के आ जाता है। आप इसका स्क्रीनशॉट लेंगे, सभी वैल्यूज पुट करी हैं और वहां से आपको ये सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी। तो अगर हम ये देखें कि हाइड्रोजन एटम के लिए जो एनर्जी है ये one upon N square times होती है, है ना, दैट इज मैं बोलूंगा E is directly proportional to one upon N square for hydrogen. Clear है, तो ये एनर्जी का फॉर्मूला हो। बस इतना ही, मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में। उसके बाद आप मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर से बताइए अभी नेक्स्ट आपको क्या चाहिए, जो आप कहोगे वही आपको मिलेगा, लेकिन कमेंट सेक्शन में आपको बताना पड़ेगा। मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much guys, thanks a lot, see you again in the next video. Comment section में आपका इंतजार कर रहा हूं, जो आप कहोगे वही आपको मिलेगा। Thank you so much guys, thanks a lot, see you again in the next video, thank you.